जिस तरह से पंजाब की इमज है हसता खेलता और पुरिदेश का पेट पालता और सरहदों पर रखवाली करता पंजाब इस हसते खेलते पंजाब में जो आपकी बड़ी भूमिका रही है उसमें मैं आज आपको पहले के दौर में लेकर जाना चाहते हूँ और परिचे में मैं आपको बता दू तालियों के साथ आप जोड़दार स्वागत करिये क्योंकि आप ये चर्चा की शिरुवात होने वाली है भगवंद मान के साथ बता दें आपके पंजाब के छोटे से शेहर के एक छोटे से स्कूल के एक बड़े मास्चर जी का बेटा अब बड़े मास्चर जी का बेटा कहा है तो शरारते तो आप एक्सपेक्ट करी सकते हैं अब आज इनकी पोल खुलने वाली है चलिए अब आप मुझे जल्दी से बता दीजे आज आप पंजाब के मुखे मंतरी हैं लेकिन मैं मास्चर जी के बेटे से ये सवाल करना चाहते हूँ सोच के कैसा लगता है ये सफर कैसा है दिखिए बड़ा अच्छा सफर है सोच ये सोच न होई है जो सोच है लखबार गुर्बानी में लिखा है आदमी सोचता कुछ और है लेकिन परमात्मा ने वाहिगुरू ने भगवान ने उसके लिए रास्ता कुई और बनाया होता है तो कई बार आदमी कहता है ये तो मैंने सोचा भी नहीं था संगरूर डिस्टिक में और मेरे पिता जी महिंदर सिंग वो मतलब में पुलिटिकल साइंस बीएसी और बीएड उस एरिया के काफी 30 किलोमेटर के रेडियस के एकलोते पड़े लिखे बंदे थे रनबीर कॉल संगरूर से उन्होंने पढ़ाई की साइंस टीचर थे वो अबिएसली फिर गाओं के बिलकुल पास ही तीन चार किलोमेटर गाओं है तोलावाल वहां पे वो हैड मास्टर थे बड़े मास्टर थे तो उन्होंने मेरा दाखला भी वहीं करवा लिया अब उस उमर में अब वहीं पे आपका बाप हैड मास्टर हो यह तो फिर अत्याचारी हो गया ना वर आपके साथ तो साथ में जाता था बंक कोई बंक भी नहीं मार सकता था साथ में तो लेके जाते थे साइकल पे तो टीचरों को भी पता था यहां पे भी बहुत से टीचरों के बेटे बेटे होंगे बेटे बेटियां एक बात पक्की है मानो चाहे ना मानो टीचर के बेटे की जाधा पिटाई होती है क्योंकि वो मिलते रहते हैं अपस में चाहिए आप किसी और स्कूल में पढ़ते हो मिलते रहते हैं अपस में कैसा है थोड़ा हिंदी में कम जो रहा है कल कर देना काम आते ही हिंदी वालने बोला तू कान पकड़ ले ने तो कुछ कहा नहीं का तुरे पिता ने कहा था कल तो काफी तो जो अनिक्स्पेक्टर पिटाई थी वो भी हुई तो फिर मान साब सुकूल में पढ़ते पढ़ते थोड़ा सुकूल में जो कभी सेचडे संडे को कोई पी एक था कि आप कुछ भी सुना सकते हो कविता जा कुछ गीत आता है उसमें हिस्सा लेने लगे हैं नहीं लेकिन जब आपने कहा कि टीचर के बेटे की ज्यादा कि आहिए प्टा जा है कि बीनों अन्हें वह मेरे मेरे में असल्में उकला थी असल्में वह weird कि मैं अबजर्ब करता रहता था चीजे कि अधुड मश्र कैसे पढ़ाते हैं लामस्र का क्या स्थाइल अब ओने का फ्लामस्ट का पिटाई back स्वाधिinky एकी तेटेटा ध यहां पर कर के बता निए पर थेस्ट यहां अपनापर फंटिल कामें हैं तो हारे करता रहता था तो चोटा प्रवाध ऑधा स्कूल था मेडल स्कूल था बच्चों सेप्ट टिचर को पता चल जाए था तो यूनीक पिटाई के तरीके जो आप बता हूframes है तो यूनिक पिटायी के तरीके जो आप बता है आपकी कोई फेखेवरेट बया रहां वे तो फिर आप यह क्यों कहते थे कि मैट्स के गणित के फॉर्मुले क्यों करने इससे क्या मिल जाएगा गणित का फॉर्मुला क्यों पढ़ना है मैं यह कहता हूं आप सभी लोग अभी TV9 का मंच है बड़ा मंच है लाखों लोग दिख रहे होंगे हमें पढ़ाया कुछ और ज सुन रहे होंगे किसी ने a square plus b square plus 2 a b का फॉर्मुला इस्तिमाल करके बजार से केले खरीदे हैं क्यों पढ़ा रहे हमें टैन थीटा कॉस थीटा जिंदगी में काम आया लेकिन सबसे ज़्यादा नींद हराम इसी ने की टैन थीटा कॉस थीटा तो जिसको साइंटिस्ट बनने उसको पढ़ाओ साइंटिस्ट इसको बनने उसको पढ़ाओ टैन थीटा कॉस थीटा जो जिसका मन कहीं और जा रहा है आप उसको लेकर आ रहे हो for bending-वव एक फो सितमरंगी प然后 मैंन की पोस्ट है किनली इक बन्दे का सानरा पालिफिशन ग कर Nichtया को सब क्लिए करने के लिए पहले सब्हार कि देडिया करने के लिए कि चांद और धर्थि की कितनी दूरी यह कि कहता ज़र इस तरूर पर चिठियां बांटनी है तो मेरे तरफ से जवाब आए यार आपने डाकिया रखना है उससे उससे यह पूछ लो के भाई साब नौइटा वाला जो पुला है उससे जो इदर अपना धौला कुएं कितनी दूर है धौला कुएं से अजादपुर वाली मंडी कितनी दूर है जहां चिठियां पांटनी है अब चांद की दूरी पूछ रहे हैं उससे क्या लेना देना इससे तो हमारा थोड़ा आज एक राज खोल दीजे फिर ने इसका ना रेलेवेंट होना चाहिए पढ़ाई ऐसी होनी चाहिए जो तो काम तो आए ना मतलब हमें क्या पढ़ा रहे हैं पंजाबी का हमारा एक हाउस टेस्ट हुआ मैडम ने साथमी कलस में पढ़ता था मैं अच्छा मैडम ने कहा जी चलो फीस माफी की अरजी लिखो एप्लिकेशन फॉर फुल फी कंसेशन पंजाबी में लिखना अरजी क्या लिखती हूं हिंदी में पोई होती है सेबा में श्रीमान मुख आया था साथमी में पर्थम आऊंगा लेकिन मेरे पिताजी बहुत गरीब हैं वो एक चपरासी है उनकी तनखा कम है हम तीन भाई है हमारा परवार का गजारा बड़ी मुश्कल से चलता है वो मेरी स्कूल की फीस देने में असमर्थ है किरपया मेरी पूरी की पूरी फीस मा आरे यह बढ़ा थे तो तस ब्रस बैरी वरी घुड़ी लिखती है साथ में ऐसे लिखते हैं यह देखो भगांत ने लिखिए ऐसे लिखते हैं लिकिन मुझे खुशी नहीं हो रही थी अंदर से सच बताओं लगां यह वात बनीने कुछ गलत है और साथमी एक लास की बात उपने पर नीद legacy पूछाते हुए चुटी के बाद से कल पर आप गाउं को मैं भीको जी रोकर सेकल आप मुझे आप क्यों हमें पढ़ा हो तर्ट के आप कियों पढ़ा रहे हो मुझे तांगा आपको अकल आए आपका दिमाग खुले दुनिया का पता चले हैब को सच प्रफ्थ्य को पता चले मैंने गर गर मैं यह कहों कि आप हमें जूट पढ़ा हैं और जूटके नंबर भी दे नहीं है। मैंने का नहीं सर। हैड मैंस्टर सहाव पिता जी दुवारा पढ़िए। यह अर्जी मैं किसको लिख रहा हूं। श्रीमान मुख्या द्यापक वो आप हो। आपको मैं लिख रहा हूं बीच में लिख रहा हूं मेरे पिताई जबरासी है। तुझे तो जूट हो गया जी। क्यों नहीं इसके नंबर काटे गए मेरे। और काप कह रहे हम तीन भाई है। चोटी बहन है मेरी मान प्रीत। तीसरा कौन है मैंने का। जूट के नंबर दी हैं आपने हमें। घलत है जी तो तो कहने लगे मेरे पिताजी ने कहा। बिटा अगर गरीबी नहीं लिखोगे तो फीस माफ नहीं होगी। पता निक उस दिन सरसबती जुबान पर बैठी थी चाहिद। मेरे मुह से निकल गया कोई बात नहीं पिताजी। अगर कोई ऐसा पैन आ गया मेरे हाथ में कि मैं फैसले कर सकता हूँ। तो मैं ERG बदल दूँगा। आज हम अगले स्लेवस में हम लेके आ रहे हैं सरकारी स्कूलों में एप्लिकेशन रहेगी फीस माफी की। लेकिन उसके आयों कॉंटेंट है। वो पॉजिटिव रहेगा कि मैं ऐसे हूँ। मेरे पिताजी यह काम करते हैं पैसे फीस नहीं दे सकते मेरी फीस माफ ना करो मेरी फीस उधार कर लो मैं वादा करता हूँ। मैं बड़ा अफसर बनके, मैं जज बनके, मैं डीसी बनके, मैं सस्वी बनके, इस स्कूल की फीस ब्यास समेथ बापस करके जाएं। तो बच्चे के मन में positivity आती है, कि मैंने कुछ लिखके दिया है, कि मैंने कुछ लिखके दिया मुझे कुछ करना है, सरकारी स्कूलों में आम जनता पड़ती है, जनता के बच्चे, पांच में छठी कलास, जब कोरे कागे जैसा मन होता है न, पर स्लेवर्स में से माफिया कर डो जी, कर चानावह, करा डो जी, को कि माफी की हटी तो लिखनी भी जाते हैं भी तो इसलिए मैं कह रहा हूँ, मैं ने फिरकेशन षुट और राव्लीट है और उन रहना आ हुद मौन हुई जादा पड लेगा तो नंबर ऐ लेकिन पढ़ाई और है उधर पढ़ाई और है वो टीचर और हुए हमारे टीचर और है उधर स्लेवस और स्लेवस और है तो हम यह करने वाले पंजाब में स्कूल ऑफ एमिनस को लें स्कूल ऑफ एमिनस का मतलब है आठमी तक बच्चे का पता चल जाता है यह क्या करने वाला है तो 9, 10, 11, 12 यह कलास है जो बच्चा साइंस में जाना जाता है उसको 9th में साइंस से चुरू किया जाएगा जो स्पोर स्पोर्स में जाना चाहता है उसको स्पोर्ट से शुरू किया जाएगा जो आर्टिस्ट बनना चाहता है उसको संगीत के लिए लेकर जाएंगे जो इंजिनियर में जाना जाता है जब तक वो बारा पास करके उनिवेस्टी के लिए निकलेगा तब तक उसका बिजन कलीर हो कि हमारे जो माता पिता है, बड़े श्रतिकारित है, हमारे जो पेरेंट्सें, जो खुद नहीं बन पाते हैं, वो बच्चों से बनना बनोाना चाहते हैं बस, डॉक्टर बाप्व नहीं बन सका तो बेटा डॉक्टर बनेगा, अब क्या पता यार थूडा सा तो बच्चों की तो पुछलो कि वो क्या करना चाहता है, नहीं, डॉक्टर बनना इंजनियर बनना, पाइलेट बनना, अग सभी डॉक्टर बनने, मरीज कौन बनेगा फिर, अग सभी पाइलेट बनने, पसेंजर कौन बनेगा फिर, बच्चे से भी तो पूछ लो ना कि क्या करना है, नहीं बूछते, मेरा मन था आर्टिस्ट लेवल पे, स्टेज पे जा कि कुछ करना है, मैं तो जाओंगा, मैं चोरी हो जान लगा, चोरी छिपे जाने लगा, कि पिताजी को पता ही न चले, अब मैं किसी कॉलेज में चला गया, मले रिकोडला कॉलेज है, गौरो गॉर्मन कॉलेज मले रिकोडला, वहां मैं फस्ट आ गया, बहुत सुंदर ट्रॉ ट्रॉफी मिल गई मुझे, सोला साल की उमर, प्लस बन की बात कर रहा हूं, ट्रॉफी बहुत कुबसूरत मिल गई, बड़ा बहुत ही मन को इतना लगा कि मैंने ट्रॉफी जीत लिया, और मेरा नाम बोला गया कि पहले नंबर पर यह, तो बस में बापस आना था, अब एक तो ट्रॉफी जीतने की खोशी है, दूसरी तरफ एक मन में स्ट्रगल यह चल रही है, ट्रॉफी घर पे ले गया तो पिता जी को पता चल जाएगा, यह फिर स्टेजों पर जाने लगा है, फिर पिटाई होगी, तो मैं बस में खड़ा था, बड़ी एमोशनल बात है, मैंने का मिलेकोटला कॉलेज से जीती है, कदर बहु कुफूरत है, मैंने का जले, भाई साब, तुम ले जाओ, प्रॉफी दे दी, ऐसे मैंने बहुत सी ट्रॉफी दे दी, जिनको मैं मिस करता हूँ, और पता नहीं किसके गर की ड्राइंगरूम का शिंगार होंगी, लेकिन जब मैं प्लस टू में पढ़ रहा था, तब ही से मेरी कैसेट्स आती थी, टी सीरीस बगरा में, कैसेट्स आने लगी तो मैं सुपर हिट हो गया, प्लस टू में पढ़ता ही, पंजाब का बेस्ट कॉमेडियन का अवार्ड मिल गया, मतलब मैं भी मशूर हो गया, तो पिता जी जो रोगते थे, इंटर्वू दे रहे थे एक बार किसी ख़़ार वाले को, हां मुझे पदा था बच्चे में बहुत टैलेंट है, मैंने बहुत एंकरेज किया, मैंने जूट बोल रहे हैं, कोई एंकरेज नहीं किया, मैं तो आप चड़ते सूरज को सलाम है बस, तो मेर नहीं कह रखा, कि तेरे नाम से चिठी आ जाए, तेरे नाम से चल्दी आ जाती है, मालसाब लेकिन अगर अच्छा बला करियर चल रहा था, एक आर्टिस के तौर पर पर परफॉर्म कर रहे थे, और आप इतने फेमिस भी हो चुके थे, काट्रीना कैफ के साथ फिल्में भी ग्लेमर लाइन में था, मैं अपने मूवी जिसमें दर्मिंदर जी, सनी दियोल, बोबी दियोल, कैट्रीना कैफ, ते मैं मैंने भी उसमें काम किया, लफ्टर चैलेंज में बहुत अच्छे लेवल पर काम किया, फिमस तो पंजाबी में पहले बहुत हो गए ते बाद में हि प्रिटिकल स्टायर करता था, मैं स्टायर करता था सिस्टम पर, व्यंग कार हम है, तो मन में एक बात मेरे जरूर आती थी, कि सिस्टम ठीक होना चाहिए, लेकिन मेरी सीडी से जा मेरे सीरियल से, लोग खुश बहुत हो जाते हैं, लेकिन सिस्टम में कोई बदलाव नहीं मेरे पास वो पावर नहीं थी, कि मैं डिप्टी कमिशनर को या SSP को कुई आर्डर दे सकों कि ऐसा नहीं ऐसे होता है, तो मन में बहुत था कि कुछ करना है, क्योंकि अगर किसी फसल को कोई कीड़ा जा सुन्डी लगी, तो बाहर से शोर मचा के जा कोई पत्थर बाजी करक के सुन्डी नहीं हटेगी, उसके लिए तो पुझाबी में कहते हैं सप्रेद ही टोली, मोड़े ते रखके अंदर बढ़ना पेंदा, अगर गटर साफ करना तो गटर के नीचे उतरना पड़ेगा, तो एक मौका आया ऐसा के मैं राजनीती में, मनपीर बादल, जो आज कल तो बीजेपी में, तो उन्होंने अपनी पार्टी बनने का फैसला किया, पीपल्स पार्टी ओपंजाब, जी जी, तो उन्होंने कहा कि जो पंजाब को प्यार करते मेरा साथ दे दे, मैं एक मिंट नहीं लगाया, मैं अपना करियर छोड़ दिया, मैं उनकों साथ चला गया भाद में वो कॉंग्रिस के साथ चले गए, इंदमींट में आमानी पार्टी आ गई, तो 2014 में मैं संगरूर से लड़ा और पहली एलेक्शन में हार गया था, 2012 में, यह मैं बताना चाहता हूँ, बहुत सा जूत सुन रहा होगा, कि पहली एलेक्शन में हार गया था, लेकिन म अपने फेलियर, एक फेलियर को मालेते हैं, बिल्कुल सही गह रहे हैं, एक हाथी था, बहुत पाबरफुल है, हाथी, शक्ती है, बहुत ही कमजोर रस्सी से उसको बांदा गया था, महावत में, तो एक बंदा आया कहता, तू बहुत बढ़ा रिस्क ले रहा है, ये तो रस्स इसका एक आदे स्किंट का काम नहीं है, ऐसे कर दिया इसने, रस्सी दूड़ जाएगी, इत्री कम जो रस्सी से तुमने बांदा हुआ है इसको, तू रिस्क ले रहा है, इसको बड़े-बड़े संगल जो होते हैं, वो लगा दे, चेन लगा दे, उसने कहा, महावत ने, न इसमें उतनी शक्ती नहीं थी, लेकिन इसने अपने मन में ये बात, इसके मन में बैठ गई, कि ये रस्सी मुझे टूटी गे नहीं कभी, मैं फेल हो चका हूँ रस्सी तोड़ने में, इसलिए ये ट्राई नहीं कर रहा, इसलिए मैं कहना चाहता हूँ, यूद सुन रहा है एकाद अगर फेलियर भी हो जाए ना, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो आपकी किस्मती हो गई बस, आपकी जिंदगी वही हो गई, बिल्कुल, आप ट्राई करो, हो सकता है, वो ही टेस्ट जो फेल हो गए थे, वो ही टेस्ट पास करने की काबलियत आप में आ चुकी हो, तो इसलिए कोई कहे कि भगवंतमान पहली इलेक्षन हार गया था, तो मैं अगर छोड़के चला जाता कि नहीं इलेक्षन मेरे बसका कवात नहीं है, मैं लड़ा, 2014 में MP बना, 2009 में MP बना, और दिगजों को हराया बड़े-बड़े, और 2022 में सरकार बनी, तो मुख्यमंत्री दिगजों कि आप बात कर रहे है, मान साब, तो मतलब यह है कि ना तो कोई तरक्की की उमर होती है, बिलकुल सही बाता है, ना कोई सपने चुनने या बुनने की उमर होती है, अब्दुलकलाम जी ने कहा है कि सपने वो नहीं होते जो नींद में आते हैं, सपने वो होते हैं 23 साल की उमर में शहीद हुए आज भी वो 23 साल कही है कई बंदे 90-90 साल की उमर में मौत का इंतजार करते रहते हैं बुजूर्ग आस पास के पडोसियों को भी नहीं पता होता कि इनका बुजूर्ग मर गया जा जिंदा है इतनी गुमनाम जिंदगी कहां भागत सिंग 23 साल की उमर में कहां 92 साल का बंदा उसका पता ही नहीं आदमी बड़ा ख्यालों से होता है शहीदों के ख्याल बड़े थे आपने जो बाते कही हैं इसमें कोई दो राए नहीं है लेकिन आपने दिगजो की बात की आपने भी जिक्र किया लाफ्टरचेलेंज का लाफ्टरचेलेंज में एक शक्स थे जो आपको सामने से बैटके जज करते थो और बड़ी टारीफे करते थे आपने क्या भगवनत्मान तुमने क्या कहा बोला रहे मजा आ गया आज वही आपके सामने हैं, जज कर रहे हैं, तारीफ नहीं कर रहे है, नौजोत सिंग सिद्धू सामने बैठते थे, कई बार तो हमको भी नहीं पता जलता था, कि हमने ऐसा क्या बोल दिया, जो हसना बंदी नहीं हो रहे है कभी भी ओ गुरू, आहाहा, वैसे एक बंदे ने मुझसे पूछ लिया, कैता है, जब लफ्टर चैलेंज में, ब्रेक आती है, तब आप क्या करते हो, मैंने का नवजो सिद्धू के सेल बदलते हैं, क्योंकि वो इतना जोर से असता है, वो सेल, बैटरी काता मुझेते जल्दी, फिर उनके सेल चेंज कर देते है तो सिद्धू साब ने लफ्टर चैलेंज में मेरे जज थे, ऐसे क्रिक्टर मैं बहुत रिस्पेक्ट करता है, मैं जब से क्रिक्ट देखना शुरू कि अलगबग शिरीकांत के साथ उपनर आते थे, तो मनोज परवाकर के साथ उपनर आते थे, तब अजूरदीन कैप्टन थे, मैं बहुत स्पोर्ट्स लब रहूं बड़ा, रस्पेट करता हूं, बाद में, राजनीती में आ गए वो, मैं भी राजनीती में आ गया, उनकी अलग पार्टी है, एक नहीं, उनकी अलग पार्टीयां हो गई, तो तुमान साब, इतनी क्या नाराजगिया उनकी आप से हो गई, कि वो यह तक कहने लग पार्टी पहनने से कोई भगत सिंग नहीं हो जाता है। सिदू उसभी जी नाराज कि उनकी आप ख़ता हुआ कि पिली पगणी पहने से बगए सिदू साभी बनना अफिश कोई आप वोके कहा वहता है के लैनन जैसा जो तो ले आओगे उसके जैसा नीचे सर कहां से लाओगे भगण सिंग बनना असान है कि पगडी तो पैन लो के प काया कि हम वह सिंक के हां उनकी जैसी सोच तो रख सकते हैं वह सिंग ने कहा था अजय दि मिलेगी जायों शवक नीहीं मिलेगी इसका मुझे कोई शक्त निज eranी मिलेगी लेकिन सब निय 먼저 के में थो प्रोर्काराफ ही आभवे हमारे लाके में प्ले होते थे वह देखता था किताब्या पड़ता था जब में आटिस्ट बना तो जो नहीं गाड़ी लेता था मैंने चार-पांच गाड़ियं रात के दस बजे मिले, मैं गाड़ी शोरूम से निकालता था, सीधा खटकड कला, भगस सिंग के गाउं में माथा टेकता था, ये किसी को पता नहीं है, और मैं कहता था, तुम्हारी बजा से गाड़ियों वाले हो गए, बंगलों वाले हो गए, अगर तुम ना होते, अगर त तब से भगस सिंग का फैनों जी, और जब हमने ये पगड़ी कहां से पैननी शुरू की, चौदा की एलेक्शन में पगड़ी के बिना लड़ा था, 2014 में, जब मैं जीत गया तो मिझे सर्टीपेट मिला MP का, आम तोर पे सर्टीपेट लेके लोग, जो नेता हैं वो अपने परदान के पास जाते हैं, जी, आपकी जोली में ये सीट डाल दी, मैं खटकड कला गया, भगस सिंग के गाओं में, मैंने उसके पाओं में वो रख दिया, जो सर्टीपेट था, और कहा, कि ऐसे लाख सर्टीपेट पर तू लात नहीं मारता, कुछ नहीं है ये उकात MP की, लेकिन मैं वहीं पर जा रहा हूँ, जहां तुम एक आवाज देने वाला एक बम फैंकर उनके कान खोलने थे अंग्रेजों के, तो मैं आपकी पीले रंग की पगड़ी पहनूँगा, मैं जुबान के बम वहां पर चुलाओंगा तांकि जनता के पक्ष में सरकारों के कान ख चुरू की है, और जब मुख्यमंत्री बने का मुख्यमंत्री करें, जो ओच सरमनी होती है, वह जा तो राज भवन में होती है, जा फिर क्रिस्टिडियम में होती है, पहली बार हुआ है कि 2016, 16 मर्च 2022, 16 मर्च 22 को मेरी मुख्यमंत्री की वह बगस सिंख के गाउं में, आट लोगों के सामने हुई थी लेकिन बान साब प्रताप सिंग बाजवा सिद्धू साब कुछ भी बोलते रहते हैं वो तो खटाक पटाक पता निक्या कारते रहते हैं उनको खुदको नहीं पता जलता कि मैंने क्या बोल गुरू तो मैं क्या करें आपको गुरू याद होगा लोगों ने दोनों हार गए दोनों हार गए लेकिन प्रताप सिंग बाजवा ने बयान दिया और आप ने उस पर भी सिद्धू जी का मजाग उडा लिया और ने कहा कि उंगली मंगर कैंग्रीन हो तो उंगली काट देनी चाहिए पता क्या है जो मेरे ये सारे ना कॉन्वें कि यह पंजाबी इनोंने कभी पड़ी नहीं है अब बैसे तो 30% होता है ना कम से कम नंबर मैं 50% पर पास करने को तेयार हूं यह चारों पंजाबी का टेस्ट पास करके दिखा दे मुझे ए यह बोलते हैं सिद्धू है यह कौन यह बाइप्यस है ने लेकिन आपने मजाग क्या उड़ा है उताट दिखे लोगों को सोनो तो सही सिद्धू बाइप्यस है बाजबा पीपीस नाबा है सुखवीर बादल सनावर है मनपी बाल दून है यह पंजाभी है नहीं कह आगा का आ जो और पंजाब कीया है इन को बनायों काद दो जो और पंजाब का के हम पंजाब को तो सब्छलेंगे हम पंजाब कषण व peril दिकतल आफ ए लिए प्रयक के बेटे-बेटियां ये कुर्षियां करों कुर्सियों पर क्यों बैठके जहां हमारे बेटे-बेटियाँ बैठते ते यह पंगर और बो कह रहा है अब करताब बाजबा ने कहा यह कैसा material हमारे सामने आ गया material बोल रहा हमें हो कहते हैं एक mobile ठीक करने वाला MLA बन के आ गया मैंने के mobile ठीक करने वाला नहीं दमाग ठीक करने वाले भी कई आये हैं आपके हमारे उस जो mobile ठीक करने वाला ना इसका नाम लिया उसने sitting CM चन्नी को रहा है अठाई साल उनती साल का नौजवान लड़का है हमारी एवरेज यह थर्टी नाइन है पंजाब में बानमे में से असी फर्स टाइम वर हैं हमने हरा हैं लोगों ने हरा हैं आपके रुप करें बगवांतमान को तजर्बान नहीं मैंने का लोग दुखी तजर्बेकारों से हैं तो लोगों को बता तो दीजें आपने कहा क्या था उस समय है जब परतापसिंगिया ने का था गैंगरीन वाली बात आपने कहा क्या था सिद्धु के लिए यहाँ डिन्म पॉलता हुआ हुआए और पॉअसाराम के लिए वही शेर, पाकिस्टान गये गूरानक देव जी के लिए रटारपुर में वही तो बस शेयर बंदा बदलाता है, शेर नहीं बदलता है, रटे लगे है ना, पेट्रल पंप में और तेले तो आप ने कहा कि जिस उंगली में गैंग्रीनोस उंगली को काट देना चाहिए तो आप ने कहा कि उंगली कट जाएगी तो पंजा रहेगा कैसे नब जो सिद्धू जो है न वो शादी मों लेने देने वाले सूट नहीं होते हैं उनकी तरह है उनको ना तो कुलिफाफे से ब और ना ही उनको कोई सिलवाता है वो आगे-आगे चले जाते हैं भुआ की बेटी के चला गया चलो इदर मासी की बेटी का चलो चार महीने बाद उदर मौसा के यहां भेज दो कई बार डेड़ साल बाद अपनी सूट अपनी को पापसा जाता है और फिर भी कहते हैं अभी निकालना नहीं तीन महीने बाद भुआ के बड़े-बेटे की सादिया वहा निकाल देंगे अब कॉंग्रिस की किसमत देखो उन्होंने उन्होंने सूट को लिफाबे से निकाल लिया अब ना तो वो किसी से सिलता है ना लिफाबे में वापस जा रहा है भरे पड़े अगर क्या करें इसका तब भी 12 तेरा साल में जिस तरीके की ये सच है कि 12 तेरा साल में जो पॉपुलारिटी हासिल की है आज जब काम की बात आती है तो आपका घहराब जरूर होता है और जब यूथ का आपने यहाँ पर सवाल किया तो मैं ये बता दूँ कि 1951 के बाद Asian Games में ये रिकॉर्ड बना है जब आठ गोल्ड, छे सिल्वर और छे ब्रॉंज भी उसी यूथ ने पंजाब में हासिल किया है बत्तीस में से 20 मेडल पंजाबियों ने जीते हैं इस बार क्योंकि हमने स्पोर्स पॉल्स यसी कर दी कि हमने पहले पैसे देने शुर कर देता है लेकिन उनको मेडल जीन ने लाइक तो बनाई है हम 15 लाक रुपया पहले देते हैं कि कम से कम वो शू तो खरीद लो जिन शू को पहन के भागा जाता है कम से कम वो गद्दा तो मिल जाए जिस पर उलंपिक में कुष्टी होती है हम प्रेक्टिस करते हैं मिट्ट पर वहां जाके मिलता है गद्दा तो हमारी गरिपी नहीं बनती तो हमने एक क्रोड रुपिया एक क्रोड हमारा गोल्ड को है 75 लाक है हमारा सिल्वर का 50 लाक है हमारा ब्रॉंज का अभी पैसे दिये हमने प्लेयरों को जिसमें जिन्होंने जीते हैं हौकी में इस वक्त दस प्लेयर जो है ना 11 में से 10 प्लेयर पंजाबी है हौकी टीम जो भारत की है 10 पंजाबी है हमने एक क्रोड रुपिया एक गोल्ड मेंटल को देने का फैसला किया तो आया कि 10 प्लेयर पंजाबी है हर्मन प्रीत कैप्टन है गुरजानित है शमशेर है मेरे वरुन है सारे तो ह हमने ये फैसला किया कि टीम को एक क्रोड नहीं देना, दस के दस पंजाब के जो हैं, हर एक अकेले-केले को एक क्रोड रुपिया देना है, जी, अब एक और बात, इसलिए फिर बच्चों में आ रहा है कि बिल्कुल, लेकिन जहां सिद्धु जी का सवाल कर रही थी, यूपी के बारे में राजपल की ये राए क्यों नहीं है, गुजराद के बारे में राजपल की ये राए क्यों नहीं है, ये राए सिर्फ बंगाल, केरला, तमिलनाडू, पंजाब और दिली के राजपलों की क्यों हैं, पता है न? आपको पता है फिराज अश रही हैं? कुछ तो बात होगी ना. ये पा fig stati के क्या होगी इंपानुD वही मैं आपसे जानना चाहते हूं कि ऐसी क्या बात है? मैं बताता हूं. सुनता, सुनते रहो. पौने 3 लाग का करजा, जब हमने संबाला पॉने तीन लाग करोड का करजा पंजाब पर भाई सब कहां खर्चा तब तो सिद्धू साब भी थे ना अकाली बीजेपी में भी सिद्धू थे बाद में कॉंग्रिस में भी सिद्धू थे मिनिस्टर थे और बिजली डेपार्टमेंट दे रहे थे लिया नहीं खोद कुछ क नब्बे परसेंट पर मंत दो महीने का साइकल है 600 जुनेट कोई भी घर हो उसमें कुई लाल पीला कार्ड नी चलेगा आपका पांसो नब्बे पांसो पिचनमे पे आपका मीटर है आपका बिजली का बिल नी आएगा बिजली हमारे पस है हम बिजली पैदा करते हैं तो यह 15,000,000 वाला पापड किसने पेचा था वो तो रेवडी नहीं है यह काले धन का पापड किसने पेचा था अगर अर्विन केजरीवाल बिजली फ्री दे थे 300 जुनेट हस्ता लोए इलाज फ्री कर दे बच्चों की पढ़ाई फ्री कर दे तो यह रेवडिया है क्यों भई इलाजी जनता का पैसा है जनता से पैसा लेके जनता पर देना है यही तो गल्रमेंट एफिर नहीं लेकिन चो्स पैसे को संभालिए ना उस पैसे को संभाल nên लिकेज बंद कर दी आजाने में पैसे आगे हम दे रहे हैं हम चूल औफ ऐमीनस को ल रहे हैं आटी 100 महलया क्लीन सरकारी जो संस्थाइं होती है, उनको घाटे में दिखाकर, अपने दोस्तों मित्रों को बेच देते हैं. होता है न? पंजाब ने उल्टी गंगब हाई है, एक फर्बरी को आमने उल्टी गंगब हाई है पंजाब में, एक प्राइवेट जीवी के, जीवी के कमपनी के थर्मल प्लांट था 540 मेगाबाट का प्राइवेट थर्मल प्लांट सरकार ने खरीदा है कि हमें दे दो हम चला के दिखाएंगे ये पाइब लेकिन अभी आप हमसे पूछ रहे थे कि क्या राय है यूपी के राज़िपाल की राय किसान अंदोलन के बारे में आपकी क्या राय है और पंजाब का किसान दिल्ली क्यों आता है बारबर पंजाब का ही किसान बार बार किसान आंदोलन करने कियो आता है दिल्ली नहीं क्या पंजाब करेक्सान के लिए दिल्ली पाबंदी है राजदानी नहीं है हमारी ना कोई पाबंदी है दिली को आता है जब सरकार दिली से चलती हो कहां जाए फिर वो पर आपका किसान लहौर जाए जब आप जब आप जब आप जब आप विपक्ष में थे बास सुनिए बैसे लहौर चैद जल्दी जा सकता था क्योंकि जितनी बड़ी तारें इदर लगाई थी लहौर वाली काम हैं क्यों नहीं आने देते यार उनको आप भी आप आने क्यों नहीं दे रहे हर्याना के कोई दुश्मनी नी उनकी वो अमरिस सर से तरन तरन से 200 किलोमीटर आगे उनने चींटी निमारी कोई पंजाब के साथ दुश्मनी ऐसी हरे आने को वो तो यहां राम लिला ग्रोन में बिठा देते यां उनके साथ बात कर लेते नहीं जी आने नहीं देना दिल्ली आप भी क 1.3.5.1 1.5.3.3 1.5.3.3 1.5.4.5 Alla, einu måttega. Hvað verður þá máttið? Því þar er það að það er svona svona. Hún er hvað hann? Hvað er það? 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 Mennir þeim sem það? Það er það? Það er það? Það er það? Mélkjartjón með þú stíðum. Og hvað er það? Ég er það? Það er það? Og hvað er það? Og hvað er það? Og við erum þarna. Hvað er það? Hvað er það? En hvað er síðan? En það var það? Hvað er það? Það er það? Ég er henni það. है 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 बना सकती लेकिन राजस्कारे काम कर सकती है जिस रेट पे वो फसल भिक्ती है और स्वामी नाथन के सी टू प्लस 50 परसेंट के फार्मूले से जितना उसका बनता है उसका गैप दे सकती है गवर्मेंट स्टेट की गवर्मेंट सबसिडी दे सकती है और हमने दी है मूंगी की दाल पर हमने दी है हमने बीजो पर सबसिडी है हमने हमने बिजली पर सबसिडी हमारी बिजली ठारा ह यार क्रोड की फ्री दे रहे हैं हम यह पंजाब का किसान क्या मांग रहा है हम तो मैंने मंत्रीज से कहा प्यूश गोल जी से मांग की कि मुझंबीक से मुझंबीक और कुलंबिया से भारत उड़त अरहर और मसूर की दालें दो बिलियन डालर की इंपोर्ट करता है जी मुझंबीक और कुलंबिया से उड़त मैसूर और अरहर मैंने का जी हमें मौका दो हम भीजेंगे हमें MSP दे दो हम आपका इंपोर्ट करने की जुरूरत नहीं पड़ेगी जैसे हरी करन्ति आई थी तो गेहूं के अनाज के पंधार जो भर दिये थे तो अगर MSP हमें पंजाब में मिल जाए पंजाब की जो जमीन है बहुत फ्रटाइल है किसान भी पंजाब का धान जो है न वो बीजना नहीं चाहता वो कहता जी मुझे कोई और फसल दे दो MSP दे दो धान जितनी कमाई दे दो मैं मैं कुछ और बीज लूँगा पंजाब की दर फैंक फैंक के बाद करोगे रबड की गोलियां चला के बाद करोगे यह तो अच्छी बात नहीं है ना को कहीं भी किसी को डेमोकरिक राइट है कि वो जो हिंसा नहों समें वो प्रदर्शन कर सकता है हमारा डेमोकरिक रहे करें सर्कार को अधिकार और वो MSP को लेकर कानून बना भी सबना ले लेकिन अब चलिए मैं एक और सवाल करती और राहुल गांदी ने भी यह बात कह दिये कि गारेंटी दे अब आदी पार्टी के उसी समर्थन में है और एक सवाल यह भी मेरा आप से था कि राहुल गांदी फिलाल आपको कैसे लगते हैं लेकिन मैं यह कह सकता हूं कि आमादी पार्टी जो है वो दस साल में इतनी तरक्की की है भारत की फास्टेस्ट ग्रोइंग पार्टी है जी दस साल में नैशनल पार्टी बन गई हमारी दो स्टेटों में सरकार है हमारे दस राजसावध की एंप एक हमारा जलंदर से लोकसवा का है पांच मलीय मारे गुज्रात में है दो एम्मल्य हमारे यह एल अबि चंडीगड का भी मेर आमाधि पार्टी का बन गया आएइ WOW भाई, वोच भई साब ढेयमग्य Pale easier किसी को भी जिता सकते है किसी को भी लेकिन चंदी गड़ में due कोan कैसे किने गए गुथि़ लेखे जबने का पिद लीजिए का सुन लेनее भाई साब चंदर चूड क्या कह रहा था बोड केसे किने जा रहा है 36 वोट गिनने, बोट कैसे किन रहा था वो बंदा, तो फिर वो वोट गलत निकले ना, तो फिर सुप्रीम कोड ने क्या कहा, कि मेर आमाधी पाटी का बनेगा, कहां गई देमोग्रेसी फिर या, आप 36 वोट गिनने ही पा रहें, 36 वोट में से 8 हमारे वैलिड वोट जो हैं, आपने कैंसल कर दिये, इतमींज 25 परसेंट, 36 वोट में से 25 परसेंट आपने कैंसल कर दिये और खुद गीत गए, भाई सब, मई के एंड में बानमे क्रोड वोट गिनने हैं, तब क्या होगा, नहीं बिलकुल, और मैं उसी सवाल प कर लिया, आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का, एक में में सवाल तुन लीजे, पंजाब में आपने गडबंधन क्यों नहीं किया कॉंग्रेस पार्ट से, पहली बात तो यह है, चंडीगड का हमने शांदार अलेक्शन लड़ा, लेकिन मेर सुप्रीम कोर्ट से लेकर आन मुला लो, और सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा, कि तुम रोक नहीं सकते हैं बजट सेशन को, हमें हर बात पे केरला वाले अपने पैसे लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट में गूम रहे हैं, आडियफ का, रूरल ड्वेल्मन फंड का मेरा साढ़े 5,000 क्रोड रुपया, केंदर यहांने रोक के रखा हुआ है, उसके लिए हम सुप्रीम कोर्ट से चल रही है, सिर्फ उन स्टेटों में, जहां इनकी सरकार नहीं है। फिर कहते हो दिल्ली के हो आते हो दिल्ली क्या करें दिल्ली से बराब तो होगा नहीं जब आडिएफ का पैसा किसानों का पैसा है वो मंडी का पैसा है मंडियों के सबंदत सडकों का पैसा है माल स Hal, walika, ताहींड कहाओ, तरह कोट है, अनिस्य पर लिखी अंसरा, किलो में नरट का। तो हम क्या collection लड़के करेंगे दिल्ली में, हर्याना में, गुजरात में, गोवा में, हमने एक Congress से नहीं किया, Congress is a part of India, आप Congress क्यों कहते हो इसमें, उसमें सपा भी है, उसमें तिजस्वी भी है, उसमें स्टालिन भी है, उसमें ममता भी है, Congress क्यों कह रहे हो आप, तो ये गठ सद वो नहीं है, पहले देश है, पहले देश है, लंबे सफर को मीलों में मत बांटिये, कौम को कबीलों में मत बांटिये, एक बहता दर्या है मेरा भार देश, इसको नदियों और जीलों में मत बांटिये, इसको नदियों और जीलों में मत बांटिये, इसको नदियों और यह रड़नीती है आपके कोई, यह रड़नीती है कि अलग रग लड़ेंगे ताकि BJP नहाँ है आप में तो हमारी पार्टी का है, मैंने तो 13-0 का नारा दियो हुग है, 13-0 जीत के आएंगे जी, चलिए अब एक रापिड फायर आपके साथ खेलेंगे और कुछ सवालों का जवाब हा या नामे चाहेंगे, इसलिए यह देखिए आपके साथ बोड़ है और इस पर आपको येस या नो के जरिए जवाब जवाब देना है, केवल येस और नो, आप तो आदी रापिड फ हूँ, हमने एक साल पहले दिल्ली अपना पंजाब की सरकार के एक साल पहले जनवरी 2021 में ओफर किया था, और मुख्यमंत्री काउदा आप उफर किया था, सिद्धू को, येस, मैंने कहा ता अर्विन केजरिवाल जी को, कि अगर नमजो सिद्धू आते हैं, मुख्यमंत्री मैंने आप से सवाल किया था, राहूल गांदी कैसे लगते हैं, आपने जवाब नी दिया, बता दीजी, कॉंग्रेस इमांदार है, है जी, कॉंग्रेस इमांदार पार्टी है, ने, ऐसा तो मैं कहा नी सकता, तो दिखाईंगे भी नी, नो, आपके इंडिया गड़बंदर आपने उस पार्टी साथ सतर साल से हमारे बजूर की इनी से तो पीड़ता है, आप मैं कैसे कह दूं, इमांदार है, कॉंग्रेस को हरा के तो सरकार बनाई है हमारी पंजाब में, इतने बड़े-बड़े गोटाले हैं, हाँ, पार्टी कोई इमांदार जा ब्रेस्ट नी होत अगला सवाल, तो वही नतीश कमार, उसके लिए दरवाजे बं थे, लेकिन दरवाजे ही इतने हैं, बीजेपी के उन अंदर बाले दरवाजे से ले लिया, तो ये तो, अरविन केजरिवाल को इंडिया गठ बंधन का प्रदान मंत्री पत का चेहरा बनाया जाना चाहिए, ये इस पर मैं ये कहूंगा, इस पर मैं ये कहूंगा कि मैं इसका जबाब नहीं सकता, ना नो में न जैसमें, ये काम है इंडिया गठ बंधन की जब टीम बैठती है, हमारे लिए परदान मंत्री, मुख्य मंत्री कुछ मैन नि रखता, हम लोग ओ आयारस अफसर था, उनकी पतनी आयारा सबसर है, इंकम टेक्स के कमिशनर है, दोनों मियां भी भी, चाहते तो बहुत पैसे कमा सकते थे, मैं एक कला कार था, चाहता तो कितने पैसे, लिकन ये मंत्री संत्री बनने थोड़ी आया है, पंजाबी के शायर है, सुजीत पातर, उनका एक शेयर है, के मैं तुर्दा नहीं, मैं तुर्दा हांता रा बन दे, युगा युगा तो आउंदे काफले, इस गल्दा गवा बन दे, हमेशा सोच्या है, बनिये लोकां दे प्यार दे पातर, कदे भी नि सोच्या, आ बन दे, जा आ बन दे. चलिए अगला सवार, देश में उनिफॉर्म सिवल कोड लागू होना चाहिए? यास और नो. इसे तो नहीं, मैं तो इसके खिलाब बोला था, मैं बोला था पारलिमेंट में, क्योंकि इससे आप कैसे मतलब कर पाऊगे, कि हमारी जो हर धर्म की शादी का टाइम लग है, हमारे 12 बज़े से पहले-पहले नंदकार्ज होते हैं, जो हिंदू फैमलीज हैं, वो रात को 2 बज़े फेरे होते हैं, किसी का मूर्द सुबद 6 बज़े का निकलता है, तो आप-प कैसे आप है, राइट दिया हुआ है, वो पहले ही है, वानसा भग्ना सब्सक्राइब कैसे जरूरत है, गापट फायर का आखरी सवाल, डेश में राहुल गांधी की पॉपुलरेटी नरेंदरमोदी से ज्यादा है, जादा है, यास और नो, राहुल गांधी की पॉपुलेरिटी नरेंदर मोधी से ज्यादा है, यस और नो? कि जो जनता के पास जाएगा, जनता की बात करेगा, जनता की समस्याओं की बात करेगा, वो ही बंदा आगे आना चाहिए, अच्छे बंदों को चुनों चाहिए, बीजेपी के हों, कॉंग्रिस के हों, जो मर्जी पार्टी के हों, अच्छे बंदे हों, आपके बीच में रह र दिल ने कहा है, मिलते रहे तो जिन्ता रहेंगे. क्या बाद है? एक बार जोर्दार तालिया हो जाए भगवंत मान जी के लिए. भगवंत मान जी आप प्लीज स्टेज पर रहें. मैं गुजारिश करूँगी भगवंत मान साब. हमारे TV9 नेटवर्क के Chief Growth Officer रक्तिम्दास जी इस वक्त यहां पर मौझूद है. मैं आमंतृत करूँगी रक्तिम्दास जी आपको. आप मंच पर आकर भगवंत मान जी को शौल और आकर उनका सम्मान करें, स्वागत करें. जोड़ार तालिया एक जानदार सेशन और जोड़ार तालिया ऐसे में बनती हैं. बहुत बहुत थन्यवाद. बहुत ही मज़दा. सियम की कुरसी पर बैठ गया और इस पर अब सियासत जरूर होने वाली. बहुत मज़दार, क्लियर कट और बेबाग का समबाद रहा भगवंत मान साथ के साथ. एक विरोज जरूर देखने को मिला लेकिन उनकी तरफ से. तो यहाँ पर हमारे तवाम दर्शक लगातार मौजूद है और हम अगले सेशन की ओर भी जल्द बढ़ने वाले हैं. इसलिए मैं चाहूंगी कि तमाम लोग जो हॉल में मौजूद है वो अपनी सीट पर बैठे रहें क्योंकि आगला सेशन और ज़्यादा मज़ेदार होने वाला है. एक से एक गेस्ट लाइनप है हमारे पास. बड़े-बड़े पैनलिस्ट टीवी नाइन के इस सत्ता सम्मेलन में शामिल होने वाले हैं अपनी बात रखने वाले हैं ऐसे में मैं चाहूंगी कि सभी लोग यहां जो हॉल में इस वक्त पॉजूद हैं वो अपनी सीट पर बैठे रहें. आप सभी से अनुरोध हैं प्लीज अपना स्थान ग्रहण कर लें. आप सभी से रिक्वेस्ट हैं प्लीज सेटल डाउन हो जाएं. हम अपने अगले पानल की तरफ आगे बढ़ रहे हैं आप सभी से एक बार फिर रिक्वेस्ट करते हैं हम सभी प्लीज सेटल डाउन हो जाए तो सत्ता सम्मिलन का मन्च सजा हुआ है तमाम दिग जहां आ रहे हैं अपनी बाते रखने के लिए और ऐसे में बहुत बैफ़पूल हो जाता है कि जो दर्शक इसक्राइब मौजूद है वो अपनी अपनी सीट्स पर बैचे रहे हैं क्योंकि ये सेशन अभी भी लगातार चल रहा है आगे जो पैनल हमारे सामने आने वाला है वो और भी ज्यादा इंट्रस्टिंग होने वाला खास तोर पर सेक्षा मंत्फरी धर्मेज प्रधान हमारे बीच होंगे अपसे कुछी देर बाद ऐसे में मैं रेक्वेस्ट कर रही हूँ एक बार फिर से क्यों हौल में मौजूद तमाम लोग अपनी सीट्स पर बैठ जाए प्लीज अपना स्थान ग्रहन कर लें जहां जहां सब बैठे थे तो भगमत मान के साथ एक बहुत ही शांदार जानदार सेशन रहा और साफ तोर पर प्रतिमा उन्होंने हर बात का बेवाकी से जबाब दिया चाहे राजनीती की द दलो के नेताओं का आमना सामने ना हुआ होने थी लेकिन कहीं न कहीं एक दूसरे की सवालों में दूसरे को जवाब भी देने की कुर्शेश या की जा रही थी गजेन सिंग शेखावत को हम सुन रहे थे जो की कह रहे थे कि बीजेपी केवल सत्ता सुभोगने वाली के नेता मुख्यमंत्री पंजाब के भगवंतमान यहां मुख्यमंत्री मौजूद है जो इनकी तरफ से का गया यही वो पार्टी है जो एक आम आदमी को सीम की कूर्सी तक ले जाती है बिल्कुल और नवजोज सिंग सिद्धू के साथ जो उनका संबाद रहा या फिर जिस तरह से उन्होंने प्रस्तुत किया एक तरह से घेरने की कोशिश भी की लेकिन उसमें भी वो बहुत मज़ेदार बाते कही जो पूरा हमने देखा महफिल यहां पर हसने लगी हसी डिट रहा हूं राजनीती के गुण और मुझे क्योंकि करने की ललगती इस वजह से मैं राजनीती में आया भी चुकि इंडिया अलाइंस का हिस्ता आम अभी पाठी भी है ऐसे में क्या रणीती आने वाले चुनाव में रहने वाली है इसको लेकर भी तमान सवाल हमारे मोडरेट इस दौरान कई पत्ते उनों ने खोले हैं तो कई छुपा कर भी रखे हैं क्योंकि अभी चुराव आने को है बस जादा इंतजार नहीं करना होगा ऐसे में पंजाब को लेकर आगे क्या कुछ रोड माप रहने वाला है इस पर भी भगवंत बान को हमने बातचीत करते हुए सुना अब जादा इंतजार आपको नहीं करना होगा हमारा अगला सेशन बस कुछी मिनिटों में शुरू होने वाला ऐसे में चमाम लोग जो हॉल में मौजूद है एक बार फिर से मैं और निदी उनसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप अपनी सीट्स पर बैट जाएं और द काई है अब चलते हैं हमारे अगले श्ईन कि तरफ भारत की राजनीती में इस वक्त एक शब्ड बहुत ज्यादा उनाई दे रहा है और आप लगातार देख वी रहे हैं तो शब्ड है गारंटी बिल्कुछ ही कहा लिदी आपने हर राज्य में अलग-अलग गारंटी है हर पार्टी के पास अपनी अपनी गारंटी है जी या लेकिन पिछले जुनाफ के नतीजे ये बताते हैं कि सबकी गारंटी एक तरफ और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की गारंटी एक तरफ तो चलिए आज अब उसी गारंटी पर बात करने के लिए मंच पर आमंतृत करते हैं देश के केंद्री मंत्री बीजेपी के कद्दावर नेता धर्मेंद्र प्रधान जी को तो जोड़दार तालियों से स्वागत कीजे धर्मेंद्र प्रधान जी का क्योंकि ये सेशित धमाकेदार होने वाला है इस बात के भी पूरी गारंटी है मैं मंच पर अपने सहियोगी समीर को इन्वाइट करना चाहूंगी वो सेशन को मॉडरेट करे धर्मेंद्री जोड़दार तालियां हो जाएं तालियां बच्ती रहनी चाहिएं मोदी सरकार का एक बड़ा चेहरा देश के शिक्षा मंतरी धर्मेंद्र प्रधान इस वक्त हमारे साथ मौझूद है जोड़दार तालियों की गड़़ाहट से स्वागत होना चाहिए धर्मेंद्र प्रधान जी बहुत-बहुत स्वागत है और मुझे याद है 2019 के लोकसभा चुनाव हो रहे थे तो आपको उजुला मैन कहा जा रहा था इस बार आप भारतिये जन्ता पार्टी के संकट मोचक की भूमिका में नजर आ रहे हैं आपके कारिकरता भीजेपी के कारिकरता आपको संकट मोचक कह रहे हैं आपको कौन सा नाम कौन सी भूमिका ज्यादा पसंद है मेरा नाम धर्मेंदर प्रधान है उत्रही सिमित रहना चाहता है जी उससे आगे कुछ नहीं अच्छा इस बार भारतिये जन्ता पार्टी के तमाम नेता नारे लगा रहे हैं कि मोधी है तो गारेंटी है धर्मेंदर प्रधान के लिए आप के लिए मोधी की गारेंटी क्या है देखिए कभी भी भारत जैसे बड़े प्रजातंत्र की सेवा करने का किशी को भी अबसर मिलता है सब की मन में यह इच्छा रहती है दाई तो रहता है करते बेर बहुत रहता है कि मैं कैसे कुछ बुनियादी जी की नेतुरतों में जो कारेकल रहा उससे सबसे बड़ा लाभारती बने देश की बंचीदवर्ग देश की गरीब लोग देश की विकास की सीडी में विकास की इंडेक्स में जो नीचे पाई दे बटम अब दे पीरामिड जो थे वो आज मोधी ग्यारेंटी के करन उपर पिछले ही दस साल की प्रयास से पचीश करोड लोग दारिद्यता की शिमा रेखा से उठके उपर गये हैं उनकी जिंदेगी आसानी की और बढ़ा है आसानी की और बढ़ा है पिछले पचैतर साल की अबधी में इतने बड़े क्वांटम जम्प शाएद किसी कारखन में इस मैं सबसे बड़ा ग्यारिंटी मानता हूं सबसे बड़ा उपलब्धी मानता हूं थोड़ा बहुत संतोस भी है कि एक मवलिक पारडिम सिप्ट धांचागत परिवर्तन मोदी जी की कारेकाल में देश की जनता के लिए बंचिद वर्गों के लिए कर लिया गया इसी सारे वा लक्सभा चुनावों में 400 सीटों की गैरेंटी है तो अलक्षे तो हमारा होई है इंडिया की 400 पार करना ही है यही हम सब की लक्षे हमारी पास सारे पूरी जनता की मन बन गई है उस दिशा में सब उस मूट पे जा रहे हैं चाहिए बीजेपी के पास आपकी सरकार के पास इ ठीच के नाम पर चुनाव हर बार क्यों लड़ना पड़ता है यह भारत की मूल चरी तर शिरकष्ट vendor अर्जू single today कोई भी एक घटना प्रभा में कोई एक पात्र रहते हैं कोई चरित्र रहते हैं आज यह जो भारत की मोमेंटम बन रही है इस बारत की क्षण में मैं इसको बड़े जिम्मेवारी के साथ कह रहा हूं दुनिया के अंदर एक इंडिया मोमेंट आई है मोमेंटम पकड़ी है उसकी शुभाविक नेता और इनकी दृष्टी की हगदा देश की प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी है इसलिए कैप्टेन तो कैप्टेन ही होता है ना ग्यारा लोग क्रिकेट में खेलते हैं लेकिन कैप्टेन की जिम्मेवारी अलग रहती है उनकी नाम पर उनकी नेतृतों का सिकृती होती है बहरोचा होती है एक गैरेंटी धरमेंदर प्रधान जी आप ओडिशा में भी दे रहे हैं 15 सीटों की गैरेंटी तो यह गैरेंटी इस वजह से है क्या क्योंकि धरमेंदर प्रधान खुद इस बार लोग सभा चुनाव लड़ने जा रहे हैं उडिशा से पिछले बार भी हम लोग 8 सीट जीत चुके हैं और 8 से उससे उपर जाना ही है मैं सदेव कहां हूँ पिछले 10 साल में मोधी जी की अप्रूवल रेटिंग उडिशा की भोटर्स में हमारी पक्षय बिपक्षय कोई भी लोग आसेस्मेंट करें परधान मंत्री की मिनिमम पच्चतर से 90 प्रतिस्चत तक लोगों की पसंद उडिशा की सदेव परधान मंत् इस बार इसकी सीटों में पिछले बार हम लोगों ने एकदम अल्प मतों में तीन सीट को आ रहे थे पिछले बार वी हमने 50% की ज्यादा सीट जीतने मारे थे हम लोग 40-45% तक जीते सीटों में से जी इस बार हम लोग एक बहुत बड़ी जंप करेंगे इसमें तो यह दिव मेरे साथ भी जुड़ेगा मैं आपको लगातार देख रहा हूँ ओडिशा में आप अच्छा खासा समय व्यतीत कर रहे हैं आज इस मंज से क्या एलान करना जाएंगे कि धर्मेंद पुर्धान ओडिशा की किस सीट से चुनाव लड़ने जा रहे हैं इस बारे मेरे पार्टी क कि दाइट तो है मैं कोन होता हूँ में तो कारे करता हूँ पार्टी जो तह करेगी मोही करने वाला हूँ अच्छा गैरेंटी कर दिक्र हो रहा है तो एक गैरेंटी राहूल गांधी भी दे रहे हैं जब किसान आंदोलन शुरू हुआ किसान लगातार जब सड़कों पर लेता ही नहीं है इसलिए मैं भी उन मिस्वे में बहुत र्याक्त नहीं करना चाहता हूँ बोलने के लिए कोई भी बोड़वला बात कह सकता है लेकिन उनकी पार्टी बाले जब उनको सीरियसली लेते नहीं है अभी जनता कैसे सीरियस लेगी पिछले दो चुनाओं में जन पांच साल में प्रधान मंत्रिक किशान सन्मा निधी में हमने पिछले पांच साल में जितने बैंक हते में 6,000 रुपिया पर किशान हमने उपलब्द कराया आजादी की उपरांद किशानों को ये कोई MSB नहीं है ये सिधा-सिधा क्यास बेनिफिट किशानों की है मैं कभी उडिसा की एक उडिसा धान उत्पादन करने वाला राज्य है जी जी मैं चार से चोदा की एक स्टाटिस्टिक्स देख रहा था चार से चोदा उडिसा में तीन सो साड़े तीन सो लाख मेट्रिक्टन धान खरीदी की गई है जिसकी मुल्य लगवग 35,000 कोड रुपया होगा पिछले 10 साल में यह 6500,000,000 मेट्रिक्टन खरीदा गया है डबल लगवग डबल उसकी मुल्य एक लाख 8,000 कोड रुपया होगी उडिसा की किसानों को पिछले 10 साल में MSP में धान में ही केवल एक लाख 8,000 कोड रुपया की लाब दिया गया उडिसा में और इंडिया चित्रत अलग बात होगी और बड़ा होगी इसलिए पिछले आज किसान क्रेडिट कार्ट ना केवल किसानों को मिलता है गेहूं धान उत्पादन करने वाले किसानों को मिलता है दलन उत्पादन करन आज माइक्रो प्रायोरिटी की लोन मुद्रा हो सो निदी हो या किर्शी रून हो ये रेकॉर्ड एमाउंट की लोन जिसकी ब्याज बहुती नगन्या है आज गाउं में सहरों की गरीबों में दिया जा रहा है इसलिए कुछ भी कोई बात कहे पिछले दस साल की इस प्रकार की अनेक ग्यारिंटी को लोगों ने लाब लिया है अनुभब किया है इसलिए एक नई रिष्टा बनी है प्रधान मंत्री जी की साथ देश की लोगों की बाकी जो लोग उनको जो सह नहीं पाते हैं जो टॉल इंटोलरेंट है यह लोग इस प्रकार की बेभुनियादी बात क् उनके हाथ में तो पीडी दरपीडी सासन रहा उनकी खांदान में कई बार प्रधान मंत्री तो रहा रिमोट में भी रहा उन्होंने क्यों नहीं क्या हूं समय में उससे काम को जो रहते हुए काम नहीं कि अभी नहीं रहते हुए उसको शिरिफ दिखावे के लिए बोलने मे कोई इंपक्ट नहीं आता है लेकिन राहूल गांदी एक और गारेंटी दे रहे हैं आरक्षन की वो कहते हैं कि अगर उनकी सरकार आई सत्ता में तो यह जो पचास फीजदी आरक्षन की सीमा है इसे उखाल कर फेग देंगे राहूल गांदी जी मूल तक उनकी कुछ फंडेमेंटल्स में प्रॉब्लम है देश की मूल उन्होंने जब सट्ता में रहे उस समय में क्या किये जिन राज्यों में अभी-अभी हो सत्ता में थे अभी-अभी करनाटक में उजीते हैं वो कहें पहले करनाटक में क्या करना कुछ यह कॉंगरेस की बुनियाद में रही है वो इसी आरक्षण की बारे में बहुत बोलते हैं उनी की सरकार पंडीर जवालाल नेहुरु जी की एक चिठी को आरक्षण की संबन में अभी अभी मानने प्रधान मंत्री जी ने संसद में कोड किया था कैसे जवालाल जी आरक्षण की बुनियादी ब्यवस्ता की विरोधी है जो सम्मीदान में सुरक्षा मिली है आरक्षण उसको जवालाल नेहुरु जी ने आज ये प्रधान मंत्री मुक्षय मंत्री उनको पत्र लिखते हुए उसको विरोध किये थे नापसंद किये थे राउल जी की जो पुझ्य पिताजी रहे स्वरिगे राजीव गंदी जी जब बीपी सिंग जी की कारेकाल में मंडल आयोग कि सिपारिस को लागू किया गया उस समय में राजीव गंदी जी ने लोकसवा में क्या भासन दिया था ये पुब्लिक डोकुमेंट है पुब्लिक डोमेन में है ये दोनों दस्ताबीश को पहले राहूल गंदी ठीक से पढ़ ले पढ़ने के बाद कुछ बोलते तो उनकी इतिक्ता बनती कोई उनके साथ आज जो सलाकार है कुछ सलाकार अर्वीन केजरिवाल जिसे निरासा होके उनके बाद चले गए गलत थलत लिखा के पढ़ा देते हैं उसी को बोलते हैं तो जग हैसाई हो रहा है लोग उनको बहुत सिरियसली लेते नहीं आप थोड़ा क्या गैरेंटी दे रही है तो तभी तो मुकाबला जो है वो जनता को समझ में आएगा इसी से जुड़ा हुआ एक मुद्दा है जातिकत जनगर्ना का एक और गैरेंटी उनकी तरफ से आई जातिकत जनगर्ना को लेकर कि हम आएंगे तो जातिकत जनगर्ना कराएंगे बिह बिहार में बिहार का नाम आपने लिया एक बिहार में कहावत है काट की हंडी को बार बार आप चड़ाने चकते हुए एक बार चड़ाओगे यह राहूल गांधी की कंपनी जो मूलत देश की गरीब बिरोदिये इनको कौन मना किया था करपुरी ठाकुर जी को सन्मानित करने म उनकी तो सरकार उन्होंने तोड़ दिया था जिन्होंने पिछ्णों की बारे में आरेक्षियन की विहार में विवस्ता सुरू की है सरकार किसकी थी साट की दसन में करपूरी ठाकवर जी की नेतुर्त में सरकार थी उसमें जनसंग हिस्चेदारी रखा थे सतातर में जनसंग की हिस्चे से लोग कला कलासपती जी की नेतुर्त में वहां सरकार की हिशा थे बाद में भारतिय जनता पार्टी की सरकारों की अंदर एंडिये की बिहार की गटवंदन की सरकार के अंदर अतीप पिछणों की आनेक से रुवान लीश्ट बना पीछड़ों की कलपना एक संभीधानिक निति सरकारी वेवस्ता में डाला किया हमने सब किया है अनेक राज्यों में किया है उबिची नेतुर तो खड़ा किया है आज तो जाती बहरत में परदान मुंतर जी की हिसाब चार है गरीबी एक जाती है सब को मिलके लड़ना चाहिए गरीबी की खिलाप और गरीबों को बाहर लाने के लिए आज एक जाती है महिला ये आज भारत में महिला नेतरुत्व की विकास उमें लेट डेवलेमेंट की कलपना मोदी जी की समय में हो रही है आज युवाओं की आकांच्या पुरा करने के लिए आज अनेकों कारेकरम क्या जा रहा है मोदी जी ने कहा ये कचोथा जाती है पांचवा जाती है हमारी अरनदाता अरनदाता की महनत से ही आज भारत की अर्थवेवस्ता की मजबूती आई है ग्रामिन अर्थनित्ती में एक गती आई है यह आज 21 शदी की इसी दसक में यही चार जाती है उसी पर फोकस करना चाहिए आपने इन चार जातियों को जिक्र किया राहुल गांधी तो यह कह रहे हैं कि प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी OBC की जाती से नहीं आते OBC जाती से नहीं आते क्योंकि उनका जन्म OBC जात में नहीं हुआ साल 2000 में उनकी जाती को OBC में शामिल किया गया तो वो क्या समझेंगे OBC का दर्द ओभी रावर गांधी जा की पढ़ाई ठीक नहीं है तो पढ़ाई करके पहले है क्या क्या बोल लेते हैं कोई जानकारी नहीं है कुछ भी बोल देते हैं जो कुछ काहाकत में लिखके दे देता है उसी को बोल देते हैं एक हमारी कहावत है हमारी दियाति कहावत है का साइज जादा है बस्तानी बढ़ा है गाओं में हमारी तरफ जो स्कूल बैक को बस्तानी कहते हैं पढ़ाई कम बस्तानी बढ़ा है राहूल गंदीजी का इसलिए उनको बहुत कुछ द्यान में नहीं रहता है क्या कह रहे हैं अच्छा यह बताइए कि आर्टिकल 370 हट गय यू सी सी के प्रारूप भी सामने आने लगे उत्तरा घंड में यू सी सी बिल भी पास हो गया अब लोग पूछ रहे हैं कि भारतिया जनता पार्टी आकर अब किस अजेंडे पर काम करेगी कौन सा वादा आने वाले वक्त में आपके घोशना पत्र में होगा ठीकिए भारत विवस्ता की हर एक घर में आदूनिक और वुनियादी व्यवस्ता नहीं पहुंच जाता है हमारी जिमेवारी खर्तम नहीं होती है लोगों की रोजी रोटी घर कपड़े सन्मान की जिंदेगी जिन्द ही एक कल्येन कारी वेवस्ता की जिमेवारी होती है भारतिया जनता PlayStation उस विवस्ता के लिए प्रतिबद्ध है चौधा में प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि मेरे सरकार देश की महिला युबा गरीब बंचीत जलीत आदिवासी पिछड़ों के लिए समर्पीत रहेगा उनकी एंपाउर्मेंट के लिए समर्पीत रहेगा आज तो तीन करोड लख डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्टर दुनिया में पचास है उनमें से भारत में उनीस हो चुका है इसकी संचावर कैसे बढ़ेगा आदार हो आभा हो आपार हो लोगों की जिन्देगी को टेक्नोजी के साथ जोड़के कैसे आसान बनाया जाए जाए लोगों की सशक का सिर्थम यगया है एक जब तक हजाँ सचालीस में भारत को बिकसित बनाना ये भारत्येयटा पाठी की आजंडा है ये देश्की आजंडा है लोगों की एक्योंगों के क Town करना सोच्यल एमपावर्मेंट करना सामाजीच नियाइक प्रतिश्टचा करना यह हमारी आजेंडा है क्योंकि हम बड़े आजेंडास की बात कर रहे हैं कि सरकार का आने वाले वक्त में आजेंडा क्या होगा एक वन नेशन वन इलेक्शन का मुद्दा जो है इस पर काफी काम भी हो रहा है होता हुआ हम देख रहे हैं एक समिती बन चुकी है वन नेशन वन इलेक्शन का जहां तक सवाल है समिधान के जो जानकार हैं वो ही कहते हैं कि भाई इसके लिए तीन चौथाई बहुमत की जरूरत है और अभी अगर मौझूदा स्ट्रेंट की बात कर लें तो पांस सो उन्तालिस उसके हिसाब से तीन चौथाई यानि चार सो चार होता है दूसरी तरफ आप बार-बार इस बात पर जोर दे रहे हैं कि इस बार चार सो सीटों की गैरंटी है चार सो सीटे आनी है तो क्या यह वन नेशन वन इलेक्शन की तरफ देश बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा अगर आपकी सरकाराई तो निश्यत रूप में बढ़ेगा बढ़नी भी चाहिए बढ़ेगा चुनाओ अगर अलग-अलग समय में देश में होता है आदे समय तो विकास की काम सब बाधक हो जाता है आचार सहिंता की नाम पर विकास की काम ठप हो जाती है देश इसको इंदजार नहीं करनी चाहिए देश की नागरिकों को देश की नई पिढ़ी को विकास की रप्तार और तेजी से मिलनी चाहिए उसको गती और मिलनी चाहिए इसलिए जो जो प्रसासनिक सुधार के आवशक्ता है सुरू में तो एक देश में एकी चुनाओ की परंपरा था पचास की दसकों में जब पहला चुना हुआ तो तो युनिफर्म चुना होता था लोग सुभर विधान चबा की दिरे दिरे बहुमत की अभाब के कारण मिली-जूली सरकारों की कारण दल-बदल के कारण इसमें इस्ट्रप्शन आई अभी एक समया आया है देश की लोग कहते थे कि one nation one tax हो जी नहीं सकता है वान nation one आईडिन्टिटी नंबर नहीं हो सकता ज्याधार हो गया है जी एश्टी लग गई है यह सारे को दिखते हुए धीरे-धीरे सारा वेवस्ता में कुछ लोग कहते थे बजेट मार्च में होनी चाहिए मार्च फेबुरारी के अंते में होती थी अभी फेबुरारी की प्रारम में हो गई है वेवस्ता बनाने से ही बदलता है बदलते हुई वेवस्था को सिर्फ शियुकार करने से उसको दृष्टी नहीं कहा जाता है परदान मंतिर नरेंद्र मोदी जी देश के लिए सोचते हैं हमारी सरकार की सोभा में देश पहला है तो वन नेशन वन एलेक्शन हो या फिर और बड़े मुद्दे यानि समिन्धान में बदलाव स से जुड़े बड़े मुद्दे उसके लिए 400 से जादा सीटों की जरूरत है यह आप मानते हैं लोगों को ध्यान में रखके सोचने का है समाज की निचले तपके को पहले रखके सोचने का है नहीं ऐसार्न यह कहता नहां अलिकार जुन खरगे ही कहते कि भाई ये अगर कुछ कहने के लिए बाकी खड़गे साब ये भी तो कहते हैं अब की बार 400 पार कि नारा तो उन्हों नहीं शुरू किया है उनकी बात को बहुत क्या कहेंगे हम बड़े निता है अच्छा भारत के शिक्षा मंत्रियें आप तो इंडिया के फ्यूचर के लिए नए भारत की गै हैं गया देखिए कि साड़े तीन दसक के बाद 2020 में राष्ट्रिय शिक्षा निती प्रधान मंत्री मोदी जी ने देश की सामने रखा हम दो तिन छोटे-छोटे फीचर्स में कहूंगा कम समय में शिक्षा निती की बारे में जी शिक्षा निती एक दार्शनिक तत्य है एक फिलोशोफिकल डॉकुमेंट है भारत को 21 शदी में एक वैश्वाइक जिम्मेवारी लेने के लिए तियार करने में अपने नई पिढ़ी की कंदे पे उसको भरोसा के साथ रखने के लिए राष्ट्रिय शिक्षा निती की कलपना की गई है जी बारतिय भासा स्तानिय भासा की माध्यम से शिक्ष्या वेवस्ता गहरा रूटेड हो जड़ से जुड़ा हुआ हो और फ्यूचरिस्टी को भविश्यों को पकड़ने के लिए शिक्ष्या काम पे आए ज्यान भी मिले दक्षता भी मिले प्रधानमंत्र इसलिए कहते हैं डिगिरी महत्वपुन है लेकिन कॉंपिटेंशी उसे महत्वपुन है इसलिए क्या ओपन बुक सिस्टम जो है वो लागू करने के लिए नेक्स्ट वार्शिक परिक्षाएं जो होंगी जो बोर्ट के एक्जाम सोगे उसमें आप लोग सोच रहे हैं एक सी चोटी सी रिफॉर्म को शिक्षा निती की नामेटिक्स परढ़ई होते थि सइनस पढ़ाई होती थि एन्विर्मेंटल साइंस पढ़ाई होते ती स्षेल सांइस पढ़ाई होती यह पांच यह कंपलमशरी विभिश्य होते थे छटी से 12 तक अभी रास्ट यह सिक्षा निथि में उसमें हमने तीन और विश्य को के आठ भी शेक की अभी कंपल्सरी पढ़ाई होगी चात्र अपना रूची में पढ़ेगा स्पोर्ट्स यानि एकी प्रकार की स्पोर्ट्स में होगा जिस स्पोर्ट्स में उसकी रूची है खेलने कुदने में उसको ही पढ़ाई की हिसा उसको मनाई जाएगा उसको सब्जे लेने के लिए चकर में नहीं रहेगा देने की परंपरा पर जाएगा और सभी व्यक्ति में कुछ ना कुछ इनोवेशन है क्रियेटिवीटी है इसलिए ओपन बुक एक्जाम के बारे में उपन बुक फिर आप की परणाली में मात्रुवासा में शिक्षा दिया जाएगा ये एक रिफॉर्म है जिस्किलिंग क्यरवाय जाएगा पढ़ाई के साथ-साथ ये structural reform है sports को पढ़ाई का हिसा मनाय जाएगा अभी क्या धर्णाब था कुछ नहीं होता तो खेल कुद करता है ऐसा नहीं है खेलने को भी पढ़ाई का हिसा मन के उसको degree दिया जाएगा certificate दिया जाएगा इस प्रकार की structural reform नाश्टिया शिक्षानिती में हो रही है तो इंडिया के future के लिए ये नए भारत की guarantee होगी जिसका आपने जिक्र किया धर्मिंद जी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बातचीत में जुडने के लिए और इतनी एहम जानकारिया हमें देने के लिए और सरकार की नीतियों के बारे में भी जो आपने आगे का एक plan आज दिया है बताया है मुझे लगता है कि बहुत लोग देश में आपको इस वक्त सुन रहे होंगे और उनको ये जानकारी होगी कि आगे इसे लेकर सरकार की सोच किया है नैशनल एडूकेशन पॉलिसी को लेकर बहुत बहुत शुक्रिया शुक्रिया धर्मेंजी शुक्रिया समीर और मैं अनुरोद करूँगा धर्मेंजी आप क्रिपया मंच पर रहें और मैं अनुरोद करूँगा कि पुना वाला फिनकॉप के अबे भुद्धा और टीविन डिजिटल एचासम के ग्रूप एडिटर पानिनी आनंद मंच पराएं और धर्मेंद प्रदान जी को शॉल देकर सम्मानित करें बिल्कुल और किसी भी देश की तरक्की स्कूलों और कॉलेज में बनती है जहां करोडों नए सपने शक लेते निधी और यही सपने आगे चलकर देश को नई दिशा देते हैं शिक्षा संस्थानों और उन तक पहुचने के लिए सडकों का रिष्टा बेहत गहरा है जब यह दोनों बनते हैं तो देश को कई माइनों में देश आगे बढ़ता है देश को कई माइनों में आगे ले जाते हैं और उनकी सरकार क्या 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 कदम उठा रहे हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। भारत की राजनीती मल्टी डाइमेंशनल है गौरब। इसमें कई विचार और बहुत सी आवाजें हैं। लेकिन एक आवाज ऐसी है जो कईयों पर भारी पड़ती है। टीवी नाइन भारत वर्ष सत्ता समेलन के मंच पर अब वो हस्ती आ रही है जिसका सिर्फ यहां मौजूद मेहमानी नहीं। टीवी नाइन भारत वर्ष के करोडों दर्शक सुभा से इंतिजार कर रहे हैं। एक ऐसे राजनेता जिनके पास हर सवाल का जवाब है जो सत्ता पक्ष को सडक से संसत तक अपने ही अंदाज में ललकारते हैं। कौन है वो? कोई अंदाजा लगाएगा? चलिए इस स्क्रीन पर उनका एक छोटा सा परिचे देख लेते हैं। कौलेज के दिनों में क्रिकेट के तेज गेन बाज रहे असदुद्धी नोवैसी राजनीती के पिच पर भी बयानों के बाउंसर के लिए मशूर हैं। और जोरदार तालियों से स्वागत करिए देश के लोकसभा सांसद बेजोर वक्ता AIMIM के चीफ असदुद्धी ओवैसी का जिनसे सवाल जवाब के लिए मैं मंच पर बुलाना चाहूंगा मेरे सायोगी कार्तिके शर्मा को तालिया रुकनी नहीं चाहिए एक पर जोरदार तालियों से स्वागत हो AIMIM चीफ और सांसद असदुदिन ओवैसी जी का कैसे हैं आप? आपने देखा प्रोग्राम का नाम All India भाईजान? पसंद आए आपको? आप लोग बदनाम करने पर तुलेवें तो कुछ नहीं कर सकता है कि मैंने तो बड़े प्यार से भाईजान बुला है हमिन भाईजान बनागे बाखी सब क्या नहीं मालोग चलि, बुझे तो लगता था भाईजान प्यार से बुला जाता है वैसी जाब एक चीज़ बताईए आपने 2008 से अब तक ग्यारह राजयों में अपनी पार्टी पहु करेंशन का प्लान होता है तो हमारी पार्टी की भी हम कोशिश कर रहे हैं कि और इसे भारत की लोगतंतर मजबूत होगा डेमोकरिसी मजबूत होगी तो वही उसमें काम कर रहे हैं और इमानदारी की बात तो यह है कि हमारे बुजरगों की महनत का फाइदा में उठा रहा हूं उनोंने इतनी पार्टी को मजबूत किया उस वकांदरा परदेश में कि मैं अब उसको आगे लेकर जा सकता हूँ तो करेड़ उनको जाता है पर कुछ लोगों को दर्द भी है इस बात का कि आप मजबूत हो रहे हैं तो सबको मेहनत करना है, काम करना है, आवाम का दिल जीतना है आपकी फैन फॉल्विंग तो बहुत है, चाहिए यहां हो, हैदरावाद में हो, कश्मी में हो, दिल्ली में हो इसका सिक्रिट क्या है? सब इसमें, देखें, यह बात सच नहीं है, क्योंकि अगर इतना फॉल्लिंग होती तो मैं कई चुनाओ जीत जाता तो लोग सुनते हैं, मगर अभी बहुत मेहनत करना है, बहुत कामियाबी हासिल करना है, बहुत से मन्जिलों को पाना है तो अभी लड़ाई जारी रहेगी, जुदे दोहेच चलती रहेगी, तो इस पर मैं खुश नहीं हो सकता हूँ वगर बहुत आगे जाना है, खुशिश करते रहेंगे कुछ लोग कहते हैं कि YC साब की डबल पावर है, अगर जित्वान आ सकें तो हरवा जरूर देंगे नहीं, ऐसा नहीं है, देखें, कांशीराम साब ने अच्छा कहा था कि एलेक्शन आप लड़िये, पहले हारिये, हरवा ये, फिर जीतिये तो इलेक्शन لड़ना है, तो जब तक आप इलेक्शन नहीं रड़ेंगे, तो आप अपनी ताखत कैसे दिखाएंगे, आप अपनी पाटी की старength कैसे dlिखाएंगे, तो इसलिए हम उलेक्शन लड़ते हैं और बहुत से बार कामियाभी नहीं मिलती मगर हम लड़ते हैं एलेक्शन ताके हमारी सफर को हम जाई रख सकें और आज नहीं तो कल मिलेंगे कामियाभी एक चीज़ बताई कि अखिलेश बनता और कॉंग्रेस के कही निता आपको सोशल मीडिया स्टार बोलते हैं हैदराबाद में रॉक स्टार ये लोग कहते हैं आप सोशल मीडिया स्टार सही बात है नहीं चलिए कुछ तो मार्दो लिये हैं इनका बड़ापन है कि मुझे कुछ मान लिये लोग कि मैं कुछ हूँ अचा ये पूरा किसान अंदोलन चला हो ऐसी सब आप नजर नहीं आए किसान अंदोलन में तो ये तो ए-Political अंदोलन है और हम सब लोग उसकी ताइद कर रहे हैं सपोर्ट कर रहें उनको तो उसमें जाकर खामखा हम लोग माहौल कुक्reso कराब करें वो लोग कर रहे हैं, हाँ, उनके डिमांड जो है, वो जिस्टिफाइबल डिमांड से हैं, और सरकार को उसको मानना चाहिए, खुबूल करना चाहिए, और यह हम बोले हैं, और फिर से बोल रहे हैं. वैसे सब आपको एक मैं मसले पर लाता हूँ, मैं आपकी पूरी स्पीच सुनी संसद में, आपने लंबा भाशन दिया था, आप काफी नाराज थे, गुसे में भी थे जब आपने भाशन दिया, आपको इतना गुसा क्यों आ रहा था साधन में, नहीं कहां गुसा था उप उस उसमें उस्सा कहा नजर आएगा, आपने बानवे की बात को प्राण पतिष्ठा से जोड़ दिया, राम बंदर वाले, बिल्कुल ये फैक्ट है, देखे, बाविस जन्वरी की बुनियाद तो नाइंटीन फॉर्टीनाइन में दाली गई थी, जब जीवी पंत ने मस्जिद के अंदर मूर्तिया रखने की जाज़त दी, बाविस जन्वरी की बुनियाद तो 6 डिसमबर को दाली गई, तो ये बिल्कुल सच है, और अगर 6 डिसमबर नहीं होता, बाविस तेविस डिसमबर की रात में, 49 में मस्जिद में मूर्तिया नहीं रखी जाती, तो 22 जन्वरी म असलिए तो हमने डिसगरी किया था सुप्रीम कोट के जज्जमेंट को, कि सुप्रीम कोट ने ये कहा कि हम आस्था की बुनियाद पर ये फैसला दे रहे हैं, और वही सबसे बड़ा आज प्राबलम बन चुका है, और कल भी बनेगा, क्यों? क्योंकि अगर आप आस्था को फैक्टर मनाएंगे, तो फिर एविडेंस का क्या होगा? अगर कोट आस्था के फैसले करेगा, तो फिर आपकी आस्था मेरी आस्था से बढ़के कैसे होगी? बताइए आप, वो तो खलत है वो, इसलिए हम यकिनन सुप्रीम कोट, अपेक्स कोट है, आखरी कोट है, और जि इस बात का मुझे खच्छा था, डर था, कि ऐसे कई इशूज ओपन हो जाएंगे, अब इशूज ओपन हो गए. आपका अबजेक्शन किस चीज़ पर है, ओवाईसी साब, आपको अबजेक्शन राम मंदिर पर है, या उससे जुड़ी आस्था से है? ने, मेरा और को वादा किया था? कि हम मसजिद को हाथ नहीं लगाएंगे. और मसजिद को उन्हों ने शहीद कर दिया, रेमॉलिश कर दिया. और तर्फे तमाशा यह है कि किसी एक का भी कन्विक्शन नहीं हुआ उसमें किसी एक का भी कन्विक्शन नहीं हुआ अगर जी बी पंथ उस वक्त उन मूर्तियों को हटा देते और बोल देंगे नहीं यह गलत हुआ है 145 CRPC इस्तेमाल कर लेते तो यह इशू नहीं बनता आप बगएर मुस्लिम पश्कस्व ने 86 में ताले खुल दी आप तो यह तो एक नाइनसाफी की एक पूरी लिस्ट है तो यही हम बता रहे हैं क्यों किसी मंदिर के उपर हमारे को गुस्ता होगा यह मुल्क जिसा भी आपने कहा है यह मुल्क की खुबसूरती इसके डैवरसिटी है इसका प्लॉरलिजम है इस देश का कोई मजभ कभी था नहीं ना कभी रहेगा यह देश तो उन लोगों भी मानता है जो किसी भगवान या ल्ला को नहीं मानते तो इस देश को अगर आप एक समुदाय रिलिजन से जोड़ देंगे तो यह समीधान के खिलाफ है लेकिन असादुदीन जी अगर आप एक बात कह रहे हैं कि एक धरम दूसे धरम से बड़ा नहीं होता लेकिन आप सांसद हैं आपने संसद में जब भाशन दिया तो आपने कहा आप राम के सम्मान करते हैं और दूसरी तरफ आपने बाबरी मस्जद जिन्दाबाद बोला हाँ बुरी बात क्या है उसमें मैंने कहा कि मैं नातुराम के खिलाफ हैं नातुराम के सबको होना जए नातुराम के खिलाफ और बाबरी मस्जद जिन्दाबाद बोलना गलत बात क्या है बाबरी मस्जद को तो मंदिर तोड़कर नहीं बनाया गया सुप्रेम कोट ने कहा बिल्कुल सुप्रेम कोट ने कहा कि वहाँ पर मंदिर तोड़कर नहीं बनाया गया तो ये आर्गुमेंट जो BJP जूट पहला रही थी कि मंदिर तोड़कर मस्जिद बनाया गया तो सुप्रेम कोट नकार दिया अच्छा आप बताईए BJP को राम मंदिर कब याद आया ने बता रहूं आपको पालनपूर का रिजलूशन 1989 में पास किया उससे पहले तो नहीं हुआ RSS बनी 1925-25 में जब उन्होंने बात नहीं की विश्वा हिंदू परिशद बना 1960 में वो नहीं बात किये महात्मा गांदी से लेकर सरदार पठेल से लेकर केम मुंशी से लेकर बाल गंगादर ठिलक से लेकर मालविया साहब से लेकर किसी नहीं बात नहीं की वहाँ पर आप 89 में पालनपूर रिजलूशन पास करके आपने कहा कि मंदिर को तोड़कर मस्जिद बनाई गई वो तो डिस्प्रूव हो गया लेकर राम मंदिर का अंदुलन तो बीजेपी से पुराना है वो तो सब को पता है पेमल जी किताब भी पढ़ लीजे काँ दाइसो साल पुराना है अठारा सो लीगल फाइट चल रहा था अठारा सो एटीन सवेंटीफ़ एटी में मस्जिद के साम में चबूत्रा था मस्जिद पे जगड़ा नहीं था वो चबूत्रे पे जगड़ा था वही तुम बता रहें आपको लेकिन वो आस्ता की भी तो बात है वाईसे साब चबूत्रा बाहर है भाई मस्जिद में अंदर तो नहीं था आपने चबूतरे को छोड़कर मजजिद के अंदर मूर्तियां रख दी और उसके बाद लॉक डाल दिये अच्छा आपको मालूम कि कलेक्टर सहाब ने ये मूर्तियां रखकर मजजिद को बन किया वो बाद में नायर साब जन्संग के MP बन गए महां से तो ठीके लेकिन आपको नहीं लगता कि अगर इन तीन चीन चीजों पर समन्वाई हो जाता जैसा कि बोला जा रहा था सकी दशक में कि वापस कर दिया जाए काशी मत्रा अयुद्या तो बड़े मसले हल हो जाएंगे नहीं आप सब चीज ले लीजिए ना वो दो क्यों लेते आप सब ले लीजिए कुछ बाखी मत रखी आप कोई रूल ओफ लॉव रहेगा नहीं रहेगा बताईए आप अब आप कहेंगे के भाई वो आस्था की बुनियाद पर हम दे दिये यहां पर क्या वो भी आस्था बोल देंगे आप वहां पर भी आस्था बोल देंगे तो फिर समीधान किस लिए पर कोट किस लिए एविडेंस किस लिए सब ले दीजिए फिर आप खतम कर दीजिए दो पर क्यों रुकते आप सब ले लीजिए अच्छा चलिए आपने संसद में मौलाना आमेर ली और बाबा रामचरन दास की बात की थे, आपने कहानी सुनाई थी, मैं चाहूंगा कि यहां जा हमारे गैस्ट बैठे हैं, आप वो कहानी है एक बार सुनाइए. मौला लामीर अली और बाभा राम चरंदास नेया नगरी के बाभा थे अन दोनों ने मिलकर अंग्रेजों के खलाफ लड़ी लड़ी इन दोनों ने मिलकर एक मौलाना है एक हनुमानगड़ी के पुजारी है इन दोनों ने मिलकर ये खुबसूरती है इस देश की और फिर उसमें मैंने अपने स्वीच में उनका भी जिकर किया था के अच्चन खान और शम्बू प्रसाद एक को के लिए और अंग्रेजों ने जो नफरत के बीच मुसल्मानों में और मेजॉरिटी कम्यूनिटी में जब तो जब लड़े अंग्रेज़ों ने लड़ाई तो मुसल्मान और हंदू सब मिलक सिखों ने मिलकर लड़ी थी तब ही तो मुलकु अजादी मिली लेकिन इस कहानी का एक दूसरा पहलू भी है, अमरितलाल नागर की जो किताब है, उसमें उसका जिक्र है, और उस किताब यानि गदर की फूल में लिखा है, कि ये दोनों चाहते थे, और उन्होंने, मौलाना साब ने कोशिश भी की थी, कि ये जो विवादे धाचा है, ये हि विवादे दे दिया जाएगि? अब ये, आब ये, अब दिखे़, वाट साप उनिवस्टी में बहुत से कहाने लिखे जाती है, हिस्τοौरियन जो होते हैं अमरितलाल नागर की किताब है, भॉट साप उनिवस्टी में फिस्टौरिय क किताब हैं, मैं डिसयृ करता हो, अब खीक है उनको अम्होंपन होगा चले, मानलिया आपकी बातों सच horsepower. मगर वह मुहबत के मजारा तो कर दीजिए है एक ही पेड़ के ओपर दोनों की लाश्चों को लटका दिया गया था. वो मुखबत के मजाहरे तो करी है ना वो मौखा तो दीजिए तो अगर मौलाना साब आज होते तो वे मानते की जो ग्यान वापी है उमत्वराय दे दी जाए क्योंकि तब भी कोशिश कर रहे थे अब आप देखे ग्यान वापी के आप बात कर रहे है यहां पर अधर साइड यह कहिती है कि हमारा पोजेशन हमसे चीन लिया गया 93 में राइट और हमारे पास 1530 के काख़ाथ है बाबरी मस्जिदे मेरे पास मैं 500 साल से नमास पढ़ रहा हूँ मेरा भी पोजेशन आपने चीन लिया मुझसे यहां पर आपको इजाज़त मिल जाती है और मुझे वहां पर नहीं मिलती अब आपको मालूम के मतूरा की आप बात कर रहे है जो एग्रिमेंट 1960 में मुसल्मान और हिंदू पक्ष्माव उस पर सिग्नेटरी कौन था हिंदू तरफ से मालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूमालूम नहीं चल सकता ना कल अगर मैं पाउर में आ जाओंगा गल्ती से मैं गल्ती से पाउर में आ गया अभी भी पाउफुल है अगर गल्ती से मैं प्राइम मिनिस्टर बन गया और मेरे पास भी 300 MP आ गए गल्ती से मैं खाब में भी नहीं सोचता हूं अगर कह रहा हूं मैं कहूंगा मेरी आस्ता क्या करेंगे आप यही तो हम कह रहें ना कि देखे आस्ता पे नहीं चल सकेगा यह तो hypothetical सवाल यह तो अदालत नहीं किया है अरे अदालत अदालत के पास रही लोग तो गए आप जब 91 का Places of Worship Act बना दिये फिर आप यह क्यों कर रहें जब आपने कह दिया कि 15 आगस 1947 को बाबरी मस्जिद को छोड़कर जो भी religious place होगा उसके character में nature में तबदीली नहीं आएगी तो पिर यह सब क्यों हो रहा है पिर आप यह कह रहे हैं कि मुस्लिम पक्ष को ठीक से सुना नहीं जा रहा है जी आप कह रहे हैं कि मुस्लिम पक्ष को ठीक से सुना नहीं जा रहा है नहीं मैं यह कह रहा हूं कि अब खानून बना दिये तो खानून को फालो करिए जब सुप्रीम कोट ने बाबरी मस्जिद राम मंदर डिस्प्यूट में कहे दिया कि प्लेसिस और वर्शिप टैक्ट 91 बेसिक स्ट्रक्चर से उसका तालुख है और नॉन डिट्रोगेशन का वड़ इस्टेमाल किया तो उसको फॉलो करिये ना है अनबापी पर तो अदाल्यप ना कहना है तो फॉलो कि घ्र को चोड़ कर्चर सब डिस्टरप नहीं कहें तो क्या मतलब हिसका अदालत की बात देखिए एदालत के वैसले को मानते हैं और डिसस्ग्री भी करते हैं वही तो खुबसूरती है जमूरियत की जुरूरी है ना मैं किसी की तोहीन नहीं कर रहा हूँ मैं कह रहा हूँ कि रेस्पेक्फुली मैं इस जज्जमेंट को नहीं मानता हूँ इसमें कोई गलत बात नहीं है एक चीज़ बताईए ये आप आपको लग रहा है कि मुस्लिम पक्ष को या तो सलह ठीक से नहीं मिल रही या अदालते उनकी बात नहीं सुन रही आप इतने बड़े बैरिस्टर लॉयर हैं आप उनको क्यों नहीं सलह देते हैं अरे भाई मुझसे बहतरीन वकील वहां पर आरग्यू कर रहे हैं अगर अगर प्लेस्ज और वर्शिप आग नाटी वं को सुप्रियम कोर्ट कोट नहीं मानेंगे तो पिर खानून का ऐपर पर पार्लेमेंट तो खानून बनाएगा ना कोट तो नहीं बनाएगा जब पार्लिमेंट ने खानून बना दिया और सुप्रियम कोट ने राम मंदिर बाबरी मुद्ध केस में कहे दिया कि प्लेसिज और वर्शिप्ट आक का तालुग भारत के बेसिक स्ट्रक्चर से है लव से नॉन डिट्रोगरेशन उनने से इस्टमाल किया तो फिर कोट्स को फॉलो करने चाहिए वाईसिज जी लोग ये भी कहते हैं कि आप मामले को सुलजाते नहीं कईबा भड़का देते हैं जब ग्यानवापी का मामला चल रहा था तो आपने उच्छे दिसंबर टाइप बात कह दी हाँ बिलकुल बिलकुल सही है वो क्यों कि आपकी नजर में च्छे दिसंबर अच्छा दिन था ने ने आपकी नजर में या देश की नजर में च्छे दिसंबर अच्छा दिन था क्या पुराने घावों को खरना अच्छी बात है देखिए, जखम जो दिया गया था, उस जखम को याद रखिए, दुबारा जखम नहीं लगना चाहिए. आप हिस्टरी से सीखते हैं, हिस्टरी को रिपीट नहीं होने देते हैं. पर ऐसा तो कुछ होई ही नहीं उसके बाद. आप बताईए, एक, कोई एक ऐसी मस्जिद है ज सुप्रियम कोड को बोल कर नहीं तोड़ेंगे तोड़ दिये? आपको मालूम यह दिल्ली में 600 साल पुरानी मस्जिद को बगएर लीगल प्रसीडिंग स्वालो करें आपने तोड़ दिया? दिल्ली में… वो सरकारी, वो सरकारी था. आप बात कर रहे हैं, अनकंट्रोल क्रा अनकंट्रोल मॉब वहां पर आप कोन लेकर गए? मैं टीवी नाइन के दफतर पर एक मॉब को लालूँ और आपको तोड़ दूँ और बोलो अनकंट्रोल मॉब था? अरे, यह क्या बात है? अरे, दो अलग चीज़े हो खानून तो रहेगा ना मेरे भाई, इसका मतलब अधालत, अयोध्या में अधालत, बाकी जो मसले हैं मत्रा के वो अधालत, मेरा एक ही बेसिक सवाल है, अगर ये, सुनिए, आप ही की जबान में, अगर ये मॉब 6 डिसंबर को मस्जिद को नहीं तोड़ता, तो कोड का फैसला क्या आता? बताईए मेरे को, यह तो नहीं चलता, मेरे दोस्त, सम्विधान से चलता है, अगर आप आस्था पे चलाएंगे, तो पिर आपकी आस्था मेरे आता बड़ी कैसी होगी, सम्विधान जरूरी है कानून के लिए, पर देश तो हमारा, हमारी देश पे आस्था तो महत्पुन है, नहीं, आस्था, सम्विधान पर भरोसा होना चाहिए, अचा बता है, प्राण परचिष्ठान क्या था, सम्विधान था इस देश की आस्थाती, जहां इस देश के सारे बड़े लोग मौझूद थे, कौन, प्राण परचिष्ठान, आयोध्या में, अरे भाई, मैं कह रहा हूँ कि अगर 49 मे जीबी पंद मूर्तियों को रखने की इजाज़त नहीं देते, और नायर साब अपना इमानदारी से काम करते, तो 22 जनवरी होता, उससे पहले भी कई बार कोशिश होई है, क्या, निहंग भी थे वहाँ, कहां पर, आयोध्या में, कौन थे, कौन थे, आयोध्या का इतिहास, पच्छीस, ठालिस, निहंग, निहंग, लोग, जो निहंग लोग मूर्ति-पूझा करते, क्या रहोए आप, आप कैसी बात करते हैं, निहंगों का एक बहुत महत nächsten होगदान है, निहंगों का बहुत बहुत करते हैं, अ को शहीद करने मरवाने वाले मुसल्मान दारी थे उसमें सिराजु दौला को नुखसान पहुंचाने वाले मीर सादिक कि अजित इए बहुत से आश्तिन के साप है चलिए अश्तिन के साफ अलग से बात की जाएग एक जी बताएएग आपको ये यूनिफॉर्म सिविल कोड़ से क्या पति है ने ब्धाई यूनिफॉर्म सिविल कोड़ में कार्थि के को हिंडू अन्डिवाइड फैमिली में टैक आप, विल का पावर तो नहीं निकालेंगे आप, और विल का पावर बोलते हैं, आपको, भई, मुसल्मानों में, मैं विल के पावर में, I cannot even exceed one-third, आप नहीं चाहते हैं कि रिफॉर्म्स हो, रिफॉर्म, आप क्यों रिफॉर्म करेंगे मुरा, क्यों? आप क्या कर रहे हैं, माने आप से मुराज जो बीजेपी कर रही है, आप हिंदू मैरेज एक्ट, हिंदू सक्सेशन एक्ट, मुझ पर थोप रहे हैं, भई, आपकी मुरालिटी मुझ पर क्यों थोपेंगे आप? मिसाल के तौर पर उत्राकंड की मिसाल ले लीजे आप, आपको मालुम पर उत्राकंड में आपने कह दिया कि प्रोइबिटेड लिस्ट बना दी आपने, वो कैसे होगा बताइए, अच्छा आप उसमें प्रॉपर्टी का डिविजन, डिस्टिबूशन पे एक इलजाम लगाते, नहीं मुसल्मान की बेटी को भाई के बराबर इस्सा नहीं मिलता यह क्यों नहीं बोलते, कि मुसल्मान की बेटी को अपने बाब की जयदाद में भी इस्सा मिलता, अपने हस्बंड की जयदा में भी इस्सा मिलता उसको, अब यह नहीं बताएंगे, यह नहीं बोलेंगे कि ऐसे 20 instances हैं, जहांपर मुसल्मान बेटी को भाई से बढ़के मिलत है यह भी नहीं बोलते हैं अच्छा युनिफॉर्म सिविल कोर्ट की आप बात कर रहे हैं अरे भाई आप उसमें उत्राकंड के लेटस्ट है खतम कर लिए उत्राकंड में आप ट्राइबल को क्यों निकाल दिये तो युनिफॉर्म कहा हुआ सुनिए आर्टिकल 25 के तहद एक तो आप आप निकाल दिये ट्राइबल को राइट इक्वालिटी का वाईलेशन है और फिर आप उसमें कह रहे हैं किने एक्सेप्शन कहें का एक्सेप्शन जरे आप तो पूरा मकसद क्या है कि हिंदू मेजॉरिटी कम्यूनिटी के जो मॉरा लेंगे भाई आप नहीं नहीं दो चीज़े हैं एक है कि यूनिफॉर्म सिवल कोड का अपना अदेश और एक अपना लक्ष है जैसे कि एक ही मैरिजिबल एज हो कई सारी चीजे होती जो बाद में सुलच सकती है कुछ चीजे पहले सो जाएगा सकती है कुछ चीजे पहले स गौर्मेंट का डेटा है बारा बारा लाग चाइल्ड मेरिजिज हुई लास डेटा जिसमें से 84 परसंट तो हिंदू भाई बहनों की हुई खानून से चाइल्ड मेरिज खतम होने वाला नहीं है ये एक सोशल इवल है मगर आप तो खानून बना दिये अच्छा और एक बात इसका मतलब है नहीं बात पूरी खतम करते हैं अब को नहीं रोक रहा हूँ आपने कौन सा पहार कोध कर क्या निकाला चूहा भी निकाला आपने अच्छा और एक बात चाइल्ड मेरिज आक जब होती है वो वाइड बूल होता है वाइड नहीं होती हो तो उसी सी से आपती ह आपको C.A. से भी आपति लिए विल्कुल है क्यों अरे भाई जमूरियत है क्या डिक्टेटर की हुकूमत है यहां पर यह तो डिमोक्रिस्टी है लोग तंत रहे हैं डिफ्रेंस और उपीन होना चाहिए अपकल नरेंदर मोडी बोलेंगे कि कल से को पूरे अपति क्या है अरे C.A. से दिक्कत यह है कि यह मजभ की बुनियाद पर बनाया गया देश के संवीधान में अप मजभ की बुनियाद पर कैसे बनाते हैं अब लोग बोलते है यह OAC क्यों अच्छा भई आसाम में सुप्रीम कोर्ड मॉनिटर्ड नर्सी हुआ अब हमन तो बिसो शर्म एक्सेप कि अच्छा पर कि अच्छा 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 अगर परसी क्यूटेड हिंदू को अगर देश में जगे मिल जाए तो इसमें दिक्कत क्या बस दिखिए कोई इस मैं इस बात का मुखालिफ नहीं हो कि पाकिस्तान से, अफगानिस्तान से, बंगलादेश से, स्री लंका से, बर्मा से, हिंदू भाई बहन, सिक, क्रिस्टियन आ जाएं क्या आप ये कहना चारे हैं कि इस खानून से पहले वो लोग नहीं आते थे इंडिया को और ये खानून क्या कर रहा है कि डिसमबर 2014 के बाद किसी को नहीं देंगे, नहीं आएंगे अप, 14 के बाद अगर हमारे हिंदू भाई पाकिस्तान नहीं देंगे आप, हमारे पास लॉंग टर्म वीजा का प्रोविजन है, लॉंग टर्म वीजा के बाद उनको अब आप करें कि नागरिता, क्या खत्रा है, आपको देखिए, CAA को अकेला नहीं देख सकते, NPR और NRC के साथ जोनना पड़ता उसको, आपको, NRC भी क्या कर रहते हैं, आपने मनीपूर पर इतने इंतर्यूज दिये, आप मुझे मुकमल करने देंगे या अपनी बात करें, NPR, NRC, आप सेंसस नहीं करातें, आप सेंसस नहीं करातें, NRC जब होगा, तो मुझे से कहा जाएगा, कि अपने दादा का बच सटिफिकेट लाओ, आधार कार्ड ये, उस आधार कार्ड को पढ़ा अपने, उसमें लिखावाएं कि इस नोट प्रूफ ऑ सिटिजिशिप, कि मैं बता रहा हूँ आपको, यही तो इसकी हम मुखालिफत कर रहे हैं, आप रिलिजिन का लफ निकाल दीजिए, CAA में, करिए, कौन रोक रहे हैं, कौन रोक रहे हैं इनको, आप रिलिजिन की बुनियात पर खानुन मता बना रहे हैं, अच्छा और एक हैरत की बात, सुप् को यह रिलिजिन की बुनियात पर बनाया गया, गलत है, आप पाकिस्तान, बंगलादेश से, जो हमारे हिंदू, पर्सिकूड़ट भाया रहें, सीक आरें, दीजिए, पहले भी खानुन था, तीसरी बात यहे हैं, कि सी डबले को अकेला मत देखिए, NPR, NRC से जोड़ कर दे माने में, कितने लोगों को बंगलादेश भीजा दिये थे, माने पाकिस्तान उसक बंगलादेश नहीं बनाता, क्यों बनाये थे, इसी वज़े से भीजा दिये थे, यह हिस्ट्री है ना, दूच के जले चाज को भूख भूख कर पीते हैं, चलिए ठीक है, आये शुद अपने बोलादा महबबा के पास नहीं जाऊंगा, महबूब से दूर होंगा, यह दुकान भी ठीक नहीं है, नहीं हम जहां खड़े हैं, अच्छी जगा खड़े हैं, जमीन हमारी मजबूत है, अब जो लोग जहां खड़े हैं, जो दुकाने खोल रहे हैं, वो बता दें क् एक सो पच्यसी लोकसवाख सीट में से आप सीफ सोला जीतते हैं, अब हिमाचल में आपकी सरकार जाने पर आ गई, अब हिमाचल में सरकार अभी लेटस न्यूज हिमाचल में सरकार जा रहे हैं तो आप जमीन अपनी खो रहे हैं और आपको सिर्फ फिकर क्या है, और मुसल्मानों को लगता है कि भाई बहुत बड़ा भोचाल हो जाए कुछ नहीं होगा इसलिए हम बोल रहे हैं कि भाई आप अपनी पॉलिटिकल लिडर्शिप को बनाइए और आगे लेकर चलिए ये ये पैगाम दिया जाता है मुसल्मानों को भी दिया जाता है पहले भी सेकुलरिजम काई का सेकुलरिजम है अशोक राओ चौहान जो मुझे गाली देते थे अब बीजेपी में चले गए बताई है कौन कौन चले जा रहा है बीजेपी में कौन सा सेकुलरिजम है बताई है अजीद पावार बीजेपी में चले गए अभी बहुत से लोग जाने व आप अपडेट TV9 के जिम्मेदारों से बात करके एक दिन डिवेट लगा लीजिए किसको फाइदा हुआ दस मिनट भी नहीं लगेंगे पूरे उटके चले जाएंगे यहां से इंपरिकल डेटा रखके बात करेंगे लोग सवा की तीन सीट में लड़ता हूँ और मोडी 306 जीट जाते हैं मेरी वज़े से और जो 400 लड़ते हैं और 50 पे आजाते हैं वो दूद के दुलेवे हैं मेरा नाम असरुद्दीन है इसलिए मुझे गाली दी जाती है और जो लड़ते हैं यूपी में 400 सीट जीतते हैं दू और एक उनको कुछ नहीं बोलते आप मैंने आप से मुराद जो दूसरे लोग जो हमको गाली जेते किशन गंज का दर्द भी तो समझीए क्या दर्द वोई सीट अनौंस कर दिया आपने किशन गंज का दर्द तो समझी अरे मैं पिछले बार भी किशन गंज लड़ा था तीन लाक ओट मिले हमको एक ही सीट कॉंग्रेस जीती गडबंद जीता किशन गंज हमारे हम जी बीजेपी नहीं जीती वहाँ पर आपने किशन गंज अनूंस कर दिया हम लड़े हैं वहाँ पर अच्छा और एक बास सुनिए बिहार के चुनाओं में मेरे पांच एमेले जीते सीमांचल की जनता को सलाम सबसे बैकवर्ड एरिया भारत का उन्होंने मेरे पांच विधायक को जीताया चार विधायक को आप खरीद लिए और महराष्ट्रा में आप से कांड होता है तो आप आस्मान सर पर उठा लिए जब आप गुना करते हैं तो वो गुना नहीं है अब नितीश कुमार तो पल्टी मास्टर है कुलाटी मार दिये अब टेजेश्वी को मालूम हो रहा है कि क् पावर लूस करने का मतलब लोग कहते हैं कि OIC साहब धिखते हैं बीजेपी से लड़ते हुए लेकिन वो लड़ कॉंग्रेस से रहें किसे लड़ते हैं दिखतो रहें बीजेपी से लड़ते हुए लेकिन लड़ कॉंग्रेस से लड़ते हैं इसलिए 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 टोल के पास मेरे मुझ पर छे गोलियां चलाई गई थी मैं बोला था किसु को चला दो बटा गोली क्या बात कर रहा है रहा है आपके यारी बीजेपी से अने गाड़ी पर गोलियां चली मेरे एक नहीं छे गोलियां किने चार पांच गोलियां चली मेरे घर पर हमला हो जाता है ये सब मैं करा रहा हूँ कर सेटिंग बोल के वाई मेरे घर में भी फैमिली है पर इसका बीजेपी से क्या लेने देना है मैं बता रहा हूँ न आपको आप बहुत लेना देना है उससे बहुत कुछ लेना देना है सवाल मैं आप से पूछ रहा हूं कि आरोप लग रहा है आपको चाहिए था कि आपको चाहिए था कि आप पोजिशन लेडरों की स्पीचिस को दिखाते आप आपको चाहिए पोजिशन के लोग स्पीच दे रहे थे ना निगल सक रहे थे ना कुछ बोल सक रहे थे तो हमारे मुसल्मानों में क्या होता जब खाजी सहाब और दो गवाद दूलन से जाकर पूछते कि आपकी रजामंदी है इस लड़के से शादी करने के लिए तो बाद लख दूलन शर्मा कर खामोश हो जाती है तो उसकी खामोशी को रजामंदी की तोर पर लिया जाता है तो ऐसा ही लग रहा था लोगसभा में कि ऐसा खामोश बैठे हैं पुरे आप बते ही रहुल गांदी कैसे लीडर है रहुल गांदी कैसे लीडर है मैं कॉंग्रेस से मेरा कोई तालुख नहीं है कॉंग्रेस के नेता होना ज़रूरी नहीं मैं पूछ सकता हूं कि अरे मैं क्यों बाराक अबामा कैसे लीडर थे आपको नहीं मालों उनके बारे में ये तो बिलकुल मोदी जी अली बात कर दिया आप ते नामदार हो कामदार मैं एसब नहीं कह रहा हूँ ना मैं नहीं जानता भाई बड़े लोग है आप क्यों लिजा के मिला रहे मुझे अरे बाई प्हु आत्या अर्वन केजी वाल को बोलते हैं हाँ बिलकुल है छोंटा recruitment अब बोल रहे हैं तो मांथा हूं मैं अरे वह नहीं कि एनिसे क्यों होता है वो तो कर रहे हैं वो कर YOU आपको अरे भाई कि चुपी बात कहा है यह सब जानते हैं लोकसभा चुनाफ जादा दूर नहीं है आप किसी से गट बंधन करना चाहेंगे नहीं हम तो बिल्कुल करना चाहेंगे अगर कोई होगा बाची चल रही होगा तो अच्छा है नहीं तो जड़ेंगे किस से कहेंगे क्योंकि मैंने जाएंगे जन्ता के अवाम के पास जाएंगे अपनी बात रखेंगे और अख्तिया रखेंगे अगर इंडिया आपको न्योता देता है इंडिया गट बंध में आपको बुलावा देता है बुलाता है आधर से सतकार के साथ जाएंगे में हाइपोथर्टिकल सवाल का जवा अगर बुला लिया तो दिल पसीजेगा आपका, दिल पसीजेगा आपका, आप ऐसा बोर रहे हैं कि जवानी में कोई दुलोक महबबत करते, बरसों के बाद कोई मिल गई तो बोले तुम बुलाए तो मैं आ जाओंगा, इस तो बात नहीं है ना, इस तो पॉलिटिक्स की बात कर रहे हैं आप, ऐसा तो कुछ नहीं है, अच्छा, आपकी जिसे कि हर एक नेता की कोशिश होती ही, कि मेरा अल्टिमेट है, मैं आपका अल्टिमेट हैं क्या है, बीजेपी को पावर से बाहर रखना, या कॉंग्रिस को सत्ता से दूर रखना, देखे बारत की जमूरियत उ अजादी के रड़ाई ड़ड़ाई, उनका खाब था, उस खाब को पूरा करना है, कि सब को हिस्सा मिले, बराबरी का हिस्सा मिले, तो वही उसी खाब के पीचे है, हम दोड़ रहे हैं, कि हमको हिस्सा मिलना चाहिए, अगर हिस्सा नहीं मिलेगा तो पिर जमूरियत, कामिय आप जमुरियत कैसे रहेगी कामयाप जमुरियत नहीं रहेगी लोगतंतर कामयाप नहीं रहेगा आपके पास कोई प्लान है मोदी को हराने का कोई बिग पिक्चर से कहते हैं बड़ी स्कीन को एक understanding क्योंकि ऐसा लग नहीं रहा है कुछ ऐसा होगा आपके पास है कुछ ने आप जो प्राइम मिनिस्टर बनना चाहते हैं उनसे सवाल करिये आप मुझसे सवाल मत करिये ये हम नहीं चाहेंगे कि तीसरी मरतबा भार इस अजीम मुल्क के वजीर आजम नरेंडर मोडी तीसरी मरतबा बने मगर जिनको प्रधान मंतरी बनना है जो प्रधान मंतरी बनने का खाब देख रहे हैं उनको वजो क्या कर रहे हैं? उनसे पूछिये उनसे पूछिये कि आपके पास क्या blueprint है? पर आप खाब नहीं देखते हैं, मुवर इंड शेकर का, प्रधार मंतरी बनने का, हर पॉलिटिशन बनना चाहता है, टॉप पोस्ट पे जाना चाहता है मेरा नहीं है, मैरा नहीं है, मैरा विलकुल नहीं है, मैं जाहूं, खुश हूं, मैं जो काम कर रहा हूं, मेरी लड़ाई वो ही है, मेरा वो, दिखे, ये सब बड़े लोगों के खाब होते हैं, मेरा खाब नहीं है वो, आपका खाब क्या चलिए वो बता ये बता दिया आपको और क्या बोलूगा मैं? यही ख़ब है. ख़ब यही है. ख़ब नहीं कोशिश है. ख़ब उंचे देखना चाहिए उन्सको पूरा करने के लिए महनत करनी चाहिए. मगर यह ख़ब नहीं है कि दिल्ली के गलियारों में आकर बैठना वो मेरा ख़ब नहीं है. आपकी पार्टी इन लोग सभाव चुनावों में कितने उम्मीदवार उतारेगी, कितने केंड़ेट्स देगी, क्या सोचा है अपने? कम से कम पार्टी में अभी डिसकेशन चल रहा है, बहुत से जगाओं से, यूपी से, बिहार से, महराश्च्रा से, मध्यपरदेश से, करना अटका से, लोग बोर रहे हैं, इस वक्त पर यहां पर बैठ कर टीवी पर बोलना गलत होगा वो आप ते पिष्ली बाद गट बंधन करने के भी कोशिश की ती, जैसे सापा से बातचीत भी चली थी, आप लखना हुआए थी, प्रेस कॉन्फिंस प्रिवी ती, अगर मुझे याद है, आपने अट्रेस किया था, वो बातचीत तो बहुत चली यूपी में, और कुछ हुआ कोई चोटी पाटी उसे गट बंधन, देश भर में, होगा, बिल्कुल होगा, कुछ ना कुछ होगा, कहां होगा, महराश्पियों करेंगे, तो पिर कैसा, अखलेश से करेंगे, अखलेश से, अरे वो, वो, उनको मालूम, वो तो उधर बैट गई जाकर, अपने क्या करेंग किसे भी ने करेंगे वो, पिछली बात बात तो बनी गई थी, ऐसा लग रहा था, ऐसा नहीं, सब रूमर्स थे, ऐसा कुछ नहीं था, तो कोशिश तो आपने पूरी की, ने अब देखे, अब यह बहुत सी बाते हैं, जो आवामी, पॉब्लीक नी नहीं बोलना चाहिए, कि फिर भी थोड़ा सो तो बताईए कि आप कहां कहां कोशिश करेंगे गटबंदन की, अब मैं बताजी न, इतने स्टेट बताया देखें क्या होता भी, नहीं टीक बताईए, एक आपने महराश बोला दूसरा, अब कोशिश प्रपोजल बाची पाटी में बाची चल रही है, आगे क्या होता है, एक आखरी सवाल मैं आपसे पूछा आता हूं, वैसाब आप तूर पर थे अमेरिका, एक तूर पर थे न, अमेरिका, एक बच्चे ने आपसे बड़ा सवाल पूछा था, मैं इसी मन से उस सवाल को दोहराना चाहता हूं, आप बच्चे हो गए छोटे आ आपको याद होगा, क्या है उन्हों ने, उस बच्चे ने आपसे सवाल पूछा था, कि असादुदी नवाईसी, पाकिस्तान के मुसलमानों को अपना भाई मानते हैं या नहीं, यह सवाल था, अब यह देखे ऐसा है ना, कि यह 47 में आजादी मिली, 200 साल की गुलामी से और 2024 में आप मुझसे पूछ रहे हैं, तो हमने जिना के टू नेशन थियोरी को रिजेक्ट किया, तो यह सवाल पूछा ही नहीं जाना चाहिए था, एक मुसलमान से, क्योंकि हमने टू नेशन थियोरी को रिजेक्ट किया, और यह इस सरजमीन को हमने अपना वतन माना, और बतन मानते रहेंगे, तो यह बात गलत है, हाँ, तालुखात हर पडोसी से अच्छे होने चाहिए, मगर इसका जो इनवर्टेट कॉमास में आप जिस सर्व लेकर जा रहे हैं, मैं आपको राष्टवाद की, आपका जवाब राष्टवादी जवाब था, अच्छा था, था साब जैसे बोला था ना, भेज आतंकियों को भेजना बंद करेगा, आपने बोला था, तो उसको दोहराने में क्या दिखा था है, बोल दिया, क्या-क्या बातें जियाद नहीं आती, कितने बातें बोलेंगे आप, अरे पूरा देश सुन रहा है, भाई उस लड़के ने है अरे नहीं एडिटर परितोष चातर वेदी आपका संबान करेंगे शाल धीक, कि अधियु पर पिर से जोड़ार तालियां थांक यू परितुष वाट इंडिया थिंक्स तुदे आज यही जानने के लिए लगातार में शुक्रिया अदा करना चाहूंगी तमाम ओडियंस का जो इस वक्त हमारे साथ हैं तो प्रतमा एक बार जोड़ार तालियां इसी ओडियंस के लिए जो कि आज इस सेशन में WITT के समिट में हमारा सबसे बड़ा योगदान दे रही है यह जानने और समझने के लिए कि वाट इंडिया थिंक्स तुदे बिलकुल और सुर्भी देखे ओवैसी साब अभी अभी हमारे मंद से उतर है नीचे लेकिन उनके लिए सही इंडिया गया था कि वो ऐसे राजनेता हैं कि वो हर सवाल का जवाब देते हैं कि वो हेडलाइन्स बन जाती है बिलकुल और जिस लिहास से आज टीवनाइन नेटवर्क के इस मंच पर हम अपने खास महमानों से चर्चा कर रहे हैं आने वाले चिनाव की सरगर्मी को देखते वह यह तीखे सवाल किये जाने भी उनसे लाजमी हैं बिलकुल और यह किस तरफ से जो साब तोर पर कहा गया कि देश को एक समुदाई से एक समुदाई विशे से धर्म से जोड़ना जो है वो ठीक नहीं है और ऐसा हो रहा है इस पर उन्होंने जो सवाल उठाए मुझे यकीन है कि आगे आने वाला पैनल इस पर जवाब जरूर करते रहेंगे और मेरे सहीयोगी मेरे सहीयोगी लगातार उनसे करेंगे तीखे सवाल बिलकुल और इससे कुछी अक्षणों का इंतजार आपको करना होगा जब हमारे साथ के इंद्रियवाद मंत्री भुपेंद्र यादव चुड़ेंगे और वो भी बहुत इंट्रस्टि थोड़ी देर बाद TV9 के इस खास मंच पर हमें जोइन करने वाले हैं तक सुबह से क्या-क्या हुआ है इस बारे में बताने से पहले आपको बता दूँ और खास मेहमान इसी मंच पर हमें जोइन करने वाले हैं जहां पर अर्विंद के इजरिवाल का तो मैंने जिक्र किया लेकिन अगर बात कॉंग्रेस की होगी तो कॉंग्रेस के दिगज नेत का दावर नेता मलका अर्जुन खड़के भी हमारे सामने होंगे और मेरे सहयोगी जाहिर सी बात है आने वाले चिनाफ के मत्दे नजर ये जानने की कोशिश करेंगे बिलकुल और सुर्भी मैं इस बात का भी जिक्र करना चाहूंगी कि भगवन मान के साथ आपको और गौरव का सेशन बड़ा इंट्रस्टिंग था मतलब उन्होंने यहाँ पर मौझूद दर्शकों को खुब हसाया भी और कहीं न कहीं चुपते हुए सवाल भी उठा दिये विपक्ष के सामने जो कि उनके सामने इस वक चालेंज बने हुए है और इंडिया को लेकर जो बार-बार उनसे सवाल किये जाते उस पर उन्होंने पर नेता को कौन सा योग करना चाहिए बिलकुल और आपसे कुछी शडू का इंतजार जब उपेंद वियादव यहां मंच पर होंगे और बहुत दिल्चस्प होगा उनसे जानना कि आने वाले चुनाव को लेकर बीजेपी की रननीती क्या है क्योंकि उनकी जो रननीती है अगर हम रननीती के तहट चानके का नाम लेते हैं तो वही आज हमारे मुखी अतिती होने वाले हैं और उनसे मुलाकात के लिए उनसे सार्थत सवालों के जवाब सुनने के लिए आपको फिलाल करना होगा थोड़ा सा और इंतजार मैं जाओंगी यहां मौझूद तमाम महमान अपनी सीट्स पर पैठे रहे क्योंकि बहुत मैं देख पा रही हूँ भुपेंद्र जी को इस वक्त वो यहां हॉल में आर चुके हैं जोरदार तालियों से जरा भुपेंद्र यादव जी का स्वागत किया जाए हमारे बीच आपको बताया अदेश के इंद्र मंधिर, आज़ा सबस आणसे अभुपेंद्र यादवी यादव भुपेंद्र इढवाग कि अश्या बाता ब्लाइव जोरदार तालियों से स्वागत की जाए हमारे बीच जासा कि मैंने आपको बताया आदेश के केंद्र मन्फीर, रजस सबसांसद अभुपेद्र यादव जी आठ चुके हैं आपके बीच यहां पर उनकी उपस्तती है जोड़दार ताल्या हो जाए ओडियन्स तो TV9 WITT Submit का तीसरा पढ़ाव यानी TV9 भारत वर्ष सत्ता सम्मेलन का ये मंच एक सार्थक संबाद की पहल है जिसके अगले सेशन की बातचीत आप सभी को थोड़ा थोड़ा ही गौर से सुननी चाहिए बिलकुल सुर्भी क्योंकि हमारे अगले महमान बहुत नपातुला बोलते हैं लेकिन जितना भी बोलते हैं बड़े काम की बात बोलते हैं अब बेशक सारे सर्वे खिलाफ हो जाए लेकिन पढ़दे के पीछे उनकी रणनीती शनाव में BJP को सर्वे सर्वा बना ही देती है और इस पार तो सुर्भी वो नए मिशन पर है 400 पार का मिशन है क्या है इस लक्षे के पीछे की रणनीती एक खुद उनहीं से पूछ लेते हैं चलिए तो जोरदार तालियों से स्वागत करिए देश के केंद्रिये मंत्री रज्ज सभास सांसन और बेहदी मजे हुए रणन पर बुलाना चाहूंगे बहुत हो रहे हैं बुबेण जिस पर आऊंगा और तफसील से उसके बात करोंगा लेकिन भुपेंड शी पहले आपके बारे में बात बीजेपी में कहा जाता है कि जहाँ कहीं मामला फसा हो जहां कहीं गोटी फसी हो बुपेंद रियादो जी को भेज़ दो बिहार हो जारक प्रखंड हो महराष्ट्रो राजस्थान हो या इस बार MP का उधारन ले लें क्या चक्कर चलाते हैं भुपेंदर रियादो ऐसा कि फिर वो जो फसा वो मामला होता है वो सुलज जाता है नहीं ऐसा नहीं है हमारी पार्टी कार्यकरता अधरित पार्टी है पार्टी के सभी कार्यकरता और नेता पूरी मेहनत करते हैं कोई मैं अकेला कुछ करता हूं ऐसा नहीं है पार्टी सामुईक नेतरतु के आधार पे काम करती है और ये जो पार्टी का विस्तार हो रहा है हमारे नेतरतु के करण हो रहा है और लगातार कारेकरताओं के अथक परिश्रम के करण हो रहा है पिछले दस सालों में प्रधान मंत्री जी ने जो देश का नेतर्तु किया है और भारत की छवी जो दुनिया में उभरी है उसके करन समस्याओं का समाधन होता है हम तो माध्यम चा बात है लेकिन जैसे अभी आप देख लीजे अभी जब MP में आपको इतनी भारी जीत मिली उसके बाद BJP के कारिकरताओं ने कहा कि मोदी के नाम पर वोट पड़ा शिवडाज सिंग चौहान ने लाडली बैना के काटे निकाल दिये आप तो बहुत कुछ देख रहे होंगे बहुत करीब से आप उस इलेक्शन को देख रहे थे आप इसको इसका श्रे किसको देंगे इस पूरे चुनाव में हमने जो कैम्पेन का थीम दिया था वो MP के मन में मोदी था और पिछले लंबे समयचे जो भार्ते जंता पार्टी का राज मध्यप्रदेश में रहा है उसमें लोगों ने कृषी शेत्र में सिचाई सुईधा का विकास इंफ्रेस्ट्रेक्चर का विकास वहां के सांस्कृतिक इस्थानों का विकास यह बहुत अच्छे तरीके से देखा है अगर आप देखेंगे कि हिंदुस्तान में सबसे साफ शेहर कौन सा है तो इंदौर आएगा भोपाल आएगा अगर आप देखेंगे हिंदुस्तान में सबसे जदा पर्यावरन का बचा है तो MPK Tigers के मामले में सबसे आगे है Industrial Growth State के इस्थिति अच्छी है और सड़कों के मामले में स्थिति अच्छी है ग्रामीन विकास में स्थिति अच्छी है महिलाओं के सेल्फ अंपाउर्मेंट में स्थिति अच्छी है तो यह जो पूरा चुनाओ था MPK मन में Modi theme को लेकर के जो लड़ा गया था इसको प्रदेश की जनता ने आशिरवाद दिया और यही जीत का करन था तो मोदी के नाम पे जीत मिली आपको हाँ निश्यत रुप से चलिए तोड़ा कॉंग्रेस पर आते हैं आपने MP के बारे में बात की MP के ही मुख्यमंतरी रह चुके हैं हम कह रहे हैं अब की बार 400 पार का जो आप टार्गेट दे रहे हैं वो तो कह रहे हैं कि 300 400 500 कुछ भी कर लो जब EVM अपनी है तो वो EVM पंदिशाना साद रहे हैं और कह रहे हैं कि EVM से छेड़चाड हुई है हमें मौका दिया जाए तो हम प्रूब कर देंगे और उनको डर है कि जो 400 का टार्गेट है इसलिए डर है कि EVM से छेड़चाड हो सकती है 2024 में खतम हो जाते हैं और कॉंग्रेस तो अज पूरी तरीकी से दिशाहीन है कॉंग्रेस समाजवाद की और जारी है या पुंजीवाद की और जारी है कॉंग्रेस धरन निर्पेक्षता की और जारी है या कहा जारी है तो कॉंग्रेस को नहीं पता है वो तो सड़क पर है, सड़क पर भी अपनी दिशा तेह नहीं कर पारे उत्तर जाएंगे, दक्षिन जाएंगे, पूराव जाएंगे, पश्चिम जाएंगे तो जो पारटी दिशाहीन है, तो उसकी बातों में कौन सी आपको लॉजिक न जला रहा है रावल गांधी भी सड़क पर हैं, भारत जोडों निया यात्रा निकाल रहे हैं और पूरे देश में कॉंग्रेस के प्रती और इंडिया के प्रती महाल बनाने की कोशिश कर रहे हैं यह काम तो भारती जंता पार्टी कर रही है, कॉंग्रेस का कर रही है नहीं, लेकिन हम जब बात कर रहे हैं सड़क पर, तो सड़क पर कॉंग्रेस पार्टी एक और यात्रा निकालने जा रही है और वो है राम यात्रा और वो यह कह रहे हैं कि राम मंदिर तो बन गया राम भक्तों का क्या होगा राम भक्तों का कुछ नहीं हुआ इसलिए राम भक्तों के लिए हम यात्रा निकालेंगे कौन से राम भकत जिन्होंने अडवानी जी ने जब चदू सेक्वलरिदम की बात उठाई थी तो विरोत किया था कौन से राम भकत जिन्होंने मंदिर का विरोत किया था और कॉंग्रेस वो राम भगत है जिन्होंने सुप्रिम कोट में ऐफेडेविट फाइल किया था कि राम का अस्तित भी नहीं है तो अब इतनकी भक्ती भी नकली है तो नकली यात्राओं से देश का कुछ नहीं होने वाला है देश विक्सित भारत की यात्रा पे चल रहा है और वही भारत की 2047 की यात्रा है प्रधानमंत्री थर्ड टर्म की बात करते हैं, प्रधानमंत्री ने फोर्ट टर्म की भी बात की, मैं ये कह रहा हूँ, आज अभी इसी मंज पर जहां आप बैठे हैं, राजिस सभा में कॉंग्रेस के उपनेता प्रमोतिवारी जी यहां पर थे, बड़े सीनर लीडर है, जब किस आधार पर अपारी कह रहे हैं, लॉजिक तो पूस्ते हैं, मैं तो कोई अपनी जाती नहीं बताता, मैं तो कोई क्लेम और दावे नहीं करता, लेकिन किस आधार पर कह रहे हैं, आप बताओ उनके कोई आधार बताओ, मैं आपका जवाब दे दूँगा, बताइए, नहीं, तो भारते जनता पार्टी ने एटी नाइन में पालंपूर अधिवेशन में जब अपना प्रस्ताव पास किया था, तो कॉंग्रेस क्या कर रही थी? समस्या जो है, पिछले साड़े सा चार सो साल थी, उसका एक लॉजिकल केंक्लूजन निकाला, तो कॉंग्रेस क्या कर रही थी? और आज एगर राम राज्ये की अवधारना को लेकर के बीजेपी गरीब कल्यानकारी राज्ये कर रही है, तो कॉंग्रेस को क्यों दिक्कत हो रही है? इस देश के हर पॉजिटिव स्टेप का कॉंग्रेस ने विरोध किया, जीस्टी को लेकर के आए तो संसत के संयुक्त संसत के अधिवेशन का वहिशकार कॉंग्रेस ने किया, जब नया संसत भवन बना तो उसका वहिशकार कॉंग्रेस ने किया, वहाँ पर भारत की संस्कृ कि आदर पर सिंगोल की स्थापना होई तो विरोध कॉंग्रेस ने किया देश में दलित राश्पती बने तो विरोध कॉंग्रेस करती है देश में आदिवासी राश्पती बने तो विरोध कॉंग्रेस करती है तो कॉंग्रेस एवन 370 भी समापत होती है तो विरोध कॉंग्र का एजेंडा और कॉंग्रेस का कोई एजेंडा दूए? कॉंग्रेस एक और सवाल पूछती है आप से. और क्योंकि आपसे एप्रॉप्रीयेट कोई नहीं हो सकता. कांग्रेस कहती है, मोधी सरकार ने या बिजेपी ने हर साल दो करोड नौकरियां देने का वादा किया था आप क्योंकि केंद्रिये श्रम एवं रोजगार मंत्री हैं आज आप क्लियर कर दीजे बिछले 10 सालों में कितनी नौकरियां देश में दी गई क्योंकि वो कहते हैं कि ये वादा पूरा नहीं हुआ 10 साल के हिसाब से 20 करों लोगों को नोक्रिया मिल जानी चाहिए थी स्वरोजगार के शेत्र में देश सबसे आगे बढ़ा है भारत जो कॉंग्रेस के आने से पहले दुनिया की पांच डगमगाती अर्थेवस्ता में ताज विश्व की पांच सबसे बड़ी अर्थेवस्ताओं में है EPFO के आकड़े उठा के देखिए नोक्रिया लगातार निजी शेत्र में बढ़ रही है प्रधानमंत्री जी हर महीने एक लाख लोगों को सरकारी नोक्री दे रहे है राज्य सरकारों की नोक्रिया अलग दी जा रही है अकेले हमारे मंत्राले ने इश्रम का रेजिस्टेशन किया 400 से ज़्यादा ओक्यूपेशन के 29 करोड लोगों ने अपना रेजिस्टेशन कराया PLFS के पिरोडिक लेबर फोर्स सर्वे के जो आकड़े आ रहे हैं वो नोकरी को बढ़ता वा दिखा रहे हैं देश के ग्रोथ के आकड़े आकड़े आ रहे हैं वो विकास को बढ़ता व दिखा रहे हैं GDP के आकड़े आ रहे हैं उसमें हिंदुस्तान की अर्थिवस्ता बढ़ती भी दिखाई दे रही है सब को बढ़ते विए दिखाई दे रहे हैं, कॉंग्रेस को नहीं दिखाई दे रहे हैं उसके लिए उन्हीं से पुछो कि उन्होंने चश्मा कुन सा लगा रखा है उपेंद यादो जी को क्या लगता है, क्यों नहीं दिखाई दे रहा है उनको उनसे पुछो देश आज विकास के रास्ते पर आगे बढ़ रहा है और इसलिए देश आने वाले चुनाओं के लिए कह रहा है फिर एक बार मोधी सरकार और अब की बार 400 पार ये बड़ा इंट्रेस्टिंग है आप लोगों ने 370 BJP के लिए 370 प्लस और NDA के लिए 400 प्लस का टार्गेट रखा है आप साड़े 300 भी रख सकते थे आप 380 भी रख सकते थे 370 और 400 ही स्पेसिफिक क्यों हमारे नेतरतों ने कारिकरताओं को एक लक्षे दिया और आपने देखा था जब 2014 में हम चुनाओं के लिए आए थे तो कोई नहीं बानता था कि BJP पूरी 282 सीटे लेकर के आएगे जितना वोट पृतिशत हम 2014 में लेकर के आए उससे जादा वोट पृतिशत हम 2019 में लेकर के आए अब जब 10 साल में लोगों ने ये देखा है कि भारते जनता पार्टी ने देश को एक इस्थाइत वाली मजबूत और सशक सरकार दी है और आज देश ने इस और विक्सित भारत बनने के लिए आने वाले चुनाओं में प्रधानवंति नरेंद्र मोदी जी के नेतरत में चार सो पार के लक्षे के लिए मजबूत भारत के लिए बोट देने वाला है कुछ लोग कह रहे है इसका 370 का कनेक्शन धारा 370 से है बुरा क्या है मतलब है अभी भी लक्षे दे और अच्छी बात है देश को गर्व है कि 370 समाब तो इसमें क्या बुरा है अच्छा ठीक है अभी मैंने देखा आप के दोरे पर थे आप वाइनाट गए अब भूपें द्यादा हो जी तो चानक के हैं एलेक्शन की स्ट्राटेजी बनाने में बड़ हिंदुस्तान में वाइड लाइफ को बचाने के लिए हम लोग पूरे तरीके से प्रतिबत हैं और यह जो पूरा शेत्र है जिसमें करनाटक का बांधिपूर बी आर्टी का जो वन्या शेत्र है केरल का वाइनाट का है और तमिलाडू का मदुमलई है यह सारा जो वाइड है इसमें जो वाइड लाइफ का जो मूमेंट है उसकी जमीनी परिस्तिती को जानने के लिए और वहां अभी हाली में जो घटना हुई थी उसके लिए एई-आई का उपयोग करके वन्य जीवों से लोगों के जीवन की रक्षा के लिए और इन सब की चीजों को जानने के ल साल की होगी मेरे से पहले कॉंग्रेस के लोग गए या करनाठा के लोग गए उस बच्ची ने बड़ी भावग बात करी है उसने का देखो ना मैं करनाठाक सरकार की बात कर रही हूं ना मैं केरल सरकार की बात कर रही हूं आप दिल्ली से आय हो मैं भी जानती हूं कि अगर म मुझे किसी पर विश्वास है तो वो मुझे मोधी जी के उपर विश्वास है यह इस्ततियाज देश की राहूल गांदी के संसदिये क्षेत्र में एक बच्ची ने अपसे कहा और यह मेरे को बड़ा भव करने वाला मेरे लिए विश्वास है और उसके मतलब सामा इसा ही परि भारत की आकांग्षा सुरक्षित है यह दक्षिन में चलने वाली आवाज है और इसलिए 400 पार का लक्षे बहुत बड़ा लक्षे निये इसको मिस चुनाओं में प्राप्त करेंगे आपने मुझे मेरे अगले सवाल का क्यू दे दिया 400 पार अगर करना है तो दक्षिन का ख या दूसरे राज्यों में कैसे वो जो नो इंट्री का बोर्ड लगा है या जैसे बहुत कम आपका वहाप है उसको कैसे हटाएंगे यह बात हमारे को नौर्थ इस के लिए भी का करते थे आज तिरपुरा में भी बीजेपी की सरकार है आज मनीपुर में भी बीजेपी की सरकार है आज अरुनाचल में भी बीजेपी की सरकार है आज मेगाले में भी हमारे पार्टनर की सरकार है आज नागालेंड में भी हमारे पार्टनर की सरकार है आज सिक्कम में भी हमारे सरका तो यह तो नौर्थीस के लिए भी कहा करते थे बीजेपी सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रियास तो उत्तर से लेके दक्षिन तक, पूराव से लेके पश्चिन तक सभी जगे जाने वाली है और सभी जगे जाकर के हम चार सो पार के लक्षे को प्राप्त करने वाले है क्या बात है, बड़ा अच्छा लग रहा है आपको confidence देखके, लेकिन एक confidence आपके विरोधियों में भी है, इंडिया गटबंधन और इंडिया गटबंधन पहले तो लग रहा था कि ट्रैक से उतर रहा है, लेकिन अब उन ट्रैक पर आना शुड़ हो चुका है धीरे-धीरे उनकी सीटे भी बट रही है, धीरे-धीरे सीट शेरिंग भी हो रही है खत्रा मानते हैं, और मानते हैं कि इंडिया गटबंधन आप लोगों के लिए स्टेज चुनाओ में कोई बड़ी चुनाथी देगा का कोन से ट्रैक पे चल रहा है नौर्थिसमों बिखर के चले गई कहां पे चल रहे हैं, आप कोई दिखरा होगा आप मुझे लग रहे कुछ आप जादा उन से जादा आशानवित आप मुझे जादा लग रहे है वो खुद ही अपने विश्वास में यह आप इतनी क्यों आशा रख रहे हैं नहीं मैं आशानवित नहीं हूँ मैं तो fact बता रहा हूँ क्योंकि seat sharing हो गई आज डिल्ली में आमादी पार्टी ने बाकाइदा टिकट बे अनाउंस कर तो बिहार में seat sharing हो गई नहीं तो नितिशकुमार आपके पास आ गए बंगाल में seat sharing हो गई बंगाल में लोग कह रहे हैं बात चल रही है शायद पंजाब में seat sharing हो गई जमू कश्मीर में seat sharing हो गई कहा seat sharing हो गई जहां नहीं है वहाँ पर seat sharing है जहां पर है वहाँ पर seat sharing नहीं है seat sharing मतलब जिसके पास seat है वो उनसे share कर रहा है क्या जिसके पास नहीं है वो सब share कर रहा है पर जिनके पास है वो तो उनसे कोई share नहीं कर रहा है आप कहे रहे हैं। उनकी गाली ट्रैक पर नहीं है। और वो मालूम है क्या कह रहे है Bupan जी। को उसने तोड़ना शुरू कर दिया। कियों तोड़ेंगे हैं आप एक बात देखिए हम दोहजार REAM के विक्सित भारत की बात कर रहे हैं। वहां से क्या आ रहा है हम 2047 में दुनिया की सबसे तीसरी सबसे बड़ी अर्थवस्ता बनाने की बात कर रहे हैं वहां से क्या आ रहा है हम वुमेन डेवलप्मेंट की बात कर रहे हैं वुमेन लेट डेवलप्मेंट भारत की वहां से क्या आ रहा है हम सब जगे पर पूरे भा और नारी शक्ति इसके विकास की बात कर रहे हैं। हम एक पूरे पॉजिटिव एजिंडे को लेकर पूरे देश में चल रहा हैं। और देश का जो महूल मैंने आपको अभी केरल के बच्ची का उधरन दिया है। देश का महूल इस समय पॉजिटिव एजिंडे पर जाकर के विक्सित भारत बनाने का भारत को बाटने का नहीं है। देखें जब मैं बात कर रहा हूं तो अभी आरजेडी के और कॉंग्रेस के तीन विथायक बिहार में बीजेपी में शामिल हुए। तो यह आप तोड़ते नहीं है तो यह कौन सा मागनेट है जो आपके तरब लोग खिच चले आते हैं। देखें मैंने बिहार में लंबे समय तक देखा है। लोग आरजेडी से भैवीत ही रहते हैं। आरजेडी हो चै कोई पार्टी हो। यह कुल मिला करके परिवार की विरासत के आधार पे चलने वाली पार्टी है। ना तो यह कोई राजनिती का अंदोलन है ना यह किसी का भला करने वाली पार्टियां है। यह पार्टी केवल और केवल राजनिती में नए सामंतवात को खड़ा कर रही है। देश के लोकतंत्र के लिए इन पार्टियों का हारना और इन पार्टियों का समाप्त होना बहुत आउश कि लेकिन कोई तो कारण होगा कोई तो मैगनेट होगा कोई तो बूटी होगी जो लोगों को बीजेपी में जुड़ने का लगा होगा बीजेपी का नेतरत्व बीजेपी के नेतरत्व की गवर्नेंस, बीजेपी की गवर्नेंस की ट्रांसपरेंसी और ट्रांसपरेंसी के दोरा देश का होने वाला विकास मुझे लगता है ये एक इतना बहेतर कॉम्बिनेशन है जो लोगों के मन में विश्वास दिलाता है कि भारत के लोगतंत्र को और भारत को आगे बढ़ाना है तो भारती जन्ता पारटी को आगे बढ़ाना है आप कहरें बीजेपी का द्नेतर तो और बिलकुल ऐसा ही हो सकता है लेकिन विरोधी इस मागनेट का नाम ED बताते हैं विरोधी कहते हैं, एडी लगा देती है बीजेपी, आम आदनी पाटी तो ये कह रही है कि अर्विन केजरिवाल पर इतना दबाव है कि इंडिया गडबंधन छोड़ दे, एडी का प्रेशर है हमारे उपर, कई बार प्रेस कॉनफरेंस कर चुक है, देखे, अगर कोई भी उपस्तित हैं, जो दोनों जगे से गायब हैं, जो कानून का पालन नहीं कर रहे हैं, वो लोगों को किस प्रकार की नैतिकता की बात करने की बादत है, उनसे पूछिए, क्यों नहीं आप ये रोते हैं, क्यों नहीं पेश होते हैं, जब कानून के दौरा आपको बुलाया ज चलो यह बयान दे दो देते क्यों नहीं है ऐसे देश का कोई भी कानून कोई भी वेक्ति अगर कानून अपने हाथ में लेने लग जाएगा और अपने हिसाब से न्यायले को चलाने लग जाएगा तो ऐसे तो नहीं चल सकता सबको मानना पड़ेगा रूल आफ लौ तो पूरे देश में है और जो कानून बनाए तो संसद ने पास किया कोई हमने अपने घर से थोड़ी बना दी संसद के कानून से पास हो करके जो संस्थाइं बनती हैं उनको सबको जवाब देना चीए यही तरीका है अब भी तो हम पूरे तरीके से प्रधान मंती नरेंदर मोधी जी के नेतरुत में एंड ये के चार सो के लक्षे को लेकर के चल रहे हैं और निश्यत रूप से चार सो सीटे हम जीतेंगे बाकी संभावना का जवाब देने के लिए मैयानी बैठाओं फेक्ट्स का जवाब आपको जरूर दे दूँगा लेकिन भुबेन जी एक आरोप जो बीजेपी पर विपक्ष लगाता है वो कहते हमारे कार्यकरताओं को भड़काते हैं जमीन पर मेहनत बीजेपी के कार्यकरता करते हैं चुनाओं वो जिताते हैं लेकिन कई बारों उने कुछ मिलता नहीं है महराश्ट्र में शिंदे मोखे मंतरी बन गए बिहार में इतीश कुमार बन गए भारती जनता पार्टी का लक्षे देश को आगे बढ़ाने का है हमारी तो तीन पीडियों को भी कुछ नहीं मिला तो भी हम भाजपा को लेकर के लगे रहे जब कोई नहीं कहता था राम मंदिर बनेगा तब भी हमारे कार्यकरता लगे जब कोई नहीं कहता था कि धारा 370 समापत होगी तब बीजेपी के पहले संस्थापक अधिश डौक्र शामाप्रसाद मुखर जी का बलिदान हुआ भारति जन्ता पार्टी रह मिशन को लेकर करके काम करती है हमारा कारे करता ने जूझने वाला कारे करता है क्या बात है इसी नूट पर जोर्दार तालिया हो जाए केंदरी मंतरी भुपेंदर चौदरी जी भुपेंदर यादाव जी के लिए है जोर्दार तालिया मत पर हमारे एंटी और सीजिए बरुंदास को भी आप देख रहें जोर्दार तालिया और इस सेशन के खाप होने के साथ ही यहाँ होल तमाम ऑडियन्स से हम अपील करना चाहेंगे कि सक्यॉरिटी चेक के यह थे प्लीज आप सबी होल को कुछ सब्सक्राइ के ले खाली कर दे तक रिए अ कैन रेक्वेस्ट दुब्सक्त वरती फिए थे खाली कर दे प्लीज़ को Thank you so much. I wish you to join me after a few minutes because we need to vacate the premises for a security check. Please join us there outside. We just need to vacate these premises for the security check. Thank you so much for your presence today. Asaduddin Ouesi. How are you? Have you seen the name of the program? All India Bhaijaan? Do you like it? You can't do anything wrong with your name. I can't do anything. I have called my brother. We are the brother. The rest of us don't know. I think I feel like my brother is saying love. Vice President, tell us one thing. You have reached the end of 2008 to 11 cities. यहांजों में अपनी party पहुंचा दी दिलीप नजर है ने ऐसा कुछ नहीं है दिलीप नजर नहीं है मेराम भीड़िखे varsard कोई political party का natural expansion & plan होता है हमारी party की हम कोशिश कर रहे हैं कि और वसे भारत की लोकतंतर मजबूत होगा डेमोक्रिसी मजबूत होगी तो वही उसमें काम कर रहे हैं और इमानदारी की बात तो यह है कि हमारे बुजरगों की मेहनत का फाइदा में उठा रहा है उन्होंने इतनी पार्टी को मजबूत किया उस वकांदरा परदेश में कि मैं अब उसको आ competition है तो competition में सबको मेहनत करना पड़ेगा कभी मैंने जीतता हूँ को दूसरा जीतता है तो इसमें तो कोई किसी ताजूप की बात नहीं होनी चाहिए सबको मेहनत करना है काम करना है अवाम का दिल जीतना है आपकी fan following तो भहत है चाहीं यहां हो है आधराभाद में हो काश्म नहीं है क्योंकि अगर इतना फॉलिंग होती तो मैं कई चुनाओ जीच जाता तो लोग सुनते हैं मगर अभी बहुत मेहनत करना है बहुत कामियाबी हासिल करना है बहुत से मनजिलों को पाना है तो अभी लड़ाई जारी रहेगी जुद्ध चलती रहेगी तो इस पर मैं खुश नहीं हो सकता हूँ बहुत आगे जाना है खुशिच करते रहेंगे कुछ लोग कहते हैं कि OYC साब की डबल पावर है अगर जित्वान आ सकें तो हर्वा जरूर देंगे काशीराम साब ने अच्छा कहा था कि लेक्शन आप लड़िए पहले हारिए हरवाइए पिर जीतिए तो इलेक्शन लड़ना है तो अपने आप जब तक आप ऐलेक्शन ніहीं लडेंगे तो आप अपनी ताखत कैसे दिखाएंगे आप अपनी पार्टी की स्ट्रेंग कैसे दिखाएंगे तो इसलिए हम एलेक्शन लड़ते हैं और बहुत से बार कामियाभी नहीं मिलती मगर हम लड़ते हैं एलेक्शन ताके हमारे हमारी सफर को हम जाई रख सकें और आज नहीं तो कल मिलेगे कामियाभी एक चीज़ बताए कि अखिलेश बंता और कॉंग्रेस के कही कि नीता आपको सोशल मेडिया स्टार बोलते हैं है रख स्टार यह लोग कहते हैं आप सोशल मेडिया स्टार सही बात है लिए कुछ तो मात दो लिए हैं इनका बळापन है कि मुझे कुछ मान लिये लोग कग कुछ हूँ अच्छा ये पूरा किसान अंदोनल चला होड़ अ सब आप नजर नहीं आए किसान अंदोलन में तो यह तो ए पॉलिटिकल अंदोलन है और हम सब लोग उसकी ताइद कर रहे हैं सपोर्ट कर रहे हैं उनको तो उसमें जाकर खामखा हम लोग माहौल को क्यों हराब करें वो लोग कर रहे हैं हाँ उनके डिमांड जो है वो जस्टिफायबल डिमांड से और सरकार को सको मानना चाहिए खुबूल करना चाहिए और यह हम बोले हैं और फिर से बोल रहे हो वाईसी सभाब को एक मैं मसले पर लाता हूं, मैंने आपकी पूरी स्पीच सुनी संसद में, आपने लंबा भाशन दिया था, आप काफी नारास थे, गुसे में भी थे जब आपने भाशन दिया, आपको इतना गुसा क्यों आ रहा था साधन में, नहीं कहां गुसा था वो, गुसा तो नहीं था, नारास थे आप ने आप यही बात नरेंदर मोटी के बार में क्यों ने बोलते हैं देड़ घंटे का भाशन दिये निए वह बात अलग है आप तरास्ते आप ने आट मिनिट बोला तो उसमें उस्सा कहा नजर आएगा आप ने बानवे की बात को प्रान पतिष्था से चोड़ दिया राम को डाली गई तो यह बिल्कुल सच है और अगर 6 डिसमबर नहीं होता बावीस तेवीस डिसमबर की रात में 49 में मस्जिद में मुर्तिया नहीं रखी जाती तो 22 जनवरी मुम्किन था के बताई आप लेकिन वाईसी साहब यह जो मंदिर बना है वो तो कोट के आदेश से बन यह कहा कि हम आस्था की बुनियाद पर यह फैसला दे रहे हैं और वही सबसे बड़ा आज प्राब्लम बन चुका है और कल भी बनेगा क्यों कि अगर आप आस्था को फैक्टर बनाएंगे तो फिर एविडेंस का क्या होगा अगर कोट आस्था के फैसले करेगा तो फिर आपकी आस्था मेरी आस्था से बढ़के कैसे होगी बताइए आप वो तो खलत है वो इसलिए हम यकिनन सुप्रीम कोट एपेक्स कोट है आखरी कोट है और जिस्स जेस वर्मान ने कहा था सही कहा था कि सुप्रीम कोट इस उपन हो जाएंगे आपका अबजेक्शन किस चीज़ पर है वाईसी साब आपका अबजेक्शन राम मंदिर पर है या उससे जुड़ी आस्था से है मेरा अबजेक्शन इस बात पर है कि 6 डिसंबर को सुप्रीम कोर्ट को वादा करकर वहां पर अड़वानी और जितने बीजेपी आरेसस के नेता थे उन्होंगे सुप्रिम कौर्ट को वादा किया था कि हम मस्जिद को हाथ नहीं लगाएंगे और मस्जिद को उन्होंने शहीद कर दिया डिमाליश कर दिया और तर्फ fe तमाशा यह है कि किसी एक का भी कन्विक्शन नहीं हुआ उसमें किसी एक का भी कन्विक्शन नहीं हुआ अगर जीवी पंथ उस वक्त उन मूर्तियों को हटा देते और बोलते के नहीं यह गलत हुआ है वन फॉर्टी फाइज सी आरपी से इस्टेमाल कर लेते तो यह इशू नहीं बनता आप बगएर मुस्लिम पश्कसुने 86 में ताले खुल की खुबसूरती इसके डैवर्सिटी है इसका प्लॉर्लिजम है इस देश का कोई मजभ कभी था नहीं ना कभी रहेगा यह देश तो उन लोगों मानता है जो किसी भगवान या ला को नहीं मानते तो इस देश को अगर आप एक समुदाय रिलिजिन से जोड़ देंगे तो तो समीधान के खिलाफ है लेकिन असादुदीन जी अगर आप एक बात कह रहे हैं कि एक धरम दूसे धरम से बड़ा नहीं होता लेकिन आप सांसद हैं आपने सांसद में जब भाशन दिया तो आपने कहा है आप राम के सम्मान करते हैं और दूसरी तरफ आपने बाबरी मज से जिन्दा बात बुला हाँ बुरी बात क्या है उसमें मैंने कहा है कि मैं नातुराम के खिलाफ हूँ आप खिलाफ हैं नातुराम के सब को होना चाहिए नातुराम के खिलाफ और बाबरी मजिद जिन्दा बात बुलना गलत बात क्या है बाबरी मस्जिद को तो मंदिर तो कर मस्जिद बनाया गया तो सुप्रेम कोट नकार दिया अच्छा आप बताईए बीजेपी को राम मंदिर कब याद आया ने बीजेपी का प्रवक्ता ने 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 बता रहूं आपको पालनपूर का सुपान के मनधिर को मस्जिद बनायी गई वो तो डिस्प्रूव हो गया लेकिन राम मंदर का अंदूलन तो बीजेपी से पुराना है वो तो सब को पता है पेमेल जी किताब भी पढ़ लीजेए काँ दाइस साल पुराना है अठारा सो लीगल फाइट चल रहा था अठारा सो 1875-18 में मस्जिद के साम में चबूतरा था मस्जिद पे जगड़ा नहीं था वो चबूतरे पे जगड़ा था वो ही तुम बता रहे हैं आपको लेकिन वो आस्ता की भी तो बात है वाईसे साथ चबूतरा बाहर है भाई मस्जिद में अंदर तो नहीं था आपने चबूतरे को छोड़कर मस्जिद के अंदर मूर्तियां रख दी और उसके बाद लॉक डाल दिये अच्छा आपको मालूम कि कलेक्टर सहाब ने ये मूर्तियां रखकर मस्जिद को बन किया वो बाद में नायर साब जनसंग के MP बन गए महां से वो ठीके लेकिन आपको नहीं लगता कि अगर इन तीन चीन चीजों पर समन्वाई हो जाता जैसा कि बोला जा रहा था सकी दशक में कि वापस कर दिया जाए काशी, मत्रा, अयुध्या तो बड़े मसले हल हो जाएंगे ने ने आप सब चीज ले लीजे ना वो दो क्यों लेते हैं आप सब ले लीजे कुछ बाखी मत रखी आप बहुए कोई रूल ओफ लॉव रहेगा नहीं रहेगा बताईए आप अब आप कहेंगे कि भाई वो आस्था की बुनियाद पर हम दे दिये यहां पर क्या वो भी आस्था बोल देंगे आप वहां पर भी आस्था बोल देंगे तो फिर Wide願い किसलिए पर कौर्ट किसलिए एविडेन्स किसलिए सब ले दीजे फिर आप खतम कर दीजे दो पर क्यों रुकते आप सब ले लीजे अच्या चलिए आपने संसद में एक मौलाना आमिर अली और बाबा राम चरंदास की बात की थे अपने कहानी सुनाई थी मैं चाहूंगा कि यहां जो हमारे गैस्ट बैठे हैं आप वो कहानी है एक बार सुनाई मौलाना अमीर अली और बाबा राम चलंदार बाबा राम चलंदार तो हनमान गड़ी के है बाबा थे इन दोनों ने मिलकर अंग्रेजों के खिलाफ लड़ी लड़ी इन दोनों ने मिलकर एक मौलाना है एक हनमान गड़ी के पुजारी है इन दोनों ने मिलकर ये ये और फिर उसमें मैंने अपने स्वीश में उनका भी झिकर किया था कि अचान खान और शमभू प्रशाद भाव को जला मुसल्मान की लाश को अंग्रेज़ों आज जलाद आप और शमभू अफ रसाद साफ की लाश को दफण का भी आ मुझार्मानों में और मेज्रिटी कम्यूनीटी में. जब झब लड़ें, अंग्रेसों इस लड़ाई तो मुसलमान और हिंदू सब मिलका सिखो ने मिलका लड़ी थी. इसायों मिलका लड़ी थी. तब ही तो मुलको आजादी मिली। लेकिन इस कहानी का एक दूसरा पहलू भी है अमरितलाल नागर की जो किताब है उसमें इसका जिक्र है और उस किताब यानि गदर की फूल में लिखा है कि ये दोनों चाहते थे और उन्होंने मौलाना साब ने कोशिश भी की थी कि ये जो ये जो विवादे धाचा है ये को दे दिया जाए अब ये अब ये आभ ये अब देखे वाटसाब युनिश्ट्य में बहुत से कहाने लिखे जाती हैं हिस्टॉरियन जो होते हैं ना अमरितलाल नागर की किताब है थी कह जो इस्टॉरिय के किताबें हैं मैं डिसगरी करता हूं अब ठीक है उनका ओपिनि तो करिये ना, वो मौखा तो दीजिए, तो अगर मौलाना साब आज होते, तो वे मानते कि जो ग्यान वापी है, मत्वराय दे दी जाए, क्योंकि तब भी कोशिश कर रहे थे, अब आप देखे, ग्यान वापी के आप बात कर रहे हैं, यहां पर अधर साइड यह कहती है, कि हम हमारा पोजेशन हम से चीन लिया गया, 93 में, और हमारे पास 1530 के काख़ाथ हैं, बाबरी मस्जिदे मेरे पास, मैं 500 साल से नमास पढ़ रहा हूं, मेरा भी पोजेशन आपने चीन लिया मुझ से, यहां पर आपको इजाज़त मिल जाती है, और मुझे वहां पर नहीं मिलती अब आपको मालूम के मतूरा की आप बात कर रहे हैं, जो एग्रिमेंट 1960 में मुसल्मान और हिंदू पक्षमाओ, उस पर सिगनेटरी कौन था हिंदू तरफ से, मालविया साब ते, मदन मोहन मालविया, लेकिन बात तो आस्ता की है, ने, ने, इनसे बड़ा को हिंदू हो सक जमीन दी, आठ एकर जमीन दी, अब आप उसको, आप 2023 में आप खोल रहे हैं उसको, लेकिन आइसी साब अगर आस्ता के मामले, मेरे ख्याल से मतुरा, काशी और आयोधिया एकदम अलग हैं बाकी मंदिलों से, देश आस्ता पे नहीं चल सकता ना, कल अगर मैं पावर में आ और मेरे पास भी 300 MP आगए गलती से, मैं खाब में भी नहीं सोचता हूं, मगर कह रहा हूं, मैं कहूंगा मेरी आस्ता, क्या करेंगे आप, यही तो हम कह रहें ना, कि देखे, आस्ता पे नहीं चल सकेगा, यह तो hypothetical सवाल है, तो अदालत नहीं किया है, अरे अदालत, अदाल को छोड़ कर, जो भी religious place होगा, उसके character में, nature में तबदीली नहीं आएगी, तो पर यह सब क्यों हो रहा है, पर यह, आपे कह रहे हैं कि Muslim पक्ष को ठीक से सुना नहीं जा रहा, जी, आप कह रहे हैं कि Muslim पक्ष को ठीक से सुना नहीं जा रहा, नहीं, मैं यह कह रहा हूं कि जब खानून बना दिये तो खानून को फालो करिये, जब सुप्रीम कोट ने बाबरी मस्जिद, राम मंदर डिस्प्यूट में कहे दिया कि प्लेसिस ओफ वर्शिप टैक 91 बेसिक स्ट्रक्चर से उसका तालुख है, और नॉन डेटरोगेशन का वर्ड इस्तेमाल किया तो उसको फालो करिये ना, यानवापी पर तो अदालत का कहना है कि उसके दारे पर नहीं आता है, किसके? कानून के दारे में नहीं आता है, कैसे नहीं आता है? हमने जब पारलिमेंट में ये खानून पास कर दिया, सिर्फ इस जगा को छोड़कर, मैं तो वो भी गलत था, इस को छोड़कर सब डिस्टरब नहीं कहेंगे, तो क्या मतलब है फिर उसका? आप तो लॉयर है, आप तो लॉयर है, लेकि मुझे इस चीज़ बताईए, जब आपको अदालत की बात भी विश्वास नहीं तो बाबला कैसे सुलचेगा? अदालत की बात, देखे, अदालत के फ आप इस चीज़ रही या अदालत एंकी बात नहीं सुन रही, आप इतने बड़े बैरिस्टर लॉयर हैं, आप उनको क्यों नहीं सला देते हैं? अरे भाई, मुझे बहतरीन वकील वहां पर आर्ग्यू कर रहे हैं, अगर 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 प्लेसिज ओ वर्शिप अग्ड़ एक का तालुग भारत के बेसिक स्टॉक्चर से है, लवसे नॉन डिट्रोगरेशन उनने से इस्टमाल किया, तो फिर कोट्स को तो लोवर कोट्स को फॉलो करनी चाहिए, वाईसी जी लोग ये भी कहते हैं कि आप मामले को सुलजाते नहीं, कई बार भड़का देते हैं, जब नजर में या देश की नजर में, छेड़ समर अच्छा दिन था क्या, पुराने घाव को करना अच्छी बात है, वाई सुप्रीम कोर्ट को वादा करके, आपने तोड़ दिया, नहीं हाथ लगाएंगे, अच्छा है घावो को हरा करना अच्छी बात है, देखिए, जखम जो एक ऐसी मस्जिद है, जहां मॉब घुसके जिसने तोड़ दिया, मॉब ने तोड़ दिया, तो आप इंतजार करेंगे तोड़ने के लिए, मैं इंतजार नहीं कर रहा है, आपने बोला हो लाता है, मुझे तो विश्वास है है के लोगों में, देखिए, मस्जिद को कैसे त सरकारी था, आप बात कर रहे हैं, अनकंट्रोल क्राउड और लोगों की दोनों अलग चीज़ है, वो एक सरकारी था, आप तो आपको मॉब की जूरत भी नहीं है, गौर्मेंट खुद तोड़ रही है, ये आरोप है, ने अरे भाई, छे एक आरोप है, एक एंडीमसी का एक कोई आक नहीं है, कोई आक नहीं है, और एक अनकंट्रोल मॉब था, अनकंट्रोल मॉब महाँ पर आप कौन लेकर गए, मैं टीवी नाइन के दफ्तर पर एक मॉब को लालूँ, और अदालत फैसला करेए, ने सुनिये, हेमन साब का आफिस को तोड़ दूँ, और बोलो अनक हमें अदालत, बाकी जो मसले हैं मतुरा के वो अदालत, मेरा एक ही बेसिक सवाल है, हल्दवानी में अदालत, सुनिये, आप ही की जबान में, अगर ये मॉब 6 डिसंबर को मस्जिद को नहीं तोड़ता, तो कोट का फैसला क्या आता, बताईए मेरे को, ये तो हाइपोथेटिकल बात नहीं है, बिल्कुल जो हुआ न, आपने फेटकंपली कर दिया मेरे लिए, आपको नहीं लगता है लोगों की आस्था महत्पून है अरे भाई, आस्था से देश नहीं चलता मेरे दोस्त, सम्विधान से चलता है, अगर आप आस्था पे चलाएंगे तो पिर आपकी आस्था मेरे आस्था वड़ी कैसी होगी, पर देश तो हमारी देश में आस्था तो महत्पून है, आस्था सब है, मगर सम्विधान पर भरोसा होना चाहिए, अचा बता है, प्राण परचिछ्थान क्या था, सम्विधान था इस देश की आस्था ती, प्राण प्रशेश आयुध्या में अगर 49 में जीबी पंथ मुर्तियों को रखने की इजाज़त नहीं देते और नायर साब अपना इमांदारी से काम करते तो 22 जनवरी होता उससे पहली भी कई बार कोशिश वही है निहंग भी थे वहां कहां पर आयुध्या में इसा नहीं है कि जो आयुध्या का इतिहास है कि कौन थे आयुध्या का इतिहास 25-30-40 सा नहंग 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 लोग जो नहंग लोग मुर्ति पूजा करते अरे आप कैसी बात कर रहे हैं आप कैसी बात कर रहे हैं किताब लोग मुर्ति पूजा करते ही नहीं है नहंगों का एक बहुत मह अब से शिराजुद दौला को नुद्वसान पहुंचाने वाले मिर सादिक बहुत है बहुत से आस्तीन के साब है चलिए आस्तीन के साब अलग से बात की जाएगे एक ची बताईए आपको यह uniform civil court से क्या पती है ने भई uniform civil court में कार्थिक के को हिंडू undivided family में tax rebate मिलेगा मुझे नहीं मिलेगा यह कहा बात है? मुझे ही मिलना चाहिए? अगर अगर महिलाओं के अधिकार हो जाएं, बराबर हो जाएं तुसमे क्या पत्थिए? कैसे होंगे, बताइए? कैसे होंगे आप, बताइए तो नहीं नीकालेंगे आप और बतावर, बोलते हैं आप को मुसल्मानों में में विल के पावर में I cannot even exceed one-third आप नी चाहते है कि Reforms हो आप क्यों Reform करेंगे मुरा क्यों? सुनिए, आप क्या कर रहे हैं बताता हूं मानिया आप से मुराद जो BJP कर रही है आप Hindu Marriage Act Hindu Succession Act मुझ पर थोप रहे हैं आपकी morality मुझ पर क्यों थोपेंगे आप, मिसाल के तोर पर उत्राकंड की मिसाल ले लिजी आप, आपको मालूम उत्राकंड में आप बोरें के prohibition list बना दिये शादी की आप, के पिता के तरफ, मा के तरफ, आपकी morality मुझ पर क्यों थोपेंगे आप, भई मैं right to choice Supreme Court ने कह दिय right है, उत्राकंड में आपने कह दिया के prohibited list बना दिया आपने, वो कैसे होगा बताईए, अच्छा आप उसमें property का division, distribution पे एक الزाम लगाते, ने, मुसल्मान की बेटी को भाई के बराबर हिस्सा नहीं मिलता, ये, ये क्यों नहीं बोलते के मुसल्मान की बेटी को अपने instances है, जहां पर मुसल्मान बेटी को भाई से बढ़के मिलता है, ये भी नहीं बोलते हैं, अच्छा, uniform civil court की आप बात कर रहे हैं, अरे भाई, आप उसमें उत्राकंड के latest है, उत्राकंड में आप tribal को क्यों निकाल दिये, तो uniform कहा हुआ, article 25 के तहद, एक तो आप आप निकाल दिये, ट्राइबल को right to equality का violation है, और फिर आप उसमें कह रहे हैं, कहे का exception दे रहे हैं आप, तो पूरा मकसद क्या है कि आप अअ가 अअध踏, ये क्या लिए क्या रहे हैं फिर आप ये क्या ले क्या रहे हैं, आप अधा इए, Central Act है नब prohibition of child marriage government का data है 12 लाग child marriages हुई last data जिसमें से 84% तो हिंदू भाई बहनों की हुई खानून से child marriage खतम होने वाला नहीं है ये एक social evil है मगर आप तो खानून बना दिये अच्छा और एक बात मैं इसका मतलब है मैं आपको नहीं रोक रहा हूँ मैं आपको बोल रहा हूँ खानून बनाए भी तो आपने कौन सा पहार खोद कर क्या निकाला चुहा भी ने निकाला आपने अच्छा और एक बात child marriage act जब होती है वो voidable होता है आपको UCC से आपती है आपको C.A. से भी आपती है बिल्कुल है क्यों अरे भाई जमूरियत है क्या डिक्टेटर की हुकूमत है यहां पर यह तो डिमोक्रिस्टी है लोग तंत्र है डिफरेंस और उपीनन होना चाहिए आपको नरेंदर मोडी बोलेंगे मोडी का नाम तो लेने दीजिए मैं बोल रहा हूँ ना मुझे आपको क्या होगा रुकिए पूरा नाम लीजिए अच्छा आप दरेंदर मोडी बोलीजिए उसमें कोई दिक्कत नहीं आप से यह कह रहा हूँ कि दिक्कत क्या है C.A.A. से C.A.A. से दिक्कत यह है कि यह मजब की बुनियाद पर बनाया गया देश के सम्वीधान में आप मजब की बुनियाद पर कैसे बनाते हैं अब लोग बोलते यह OAC क्यूं अच्छा भई आसाम में सुप्रीम कोर्ट मॉनिटर्ड नर्सी हुआ आप हेमान तो 200 शर्म एकसेप्टी नहीं कर रहे है पर C.A.A. से किसी मुस्लिम की नागरिता कहां जा रही है सुनिये आप बताईए मुझे कहां जा रही है पर्सेक्यूटेड हिंदू को दगे मिल रही है अच्छा एक दिल पर हाथ रहा दिमाग से बताईए चलिए ने ने एक जी बताईए मैं तो आफगानिस्तान भी क्यों मैंने देखा देखिए वहाँ सिख थे कम हो गए पार्टिशन के टाइम पे कितने हिंदू थे पाकिस्तान पे सब को पता है अच्छा कम हो गए अच्छा सब को पता है तो अगर पर्सीक्यूटिड है अच्छा आप आप पूछ लिए ना अगर पर्सीक्यूटिड हिंदूस को अगर देश में जगे मिल जाए तो उसमें दिक्कत क्या बस देखिए कोई मैं इस बात का मुखालिफ नहीं हूँ कि पाकिस्तान से अफगानिस्तान से बंगलादेश से स्री लंका से बर्मा से हिंदू भाई बहन सिक क्रिस्टियन आ जाएं क्या आप ये कहना चारे हैं कि इस खानून से पहले वो लोग नहीं आते थे इंडिया को और ये खानून क्या कर रहा है कि डिसम्बर दो हजार चौदा के बाद किसी को नहीं देंगे नहीं आएंगे अब चौदा के बाद अगर हमारे हिंदू भाई पाकिस्तान नहीं देंगे आप हमारे पास लॉंग टर्म वीजा का प्रोविजन है लॉंग टर्म वीजा के बाद उनको citizenship देने का अख्तियार है BJP यह बोरी किसे पहले कोई था ही नहीं प्रोविजन क्या बहुत कर रहे तुछ पर आप बहस कीजिए amendment लाइए आप उलिये किसे tweak किया जाए सुनिए सुनिए मेरा खतम तो करने दीजिए अब आप करें कि नागरिता क्या खत्रा है आपको देखिए CAA को अकेला नहीं देख सकते NPR और NRC के साथ जोनना पड़ता उसको आपको NRC भी क्या कर रहते भई आप देखिए ना मनीपूर पर इतना आपने मनीपूर पर इतने इंटेव्यूस दिये करने देंगे या अपनी बात करेंगे अच्छा चलिए बात की जो NPR, NRC आप सेंसस नहीं कराते आप सेंसस नहीं कराते NRC जब होगा तो मुझ से कहा जाएगा कि अपने दादा का बच सेडिफिकर लाओ आधार कार्ड ये उस आधार कार्ड को पढ़ा अपने उसमें लिखावा है कि इस नोट प्रूफ ऑस इडिजिएंशिप कितने लोगों के पासपोर्ट है भारत में पांच फीसद मैं बता रहा हूँ आपको यही तो चीज़ इसकी हम मुखालिफत कर रहे आप रिलिजिन का लफ निकाल दीजिए CAA में करिए कौन रोक रहे हैं कौन रोक रहे हैं इनको आप रिलिजिन की बुनियाद पर खानुन मता बना रहे अच्छा और एक हैरत की बात सुप्रीम कोर्ट मॉनिटर्ड NRC आसाम में हुआ क्योंके हेमन तो बिस्व शर्मा की जो दिली खायश थी उसमें ज़्यादा मुसल्मान नहीं आए वो ले मैं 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 मानता उसको क्यों नहीं मानते हैं आप सुप्रीम कोर्ट मॉनिटर्ड है ना वो तो तो CAA को ये रिलिजन की बुनियाद पर बनाया गया गलत है आप पाकिस्तान बंगलादेश से जो हमारे हिंदू पर्सिकूडट भाय आ रहे सिक आ रहे दीजिए पहले भी खानून था तीसरी बात ये कि CAA को अकेला मत देखिए NPR NRC से जोड़ कर देखिए तब आपको समझ में आएगा ये ठीक पर आप हर चीज़ को फिर मुस्लमानों खिलाब साजिश क्यों बोलते हैं बिल्कुल है क्यों नहीं हो रही है बिल्कुल है अच्छा आपको मालूम के पंडित नहरू के जमाने में कितने लोगों को बंगलादेश बिज़ा दिये थे माने पाकिस्तान उसक्त बंगलादेश नहीं बनाता क्यों बनाए थे इसी वज़े से बिज़ा दिये थे ये एक हिस्ट्री है ना दूज के जले छाज को भी फूक फूक कर पीते है चलिए ठीक है आये शुद राद नितिगी बाद की जाए शुद राद नितिगी ओईशी साब ऐसे बहूं किस के साहते हैं इक पूक मेहबूबा ना दूज के दूकान भी ठीक मेह देखिए आप दूसरा आप बोलेंगे आप बोलेंगे मुझे क्या है आप ने बोलें महभूबा के पास नहीं जाओंगा महभूब से दूर होंगा यह दुकान भी ठीक नहीं है ने ने हम जहां खड़े हैं अच्छी जगा खड़े हैं जमीन हमारी मजबूत है अब जो लोग जहां खड़े हैं जो दुकाने खोल रहे हैं वो बता दें क्या करेंगे एक सो पचैसी लोग सबा सीट में से आप सुछ uniform जीते हैं अब हिमाचल में आपकी सरकार जाने पे आ गई अब हिमाचल में सरकार अभी लेटेस न्यूस हिमाचल में सरकार जा रही आपकी तो आप आप जमीन अपनी खो रहे हैं और आपको सिर्फ फिकर क्या है मुस्लिमोड, मुस्लिमोड, मुस्लिमोड और मुसल्मानों को लगता है बहुत बड़ा भोचाल हो जाए, कुछ नहीं होगा इसलिए हम बोल रहे हैं कि भाई आप अपनी पॉलिटिकल लिडर्शिप को बनाएए और आगे लेकर चलिए ये पैगाम दिया जाता है मुसल्मानों का भी भी दिया जाता है पहले भी देते थे कि बस हमारे गले में एक साम डाल दिये बस नाश्टे रहो, सेकुलरिजम का नाम लेकर का सेकुलरिजम है जो सम्वीधान का सेकुलरिजम मैं इसको मानता हूँ, मानता रहूँगा ये political secularism काई का secularism है अशोक राओ चौहान जो मुझे गाली देते थे बीजेपी में चले गए बताईए कौन-कौन चले जा रहा है बीजेपी में कौन सा secularism है बताईए अजीद पावार बीजेपी में चले गए अभी बहुत से लोग जाने वाले हैं सोना में लेकिन आप पे भी आरोप लगता है कि आप भी secularism के हाथ मजबूत नहीं करते हैं आप वहाँ-बहाँ टिकेट दे दे देते हैं जहां the so-called जो कहते हैं कि बीजेपी के लाफ पार्टी हैं यहां से इंपरिकल डेटा रखके बात करेंगे लोग सवा की तीन सीट में लड़ता हूं और मोडी 306 जीट जाते हैं मेरी वज़े से और जो 400 लड़ते और 50 पे आजाते वो दूद के दुलेवे हैं मेरा नाम असरुद्दीन है इसलिए मुझे गाली दी जाती है और जो लड़ते हैं यूपी में 400 सीट जीतते हैं दू और एक उनको कुछ नहीं बोलते हैं मैंने आप से मुराद दूसरे लोग जो हमको गाली जेते किशन गंज का दर्द भी तो समझे किशन गंज का दर्द तो समझे अरे मैं पिछले बार भी किशन गंज लड़ा था तीन लाक ओट मिले हमको एक ही सीट कॉंग्रेस जीती गडबंद जीता किशन गंज हमारे हम बीजेपी नहीं जीती हमारे टिकेट आपने किशन गंजी अनॉंस कर दिया हम लड़े हैं वहाँ पर अच्छा और एक बात सुनिए बिहार के चुनाओं में मेरे पांच एमेले जीते सीमांचल की जंता को सलाम सबसे बैकवर्ड एरिया भारत का उन्होंने मेरे पांच विधायक को जीताया चार विधायक को आप खरीद लिए और अब टेजस्वि को मालूम हो रहा है कि क्या होता है पाउर लूस करने का मतलब लोग कहते हैं कि आप Ogovaisi साहब ढिखते हैं BGP से लढ़ते हुए लेकिन वो लड़ कॉंघर्स से रहें किस से लड़ते हैं ढिक तो रहें BGP से लड़ते हुए लेकिन लड़ काउंग्रेस से लेए इसे लिए टोल गेट के पास मेरे मुझे पर छे गोलियां चलाई गई थी मैं बोला था कीसो को चला दो बैटा गोली क्या बात कर रहे हैं आपके यारी बीजे पीसे गारी पर गोळियाँ चली बहुत कुछ लेना देना है अपको नहीं कि तगए है है सवाल में आपसे पूछ रहा हूँ के आप नोग रहा है याप मुदी खिलार व्रते दिखते हैं पर लडाई आपकी कंग्रिस से लड़ाई देखे लड़ाई तो सबसे है अचा राहूल गांदी भी कहते हैं आप पर बोले कि आप मैं बता रहा हूं यह राहूल गांदी भी कहते हैं अचा आप जब यह पार्लिमेंट में डिबेट हुई थी 22 जनवरी के बारे में आपको चाहिए था कि अपोजिशन लेडर तो हमारे मुसलमानों में क्या होता जब खाजी सहाब और दो गवाद दूलन से जाकर पूछते कि आपकी रजामंदी है इस लड़के से शादी करने के लिए तो बाद लख दूलन शर्मा कर खामोश हो जाती है तो उसकी खामोशी को रजामंदी की तो पर लिया जाता है तो आप बाराक ओबामा कैसे लीडर थे आप पूछे कि आप कैसे आंकर हैं बोलूगा मैं कुछ ने नी वो तो आप कभी भी भी बोल सकते हैं आपको तो 20 साथ से जानता हूँ मुझे ज्यादा मालूं मैं मैं ट्विंक्वल ट्विंकल लिटल स्टार हो बड़े लोगों मैं क्य कि मिलारे मिजह एक चीओ आर्विंध के धिवर आपको बीजेपी का छोटा रीचाज बोलते हैं हां बिलकुल है छोटा रीचार आप बोल रहें तो मानता हूं मेरे कहने से क्या होता है वो तो एजीवाल कहरे है पो बहुत किblowing रहे हैं वो और आप भी कहते हैं के जीवाल को छोटा रिचाड ने वो उनकी एजंडे में 370 का मामलाया यह सपोर्ट किये उनका जो एजंडा है वो सौफ्ट हिंदुत्वा नहीं है अक्च्वल हिंदुत्वा फॉलो कर रहे हैं केजरिवाल धकी चुपी बात कहा है यह सब जानते हैं लोकसभा चुनाफ जादा दूर नहीं है आप किसी से गटबंधन करना चाहेंगे ने हम तो बिलकुल करना चाहें दुकांदार के पास भी जाएंगे पिर आपने वो चौकिदारी वाली बात भी जाएंगे किसके पास आप जनता के पास जाएंगे जनता के आवाम के पास जाएंगे अपनी बात रखेंगे रखते आए रखेंगे अगर इंडिया आपको न्योता देता है इंडिया गट बं है मैंने पेर माने बकिट बकिट भर करके गाली देती हमको रोज तो आप बुलाएंगे तो नहीं मालूम बुझे मालूम अगर बुला लिया तो दिल पसी जैगा आपका दिल पसी जैगा आपका निया आप ऐसा बोड़ रहे हैं कि जवानी में कोई दो लोग महबत करते को बर हैं आपका अल्टिमेट हैं क्या है बीजेपी को पावर से बाहर रखना या कॉंग्रेस को सत्ता से दूर रखना देखे भारत की जमूरियत उसी वक्त कामियाब होगी जब हर समुदाय को उसका हिस्सा मिलेगा पॉलिटिक्स में सोशल लाइफ में यह हमारे जो बुजरुक थ उस खाब को पूरा करना है कि सब को हिस्सा मिले बराबरी का हिस्सा मिले तो वही उसी खाब के पीची है हम दोड़ रहे हैं कि हमको हिस्सा मिलना चाहिए अगर हिस्सा नहीं मिलेगा तो पिर जमूरियत कामियाब जमूरियत कैसे रहेगी कामियाब जमूरियत नहीं रहेगी लोग तंतर कामिया आप नहीं रहेगा आपके पास कोई प्लान है मोदी को हराने का कोई बिग पिक्चर जी से कहते हैं बड़ी स्कीन कोई एक अंडरस्टेंडिंग क्योंकि ऐसा लग नहीं रहा है कुछ ऐसा होगा आपके पास है कुछ आप जो प्राइम मिनिस्टर बनना चाहते हैं उनसे सवाल करिये आप नहीं मुझसे सवाल मत करिये ये आप नहीं हम नहीं चाहेंगे कि तीसरी मरतबा भार इस अजीम मुल्क के वजीर आजम नरेंदर मोडी दुबा तीसरी मरतबा बने मगर जिनको प्रधान मंतरी बनना है जो प्रधान मंतरी बनने का खाब देख रहे हैं उनको वो लोग क्या कर रहे हैं उनसे पूछिए उनसे पूछिए कि आपके पास क्या ब्लू पिरिंट है पर आप खाब नहीं देखते mover and shaker का, प्रधान मंत्री बनने का हर politician मनना चाहता है, टॉप post पे जाना चाहता है नहीं मेरा नहीं है, मैरा नहीं है मैरा विलकुल नहीं है, मैं जा हूँ, खुश हूँ मैं जो काम कर रहा हूँ, मेरी लड़ाई वो ही है, मेरा वो, दिखे ये, ये सब बड़े-बड़े लोगों के खाब होते है, मेरा खाब नहीं है आपका खाब क्या, चलिए वो बताइए बता दिया आपको, और क्या बोलूगा मैं यही खाब है, खाब यही है, खाब नहीं कोशिश है खाब उंचे देखना चाहिए उनसको पूरा करने के लिए मेहनत करनी चाहिए मगर ये खाब नहीं है कि दिल्ली के गलियारों में आकर बैठना वो मेरा खाब नहीं है आपकी पार्टी इन लोग सभाज जुनावों में कितने उमीदवार होता रहेगी, कितने कैंडिट्स देगी क्या सोच है आपने कम से कम पार्टी में भी डिसकेशन चल रहा है बहुत से जगाओं से यूपी से, बिहार से, महराश्त्रा से मध्यपरजेश से करनाटका से लोग बोर रहे हैं इस वक्त पर यहाँ पर बैठकर टीवी पर बोलना गलत होगा आपने पिछली बाद गट बंधन करने के भी कोशिश की ती जैसे सापा से बातचीत भी चली थी आप लखना हुआ थे एक प्रेस कॉन्फिंस रिवी ती शाद अगर मुझे याद है आपने अट्रेस किया था वो बातचीत तो बहुत चली यूपी में कोई छोटी पाटी उसे गट बंधन देश भर में होगा बिलकुल होगा कुछ ना कुछ होगा कहा होगा महराश्च में करेंगे क्या अभी तो सब चीज बोल दिये तो पिर कैसा अखलेश से करेंगे अखलेश से अरे वो वो उनको मालूम वो तो उदर बैट गई जाकर अब क्या करेंगे किसे भी नहीं करेंगे वो निवा पिछली बात बात तो बनी गई थी ऐसा लग रहा था कोशिश तो आपने पूरी की ने अब देखे अब यह बहुत सी बाते हैं जो आवामी पब्ली के नहीं बोलना चाहिए किसी पुलिटीशन को लेकिन फिर भी थोड़ा सो तो बताईए कि आप कहां कहां कोशिश करेंगे गटबंधन की अब बताजी ना इतने स्टेट बताया देखिं क्या होता भी नहीं ठीक बताईए एक आपने महराश बोला दूसरा अब कोशिच प्रपोजल बाची पाटी में बा सवाल पूछा था मैं इसी मन से उस सवाल को दोहराना चाहता हूं आप बच्चे हो गए छोटे आप नहीं बच्चे निए बात बड़ी थी और बच्चों की बात भगवान की बात भी कही जाती है और आपने उसका बहुत शांदार जवाब दिया तो वही जवाब सुन पूरी बात सुनाइए पूरी बात बताइए क्या सवाल था ओर आपको याद होगा क्या है वो उन्होंने उस बच्चे ने आपसे सवाल पूछा था कि असादुदी निवाइसी पाकिस्तान के मुसलमानों को अपना भाई मानते हैं या नहीं यह सवाल था अब यह देखे आ अजादी मिली और 2024 में आप मुझे से पूछ रहे हैं तो हमने जिना के टू नेशन थेएरी को रिजेक्ट किया तो यह सवाल पूछा ही नए जाना चाहिए था हम एक मुसल्मान से क्योंकि हमने टू नेशन थेएरी को रिजेक्ट किया और इस सर्जमीन को हमने अपना वतन मान तो यह बात गलत है हाँ तालुखात हर पडोसी से अच्छे होने चाहिए मगर इसका जो इनवर्टेट कॉमास में आप जिसतार लेकर जा रहे हैं मैं तो राष्टबाद की आपका जवाब राष्टवादी जवाब था जवाब था अच्छा था खटा था थान्यको स्र नियुक आपको के शर नियुक पूछर यह शाः बोला धे points नेडिने हम हम हम्हमारे बुजरूरवाओ ने पाकिसटान अपिनवेडने कहा था जब कस करेंगा आपने बोला था तुसको दोराने में किया देख बोल दिया क्या क्या शड़ों के लिए हमारे साथ रहे हमारे मैनेजिंग एडिटर पारितोष चातुरवेदी आपका सम्मान करेंगे शॉल्दिक। TV9 भारत वर्ष सत्ता समेलन के मंच पर अब वो हस्ती आ रही है जिसका सिर्फ यहां मौजूद मेहमानी नहीं TV9 भारत वर्ष के करोडों दर्शक सुभा से इंतिजार कर रहे हैं एक ऐसे राजनेता जिनके पास हर सवाल का जवाब है जो सत्ता पक्ष को सडक से संसत तक अपने ही अंदाज में ललकारते हैं कौन है वो कोई अंदाजा लगाएगा चलिए इस स्क्रीन पर उनका एक छोटा सा परिशे देख लेते हैं कॉलेज के दिनों में क्रिकेट के तेज गेन वाज रहे असदुद्धी नोवैसी राजनीती की पिछ पर भी बयानों के बांसर के लिए मशूर है और जोरदार तालियों से स्वागत करिए देश के लोकसभा सांसद बेजोर वक्ता AIMIM के चीफ असदुद्धी नोवैसी का जिन से सवाल जवाब के लिए मैं मंच पर बुलाना चाहूँगा मेरे सायोगी कार्थिक शर्मा को तालिया रुकनी ने चाहिए एक पर जोरदार तालियों से स्वागत हो AIMIM चीफ और सांसद असदुद्धी ओएसी जी का कैसे हैं आप आपने देखा प्रोग्राम का नाम All India भाईजान पसंद आए आपको आप लोग बदनाम करने पर तुले वें तो कुछ नहीं कर सकते हैं नहीं मैंने तो बड़े प्यार से भाईजान बुला आपने 2008 से अब तक 11 राज्यों में अपनी पार्टी पहुंचा दी दिली पर नजर है नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है दिली पर नजर नहीं है मेरा देखे कोई पॉलिटिकल पार्टी का एक नैच्टरल एक्सपैंशन का प्लान होता है तो हमारी पार्टी की भी हम कोशिश कर रहे हैं कि और इससे भारत की लोकतंतर मजबूत होगा डेमोकरिसी मजबूत होगी उसकानदरा परदेश में कि मैं अब उसको आगे लेकर जा सकता हूँ तो करेड़िट उनको जाता है पर कुछ लोगों को दर्द भी है इस बात कि आप मजबूत हो रहे हैं वो कमजोर हो रहे हैं जहाँ पहुंचते हैं वो सत्ता से दूर हो जाते हैं तो कॉम्पूटिशन ह पड़ेगा कभी मैं कभी मैं नहीं जीता हूँ को दूसरा जीता है तो इसमें तो कोई किसी ताजूब की बात नहीं होने चाहिए उसमें सबको मेहनत करना है काम करना है अवाम का दिल जीतना है आपकी fan following तो बहुत है चाहिए हो हैधरवाद में हो कश्मी में हो दिली में हो इसका सिक्रिट क्या है सब इसमें देखे ये बात सच नहीं है क्योंकि अगर इतना फालिंग होती तो मैं कई चुनाओ जीट जाता तो लोग सुनते हैं मगर अभी बहुत मेहनत करना है बहुत कामियाबी हासिल करना है बहुत से मनजिलों को पाना है तो अभी लड़ाई जारी रहेगी जुदे दोहेच चलती रहेगी तो इस पर मैं खुश नहीं हो सकता हूँ बगर बहुत आगे जाना है खुशिश करते रहेंगे कुश लोग कहते हैं कि OIC साब की डबल पावर है तो इलेक्शन लड़ना है तो अपनी आप जब तक आप इलेक्शन नहीं रड़ेंगे तो आप अपनी ताखत कैसे दिखाएंगे आप अपनी पार्टी की स्टेंड कैसे दिखाएंगे तो इसलिए हम इलेक्शन लड़ते हैं और बहुत से बार कामियाभी नहीं मिलती मगर हम लड़ते हैं एलेक्शन ताके हमारे हमारी सफर को हम जाई रख सकें और आज नहीं तो कल मिलेगे कामियाभी एक चीज़ बताए कि अखिलेश मंता और कॉंगेस के कही निता आपको सोशल मीडिया स्टार बोलते हैं हैदराबाद में रॉक स्टार ये लोग कहते हैं आप सोशल मीडिया स्टार सही बात है नहीं चलिए कुछ तो मार्ड दो लिये हैं इनका बड़ापन है कि मुझे कुछ मान लिये लोग कि मैं कुछ हो अच्छा ये पूरा किसान अंदोलन चला वाईसी साब आप नजर नहीं आए किसान अंदोलन में तो ये तो एपॉलिटिकल अंदोलन है और हम सब लोग उसकी ताईद कर रहे हैं सपोर्ट कर रहे हैं उनको तो उसमें जाकर खामखा हम लोग माहौल को क्यों खराब करें वो लोग कर रहे हैं हाँ उनके डिमांड जो है वो जस्टिफायबल डिमांड से हैं और सरकार को उसको मानना चाहिए कुबूल करना चाहिए और यहम बोले हैं और फिर से बोल रहे हैं OVICS आपको एक मैं मसले पर लाता हूँ नारास्त है आप यही बात नरेंदर मोटी के बार में क्यों ने बोलते हैं देड़ घंटे का भाशन दिये जब जीवी पंट ने मस्जिद के अंदर मोर्तिया रखने की जाज़त दी 22 जन्वरी की बुनिया तो 6 डिसंबर को डाली गई तो यह बिलकुल सच है और अगर 6 डिसंबर नहीं होता 22-23 डिसंबर की रात में 49 में मस्जिद में मोर्तिया नहीं रखी जाती तो 22 जन्वरी मुम्किन था के बताईए आप लेकिन YC साहब यह जो मंदिर बना है वो तो कोट के आदेश से बना है और उसका दूसरा पहलू भी है मस्जिद की जगे भी है कोट इसलिए तो हमने डिसगरी किया था सुप्रीम कोट के जज्जमेंट को कि सुप्रीम कोट ने यह कहा कि हम आस्था की बुनियाद पर यह फैसला दे रहे हैं और वही सबसे बड़ा आज प्राब्लम बन चुका है और कल भी बनेगा क्यों कि अगर आप आस्था को फैक्टर बनाएंगे तो फिर एविडेंस का क्या होगा अगर कोट आस्था के फैसले करेगा तो फिर आपकी आस्था मेरी आस्था से बढ़के कैसे होगी बताइए आप वो तो खलित है वो इसलिए हम यगिनन सुप्रीम कोट अपैक्स कोट है आखरी कोट है और जिस्स जेस वर्मान ने कहा था सही कहा था कि सुप्रीम कोट इस सुप्रीम बट नोट इन्फैलिबल तो वो फैसला बिलकुल जो फैसला आया था वो आस्था की बुनियाद पर था और जिस बात का मुझे खच्छा था डर था कि ऐसे कई इशूज ओपन हो जाएंगे अब इशूज ओपन हो गए आपका अब्जेक्शन किस चीज़ पर है वाईसी साब आपका अब्जेक्शन राम मंदिर पर है या उससे जुड़ी आस्था से है मेरा अब्जेक्शन इस बात पर है कि 6 डिसंबर को सुप्रीम कोट को वादा करकर वहां पर अड़वानी और जितने बीजेपी आरेसस के नेता थे उन्होंने सुप्रीम कोट को वादा किया था कि हम मस्जिद को हाथ नहीं लगाएंगे और मस्जिद को उन्होंने शहीद कर दिया डेमॉलिश कर दिया और तर्फ तमाशा यह है किसी एक का भी कन्विक्शन नहीं हुआ उसमें इसी एक का भी कन्विक्शन नहीं हुआ अगर जीबी पंथ उस वक्त उन मूर्तियों को हटा देते और बोलते के नहीं यह गलत हुआ है 145 CRPC इस्तेमाल कर लेते तो यह इशू नहीं बनता आप बगएर मुस्लिम पश्कस्व ने 86 में ताले खुल दी आप तो यह तो एक नाइनसाफी की एक पूरी लिस्ट है तो यही हम बता रहे है क्यों किसी मंदिर के उपर हमारे को गुस्ता है भाई यह मुल्क जैसा भी आपने कहा यह मुल्क की खुबसूरती इसके डैवर्सिटी है इसका प्लॉर्लिर्जम है इस देश का कोई मजभ कभी था नहीं ना कभी रहेगा यह देश तो उन लोगों भी मानता है जो किसी भगवान या ल्ला को नहीं मानते तो इस देश को अगर आप एक समुदाए रिलिजन से जोड़ देंगे तो यह दो समीधान के खिलाफ है लेकिन असादुदीन जी अगर आप एक बात कह रहे हैं कि एक धरम दूसे धरम से बड़ा नहीं होता लेकिन आप सांसद हैं आपने सांसद में जब भाशन दिया तो आपने कहा है आप राम के सम्मान करते हैं और दूसरी तरफ आपने बाबरी मस्जिद जिन्दाबाद बुला हाँ बुरी बात क्या है उसमें मैंने कहा कि मैं नातुराम के खिलाफ हूँ आप खिलाफ हैं नातुराम के सब को होना चाहिए नातुराम खिलाफ और बाबरी मजिद जिन्दाबाद बुलना गलत बात क्या है बाबरी मस्जिद को तो मंदिर तोड़कर नहीं बनाया गया सुप्रेम कोट ने कहा बिलकुल सुप्रेम कोट ने कहा कि वहां पर मंदर तोड़ कर नहीं बनाया गया तो ये argument जो BJP जूट पेला रही थी, कि मंदर तोड़ कर मसजिद बनाया गया, ओतो सुप्रेम कोट ना कार दिया अच्छा आप बताईए BJP को राम मंदर गब याद आया पालनपूर का रिजलूशन 1989 में पास किया उससे पहले तो नहीं हुआ RSS बनी 1925-25 में जब उन्होंने बात नहीं कि विश्वा हिंदू परिशद बना 1960 में वो नहीं बात किये महात्मा गांधी से लेकर सरदार पठेल से लेकर के मुंशी से लेकर बाल गंगादर ठिलक से लेकर मालविया साहब से लेकर किसी नहीं बात नहीं कि वहाँ पर आप 89 में पालनपूर रिजलूशन पास करके आपने कहा कि मंदिर को तोड़कर मस्जिद बनाई गई वो तो डिस्प्रूव हो गया लेकिन राम मंदिर का अंदुलन तो बीजेपी से पुराना है वो तो सबको पता है पहिमन जी किताब भी पढ़ लीजे का दाइस सो साल पुराना है अठारा सो लीगल फाइट चल रहा था अठारा सो 1875-80 में मस्जिद क साम में चबूतरा था मस्जिद पर जगडा नहीं था वो चबूतरे पर जगडा था वो ही तुम बता रहें आपको लेकिन वह आस्ता की भी तो बात है वाईसे साथ चबूतरा बाहर है भाई मस्जिद में अंदर तो नहीं था आपने चबूतरे को छोड़कर मस्जिद के अ मनवाई हो जाता, जैसा कि बोला जा रहा था सकीदाशक में कि वापस कर दिया जाए काशी, मत्रा, अयुध्या, तो बड़े मसले हल हो जाएंगे ने ने आप सब चीज ले लीजिए ना वो दो क्यों लेते हैं आप, सब ले लीजिए कुछ बाखी मत रखी आप कोई रूल ओफ लॉर रहेगा नहीं रहेगा बताईए आप अब आप कहेंगे कि भाई वो आस्था की बुनियाद पर हम दे दिये यहां पर क्या वो भी आस्था बोल देंगे आप वहां पर भी आस्था बोल देंगे तो फिर समईधान किस लिए है पर कोट किस लिए है एविडेंस किस लिए है सब दे दीजे फिर आप खतम कर दीजे दो पे क्यों रुकते आप सब ले लीजे अच्छा चलिए आपने संसद में मौलाना आमिर अली और बाबा राम चलंदास बाबा राम चलंदास तो हनमान गड़ी के है बाबा थे इन दोनों ने मिलकर अंग्रेजों के खिलाफ लड़ी लड़ी इन दोनों ने मिलकर एक मौलाना है एक हनमान गड़ी के पुजारी है इन दोनों ने मिलकर ये खुबसूरती है इस देश की और फिर उसमें मैंने अपने स्वीच में उनका भी जिकर किया था कि अच्छन खान और शम्बू प्रसाद एक को जला मुसल्मान की लाश को अंग्रेशों ने जला दिया और शम्बू प्रसाद साब की लाश को दफना दिया और किसी ने जाकर बोला कि हम नहीं चाहिए हम यह वैसे इंदुस्तान चाहते हैं यह महबत के मजाहिरे थे इस देश के लिए और अंग्रेशों ने जो नफरत नाइन सत्ता के समेलन में आप हमार साथ जुड़े हैं उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया प्लीज बी सीटेट नाओ ऑजिए अच्छिक जुड़े प्लीजा प्लीज चाहिए हैं यह लिए इस धन्माइट अच्ट्ट नाइब बीस प्लीजेश ऑ्लीज़ में अव्या यह प्लीज ऑ्लीज़ सिटेट विए प्रहिए और विए सेक्ता की शूरवाथ कि इसेदट पर बचुटे अब प्रूप की अपिसे इसे परवाथ जाए जाली जाए जाए जाल्डी आप लोगा लिए सीट पर बाट जाए कि कि वारे बेहत खास पांवान अगले सेश्ट पर जाए पाराड जाए जाए और आप दो हजार चॉबिस के चुराव पर एक सार्थक चर्चा, देश के विपक्षी दलों के सबसे बड़े गड़ बंदन, इंडिया के घटक दलों के साथ, क्या है उनका प्लान, क्या है उनका एजन्डा और कैसे वो लोकसभाद चुराव में उत्रेंग? बिल्कुल, ये कई बड़े और दिल्चस्फ सवाल हैं और ऐसे में हमारे साथ तीन खास महमान, तीन खास चेरे इस वक्त जोइन कर चुके हैं, जोड़दार तालियों के साथ स्वागत कीजिये, कॉंग्रेस के नेता, पवन खेडा सरका, दिल्ली सरकार की मंतरी, आतशी का, औ प्रोफेसर नवल किशोर का, आप तीनों का स्वागत करते हैं, और इस सेशन को मॉडरेट करने के लिए, गौरव को मंच पर बुलाना चाहेंगे, गौरव, ओर चेरे, थैंक्यू सुर्भी, थैंक्यू प्रतिमा, आप सभी लोगों से गुजारिश है कि अपने अपना स्थान ग्रहन कर ले, हम यह सेशन शुरू कर रहे हैं, और जैसा कि पैनल देखकर ही आपको लग रहा होगा कि बहुत धुआधार सेशन होने वाला है अब, और इसलिए, हम सब एक हैं, यानि इंडिया गठबंधन की पवन जी, सबसे पहला सवाल तो, आज जो कुछ हो रहा है, या जो कुछ मिछले दिनों हुआ, इंडिया गठबंधन में चल क्या रहा है, पवन जी, आपको पता है क्या कि, शिवसेना, एकनार्च शिंडे जी की जो शिवसेना है, जिसको मैं नकली शिवसेना कहता हूँ, उसको BJP कितनी सीटें देने वाली है, नहीं मालूम है, आपको पता है कि BJP अपने बाकी NDA पार्टनर्स को कितनी सीटें देने वाली है, नहीं मालूम, इंडिया गठबंधन ने आम आदमी पार्टी के साथ कितनी सीटों पे हम च ने बोखबंदन उन में से अगर कोई चल रहा है तो वो सिर्फ इनडिया घडबंदन चल रहा है एंडिये तो अभी अभ हुआ है, कुछ पता ही नहीं चल रहा है इंडिये का नहीं मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि जब हम बात कर रहे हैं तो राजसवा चुना हो आज और हिमाचल उत्तरप्रदेश इनसे जो खबरे आ रहे हैं वो आपके लिए अच्छी नहीं है इसलिए मैं पूछ रहा हूँ इंडिया गटबंदन चाहे वह समाज जगें हमारे कुछ लोग दबाव में आये होंगे और वहाँ गलत वोट दे दिया होगा समाजबादी के साथ भी ऐसा हुआ यही बात करनाटक में भाजपा के साथ भी हुए तो आप कह रहे हैं सब कुछ ठीक है देखे जाईए देश में सब कुछ ठीक नहीं है देश की रा क्योंकि देश की राजनिती आज इस मुकाम पर खड़ी है जहां अगर आज हम नहीं मिले तो ये लोग सब हमें माफ नहीं करेंगे आतिशी मेरा अगला सवाल आप से है पावन जी तो बड़े कॉन्फिडेंटली कह रहे हैं कि हम सब एक हैं हमारा सेशन का नाम भी है हम सब लेकिन वाक़ी आप लोग एक हैं क्योंकि जब मैं ये बोलता हूँ तो दिल्ली में तो आपकी सीट शेरिंग होती है पंजाब में आप अलग अलग लड़ रहे हैं कि किसी भी गठबंधन का कोई पुलिटिकल पर्पस होता है और मुझे लगता है कि पुलिटिकल पर्पस है आज के दिन भारतिय जनता पार्टी को हराना इस देश के समविधान को बचाना और मुझे खुशी है इस बात की कि के कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी दोनों ह या एक स्टेट में अलग अलग चुडाव लड़ने का फैसला हुआ हो वो भारतिय जनता पार्टी को हराने के ही उद्देश से हुआ है और राजनेतिक समझदारी से हुआ है तो वो समझदारी थोड़ी हमारे दर्शकों को हमारे ओडियंस को समझाईए आखिर वो रड़नीत तो फिर सारी स्ट्राटेजी तो हमारी और सबकी सामने आ जाएगी अगर मैं देखूं तो कॉंग्रिस और आमादमी पार्टी के बारे मैं ऐसा माना जाता था कि ये दो ऐसे दल हैं जो कभी एक साथ नहीं आ सकते थे और शुरू से ही जब आमादमी पार्टी इंडिया गठ बंदन छोड़ देंगे और आप ये भी देखिए कि जब सीट शेरिंग फाइनल होने की कगार पर आई जब प्रेस कॉंफरेंस होने वाली थी जब मोटा मोटी सीट का बटवारा मीडिया में चच्चा में आ गया उसी दिन से अर्विंद केजरिवार जी को धंकिया आनी तो अर्विंद केजरिवाल क्योंकि चार सीटों आप दिल्ली में लड़ रहे हैं तीन पर कॉंग्रेस लड़ रही है उन तीन सीटों पर जिस पर कॉंग्रेस लड़ रहे हैं प्रशार करने जाएंगे फिर गढदन धर्म के ताथ निए उन बिल्कुल आपस में बैठके चर हमारा उद्देश है सातों सीटें दिल्ली की इंडिया अलायंस के लिए जीत के लेके आना और इसके लिए जो भी महनत करनी पड़ी वो हम जरूर करेंगे और एक साथ मिलके करेंगे पवन जी यही सवाल मेरा भी आपसे होगा राहूल गांधी के साथ अखलेश यादो दिखे तेजस्वी आदो दिखे अर्विन केजरिवाल अभी तक नहीं देखे तो आगे चलकर क्या हम देखेंगे दोनों को साथ में बिलकुल देखेंगे क्यों नहीं देखेंगे अरे जब प्रेस कॉंफरेंस हुई थी, आतिशी जी थी उसमें, साजा प्रेस कॉंफरेंस थी, हमने अपनी सीटों की घोशना कर दी, उसके बाद आपको कोई संशय है मन में, ये मुझे समझ में नहीं आया, ये उम्मीद जरूर है भाजपा की, कि ये इखटे न दिखें, इन में कोई तूट-फूट हो जाए, प्रयास पूरा कर रहे हैं, जो 400 पार का अगर इतना आत्म विश्वास है, तो ये तोड़फोर की क्या जरूरत है, लगता है आपको अरकल नरेंद मोदी जी आए थे, बड़ा बुरा लग रहा था मुझे उन्हें देखकर, टीवी पर देख रहा अरे अगर प्रधान मंतरी को इतना आत्म विश्वास है, 400 पार का, तो ये मूझ क्यों सुखा हुआ है, ये हलक क्यों सुखा हुआ है, ये तोड़फोर की क्यों जरूरत पड़ रही, कभी कॉंग्रेस से किसी को ले जा रहे हैं, कभी किसी और पार्टी से किसी को ले जा रह यहां से समझ में आता है कि यह 400 पार यह सब जो हैं कहने की बातें दरसल डर लगा हुआ है आप गरें डर है उनमें और यह डर बड़ा अच्छा है लेकिन क्योंकि हम लोग खबर नवीज के आओते हैं हमेशा खबर डोनते हैं पावनजी आप तो बहुत अच्छा सा समझते हैं यह एक बहुत बड़ी खबर होगी कि राहुल गांधी कॉंग्रेस पाटी के साथ-साथ आम आदमी पाटी की कैंडिडेट्स की सीट पर भी प्रचार करने जाएंगे तो वोट मांगने जाएंगे यह होगा अरे जब हम इखटे लड़ रहे हैं तो जाहिर बात है हम एक दूसरे के लिए प्रचार भी करेंगे और अगर आपको खबर ढूंडनी है तो मैं आपको खबर देता हूँ पता नहीं आपने वो खबर क्यों नहीं देखी जहां भाजपा के एक विधायक ने अपने ही गटबंदन के सदस्य पारशद शिवसेना का उस पर गोली चला दी ये है वहाँ गटबंदन हो रहा है खबर तो बहुत है आप लेते क्यों नहीं उनकी खबर लीजे ना ज़रा खबर उनसे नहीं हम तो सबसे खबर ले रहे हैं आज दिनवर सेशन में हम खबरी खबर ले रहे हैं नमल किशोर जी हमने अभी हिमाचल की बात की उत्तरप्रदेश की बात की बिहार में तो राजस्वा चुनाओ भी नहीं है उसके बावजुद कॉंग्रेस और आरजडी के तीन विधायक आज फिर बीजेपी में चले गए यह भादर क्यों मची हुई है नेकिए हर इधर उधर जाने का एक कारण होता है जब नितीज कुमार जी नहीं बता पाए हमने सावजनीक तोर से उनसे पूछा जब देश में आप ख़बर चला रहे थे को जाने वाले हैं हमको विस्वास नहीं था फिर हमने उनसे पूछा भी अपील भी किया कि इसका कारण तो बता दीजे कि यह सही है या गलत है तो जब वो नहीं पता है तो फिर हम पिधायकों के पिसे में क्या बोल सकते है जो जन विश्वास यात्रा सुरू हुई है उसमें उसकी जलक आपको दिख रही है और वह पड़यसानी का कारण बना हुआ है यह भी एक कारण हो सकता है कि जिसको डड़ा धमका कर चाहे उसको अपने पाले मिला सकते हैं लेकिन बिहार की जनता के मन से वो निकल चुके हैं और यही उनके लिए बहुत बड़ी चिंता की विसा है और जो तजस्वी जी ने ये बोला था कि जो चाचा निकले थे हमारे साथ बाजपा का मुखालपत करने के लिए या उनको जवाब देने के लिए वो काम अब हम करेंगा भतिया करेंगा और उसकी उर्जा आप बिहार के गाउंगलियों में देख सेते हैं एक मिला दुशी बिहार हुआ रहा हूँ मैं तो यह कहूंगी यह आप अच्छी यह सवाल ही आप गलत पूछ रहे हैं सवाल it almost seems कि जिसके विधायक जा रहे हैं उसकी गलती है सवाल तो भारतिये जनता पार्टी से पूछिए विधायक क्यों खरीद रहे हैं? करोडों रुपे क्यों लगा रहे हैं? EDCBI को दूसरी पार्टीयों के पीछे क्यों छोड़ रहे हैं? इंडिया गड़बंदन के हर पार्टी के हर नेता के पीछे अपनी EDCBI क्यों छोड़ दी है? और जब वो विपक्ष के नेता आपकी पार्टी में आ जाते हैं तो क्यों CBI ED के केस बंद हो जाते हैं? क्यों चगन भुजबल की फाइल गायब हो जाती हैं? क्यों अजीत पवार का केस बंद हो जाता है? क्यों हेमन्त विश्वसर्मा के स्कैम खतम हो जाते हैं? तो सवाल तो आपको भारतिये जनता पार्टी से पूछना पड़ेगा और मीडिया डिमॉक्रिसी का एक स्थम्भ है आपकी भी जिम्मेदारी है सारी पबलिक को बताना कि जो भारतिये जनता पार्टी कर रही है वो लोगतंतर को खतम कर रही है एक एक करके एक एक करके हर एजनसी का मिस्यूज हो रहा है आप इस तरह देखिए इलेक्शन कमिशन के लिए वो कानून लेके आ जाते है कि थिनी मेंबर कमिटी में दो भारतिये जनता पार्टी के रहेंगे क्या वो खबर नहीं है पबलिक को बताने के लिए जो CAG को आडिटर आयुश्मान भारत का स्कैम दिखाता है उसको पेपर पे लेके आता है उसका अगले दें ट्रांसफर हो जाता है क्या ये लोगतंत्र का हनन नहीं है हमने आतिशी तो सवाल ये है कि लोगतंत्र पर हमला भारतिये जनता पार्टी कर रही है विधायक तोड़ने का काम भारतिय जनता पार्टी कर रही है दराने धमकाने का काम भारतिय जनता पार्टी कर रही है हमने ये सवाल आज दिन भर पूछा BJP के कई नेताओं से पूछा केंद्रिय मंत्रियों से पूछा हमने पूछा कि आखिर वो कौन सा मैगनेट है जो बीजेपी की तरफ लोग चले आते हैं और क्या उस मैगनेट का नाम E.D. है उन्होंने का नहीं उस मैगनेट का नाम प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के वक्तेतु की वजा से लोग चले आ रहे हैं और वो चाहते हैं राष्ट निर्माड में अपना योगदान देना आप इस बात में विश्वास करते हैं क्या मैं ये जानना चाहती हूँ कि ऐसा क्या मैगनेट है जो एक पार्टी से विधायक जीत के आते हैं दूसरी में चले जाते हैं करनाटेका में क्या मैगनेट है अगर इतना ही मैगनेट था प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी का तो वो सीटें जीत के आ जाते विधायक जीत के आ जाते हैं, सांसाच जीत के आ जाते हैं, उनको अगर 400 पार करने का इतना confidence है, तो क्यों सारे विपक्षी नेताओं के पीछे ED छोड़ी हुई है, क्यों सब के पीछे CBI छोड़ी हुई है, पवण जी कुछ बोल मैं इस पे, आप साथ दिन के लिए ED हमें दे चार दिन के लिए CBI दे दिजिए, और एक दिन के लिए अपना मीडिया भी हमें दे दिजिए, फिर देखे कौन-कौन आता है हमारे पास, तो पवन खेडा ये कह रहे हैं कि अगर कॉंग्रेस पार्टी सत्ता में आती है, तो जो वो आरो बीजेपी पर लगाती है ED के दुर की जा सकती है, लेकिन हाँ, इन लोगों को अपने किये कि सजा मिलेगी और बराबर मिलेगी, ना केवल उन अधिकारियों को मिलेगी जो आज ED और CBI में बैठे हैं, ना केवल भारती जनता पार्टी के बड़े नेताओं को सजा मिलेगी, हाँ, मीडिया को जरूर थोड़ा स आत्मचिंतन करना जरूरी है. इन के लिए तो हम यही कहेंगे, माल नहीं, पैकेज नहीं, वह माल है ही नहीं, सिर्फ पैकेजिंग है, रोज चार-चार बार कपड़े बदलते हैं, अरे साब आपको प्रधान मंत्री बनाये, कुछ करिए ना, 45 साल का बेरोजगारी का रेकॉर्ड टूटा है, 400 रुपे का सिलिंडर 1100 में भिक रहा है, 60 रुपे का पेट्रोल 100 रुपे में भिक रहा है, नहीं नहीं, कपड़े पहन के साब चले आते हैं, मेक अप भी करते हैं, बाकाइदा करते हैं, सुबह से शाम तक एक आदमी का चहरा इतना लाल दिखता है, क्या मेरा तो नहीं दिखता, आपक किसी को दुख पैदा करेंगे, किसी के अंदर नफरत पैदा करेंगे, क्या अपस में लडवाते रहिए और आप सत्ता भोगते रहिए, कपड़े बदलते रहिए, ऐसे होता है, ऐसे देश चलाया जाता है, नहीं, लेकिन जब हम आप इंडिया गढदन की बात करते हैं, तो इस गठबंधन में वो पार्टी भी है आपके साथ जिसका जन्म आपके खिलाफ भरष्टाचार के आरोपों को लगा कर हुआ, वो आपके साथ है, और आप भी है इस गठबंधन में जो हमेशा उनके खिलाफ लड़ते रहे, क्या ये इंडिया गठबंधन विचारवधारा का गठबंधन है या केवल सत्ता पाने का गठबंधन है, या इंडिया गठबंधन एक कॉमन विचार है, हम सब का एक विचार है, क्या है वो विचार? कि आज सम्विधान खत्रे में है, आज बाबा साब अंबेटकर ने जो हमें मूल मंत्र दिया था इस सम्विधान में, वो दिखने ही रहा, लेकिन जो हो रहा है वो थोड़े सालों बाद इन सब को दिखेगा, आने वाली पीडियों की लड़ाई लड़ने का विचार लेकर हम इखटे आए, उसके लिए कुछ समझोते हमने किये, कुछ सीटे हमने छोड़ दी, कुछ इनों ने छोड़ दी, लेकिन य लोगों को सत्ता से बाहर तो करना ही है, खुछ सरकार में आना है, ताकि जो दस साल में इनोंने पूरे देश को जिस तरह से पिछड़ा है, जिस तरह से समिधान के उपर जो हमले हुए है, अगर उसको दुरुस्त करना है, तो हमें सत्ता में आना जरूरी है, और उसके उनलेज गिनाही और फिर आज़ आप उन्हीं के साथ सीड शेरिंग कर रहें तो ये विचारधार का गठबंदन है या केबल मोधी को हटाने का गठबंदन ह् इस जेश के समविदान को बचाने का गठबंदन है Gaurav जी ये इस देश के लोकतंतर को बचाने का गड़मंदन है अगर भ्रष्टाचार के खिलाफ भी लड़ाई लड़नी है तो देश का सम्विधान चाहिए अगर भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़नी है तो इंडिपेंडेंट एजनसीज चाहिए अगर प्रश्टाचार के खिलाफ लड़ाई लडनी है तो एक independent media चाहिए अगर आपको चुनाव ही लडना है तो आपको एक independent election commission चाहिए आज आप देखिए एक एक करके, एक एक करके इस देश की हर institution को खतम किया जा रहा है Central Election Commission को खतम किया जा रहा है CAG को खतम किया जा रहा है जो auditor उनके खिलाफ CAG में उनकी किसी स्कीम के खिलाफ लिख देता है अगले दिन खबर आ जाती है कि उसका ट्रांसफर हो गया आज तक इस देश के इतिहास में चाहे एक पार्टी आई चाहे दूसरी पार्टी आई लेकिन जो लोकतांतरिक मैं यह सवाल इसले हमला हुआ है मैं इसले सवाल पुछ रहा हूँ कि एक गलत को उटाने के लिए अपने दूसरे गलत का साथ पकड़ लिया जिसको आप गलत कहते हैं ते उसी के साथ आगे देखिए अगर देश का सम्विधान ही नहीं बचेगा तो पार्टीयां में नहीं बचेगी चुनाव में नहीं बचेगा तो आज अगर हम लोग साथ आए हैं तो इस देश के सम्विधान को बचाने के लिए आए है, इस देश के लोकतंतर को बचाने के लिए आए है अगर लोग तंतर नहीं बचेगा, तो देखिए, हम इनके खिलाफ भी चुनाव लड़ते आए हैं, हो सकता है, इनकी पार्टी के खिलाफ भी चुनाव लड़ें, इस चुनाव में साथ हैं, चाहे उसके बाद हो सकता है, अनेको चुनाव इनके खिलाफ लड़ें, लेकिन जो ऐसा आएगा कि यहाँ पे चुनाव हो रहा है और चुनाव के नतीजे क्या आ रहे हैं चुनाव जीता कौन यह किसी को पता ही नहीं है भारत के सम्धित्वान को आज पाकिस्तान उपमाई चेंज होती जा रही है हां जी इससे पहले आपके पार्टी ने नौथ कोरिया का था पर सिचुएशन तो यही है ना आज आप देखिए कि आज हम जब पाकिस्तान का चुनाव देखते हैं तो हमें इस बात से अचंबा होता है कि चुनाव हो गया काउंटिंग हो गई लेकिन आपको पता ही नहीं चल रहा कि चुनाव जीता कौन क्या आप सोच सकते हैं कि भार अभी कुछ हफ्तों में एलेक्शन अनॉंस हो जाएंगे कहीं पता नहीं साजा प्रोग्राम कोई कॉमन मिल्मन प्रोग्राम कहीं पता नहीं किस मुद्दे पर आप जाएंगे लोगों के बीच एक क्योंकि इतने सारी पार्टियों का अगर यहां गटबंद ने तो सबकी अ है कुछ एक क्लारिटी जब हम सब साथ में हैं तो मुद्दा भी साफ है और हमारे रहने का कारण वी साफ है यह पूरा देश जानता है और हम उसके साथ लगातार हम संबाद भी कर रहे हैं आप अपोजिट की बात करते हैं नितीज कुमार का जे डियो और भारतिये जनता प अधार पर तो सब एक साथ हैं कि भारतिये जनता पार्टी जो कहती है वो करती नहीं है आपने तो हमसे 10 लाख नोक्री का हिसाब मांगा हमने कर के दिखाया 17 महीने में उन्होंने तो 19 लाख रोजगार की बात की किसी ने 20 महीने पूछा ने 19 रोजगार दिया नहीं दो करोर नोक्री का बात किया उन्होंने 2004 में किसी ने उसका हिसाब नहीं लिया लेकिन हमने तो जो कहा वो करके दिखाया उन्होंने हमारे आने से पहले भी जातिये गन्ना पर विधान सवा से प्रस्ताव पारित किये दो दो बालें किये तो नहीं ना किये तो इसी 17 महीने में हुए जाती है गन्ना भी हुई आबादी के हिसाब से हिसेदारी भी दी गई जो यह तमाम तरह का पर्फॉर्मेंस है वो हिसाब जारी चीजे हमें पता है पटलिक दोमेन में मैं उस कॉमन मिनमम प्रोग्राम की बात कर रहा हूं जो इंडिया गठबंधन का आपने कहा आएगा लेक की कि हम नौकरी देंगे हम रुजगार देंगे हम सिचाई पर काम करेंगे हम करवाई करेंगे हम स्वास पर काम करेंगे लोगों ने हमें सिंगल आजस पार्टी दिया लालु जी ने दो हजार पंदर में जब चुनाव जब चाहरा हूं पावन जी ने अभी तुछ प्रेस क फिर आप उसको लेकर भी आएंगे कॉमन मिनन प्रोग्राम में दिकत नहीं होगी नहीं नहीं देखिए भारत की यह खुबसूरती है कि डाइवर्सिटी है वहाँ पर यहां पर जितने दल है उनके कारेकरता उनके अपने आइडिलोजी उनके अपने आपने कारेकरम वो सब अ लेकिन लेकिन जब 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 ये ज़रूरत है कुई अनको हराना है तो सांथ में आख़ाना पड़ेगा लोकतंत्रिक तरीके से काम कहलें है मुद्व हम नहीं करें इसलियह मुझए कहला ओक दों न् देख लिया कि भारतिय जंता पार्टी किस तरह से चुनाव की चोरी करती है चंटीगड का मेर इलेक्शन अभी होता है तो खुलम खुलना दिखता है कि उनका प्रिजाइडिंग ओफिसर वोट को डिफेस कर रहा है चुनाव को चोरी कर रहा है यहां तक कि अब एक छोटे से चुनाव को बचाने के लिए चीफ जस्टिसर इंडिया को इंटेफियर करने के कहना पड़ता है कि हम लोगतांतर की हथिया नहीं सहींगे तो आप मुझे बताईए लोगों के वोट के अधिकार को बचाना क्या यह पर्यापत Common Minimum करने क्कार के लोगों के लोगतार के अधिकार को बचाना इस देश के समविधान को बचाना इससे बड़ा परोग्राम मुझे लगता नहीं है किसी पाटी का हो सकता है मुझे लगता नहीं है किसी आलायन्स का हो छीक है लेकिन आप तो कट्टर इमानदार वाली पाटी से हैं और वो लोग सुप्रीम कोड का फैसला आने से पहले ही आपके तीन पार्षट चले गए उथर तो आप इन से पूछिए कि खरीदने वाला पैसा उनके पास इमानदारी से कहां से आया आपके पार्षद आपके विधायक आपके सांसाथ बिखने को क्यों तयार है आप मुझे ये बताइए ब्रश्टा चार का पैसा कहां से आया करोणो रुपे के जो विधायक खरीद रहे होंगे मतलब कोई अगर पैसे लेकर खड़ा है तो तयार है बिखने के लिए आपके बताएए आप ED और CBI जैसा पवन जी ने कहा ED CBI आमें दो दिन के लिए दे दीजिए सारी राज्यों में सरकार हम बना लेंगे मतलब आप सरकार ED से बनेगी इलक्षण से नहीं बनेगी यह बिल्कुल साफ है आप मुझे बताइए ऐसा कैसे हो जाता है कि हेमंद बिष्वासर्मा की भरष्टा चार पे पूरी बुकलेट निकालती है भारतिये जन्ता पार्टी हिमंत्ठ बिष्वसर्मा भार्तिय जन्ता पार्टी में आ जाते हैं तो सारे ED के केस खतम सारे CBI के केस कातम सारा भरष्टा-चार खतम भार्तिय जन्ता पार्टी की वशिंग मशीन वहां सपास होरे डूसरी पार्टीों से…अमा सुनिए तो फिर जो जो डूसरी अधेग चाहेद अर चाहे दिली एचिनको आपने आज ticket वि दे दिया अपने पैसा दिया उनको कि देखिये रख्या की कोई रगति अगर पैसा लेकर दमाव में आ ओके जेल जाने की धमखी से एक पार्टी दुसरी पार्टी में जाता तो सवाल आपको पूछना होगा उससे, जो पैसा दे रहा है, जो प्रश्टाचार का पैसा ओफर कर रहा है, जो अपनी EDCBI लेकर आ रहा है, और उसके बाद, आप कहते हैं कि मोदी जी का मैगनिट है, तो भारतीय जंता पार्टी वाले बताएं ना, पश्चिम बंगाल में कि जनाव उन्होंने लड़ डाले शुबेंदू अधिकारी के ब्रश्टाचार को जागर करते हुए, कभी कहते थे शारदा स्काम, कभी कहते थे नारदा स्काम, कभी कहते थे चिटफंट स्काम, जो शुबेंदू अधिकारी उनकी पार्टी में आ जाते हैं, तो भारतीय जंत फिर्टा पाटी की व इंब सब्सक्राली पास्व जाते हैं अधर्णा कोई चॉरी करे और आप मुझे की ताला तो नहीं लगाए था अरे चोड को पकड़िये ना वो घुसा क्यों मेरे ई बताईए आप हमसे सवाल पूछ रहे हैं आतिशी जी से और हमसे और नवल किशोड जी से किसाब आपके विधायक क्यों चले गए जिसने चोरी की उससे पूछे कि चोरी क्यों की पैसा कहां से आया क्या ये एलेक्टरल बॉंड का पैसा है किसका पैसा है या यह हवाई एड़े बेचकर जो पैसा मिलता है वो है या कोईले की ख़दान बेचकर जो पैसा मिलता है वो है यह पैसा आया कहां से हम यह जानना चाहते है पावन जी ये कोई पहली बार हुआ है करनाटक में कितने बीजेपी किनेता आपकी पाटी में आए तो फिर तो ये सवाल आपसे भी पूछा जा सकता है कुल पूछिए क्या एडी हमारे पास है कि हम उने डरा सके बिना डर क्या आए बताईए CBI तो हमारे पास नहीं है हमारे पास तो कोई एजेंसी नहीं है फिर भी अगर हमारे पास कोई आ रहा है तो वाकई अंतरात्मा की आवाज सुनकर आ रहा है ठीक है आगे बढ़ते हैं एंडिये का सबसे बड़ा ब्रैंड या उनकी सबसे बड़ी यूएस पी खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है इंडिया गटमंधन की यूएस पी क्या है हमारी सबसे बड़ी यूएस पी नरेंद्र मोदी है वो जितनी बार टीवी पर आते हैं, हमारे वोट बढ़ा कर जा रहे हैं आज कर और जितनी बार वो बाहर निकलते हैं, रैलियां करते हैं, हमारी सीटें बढ़ाते हुए निकल रहे हैं, आगे आगे देखिए, हम तो चाहते हैं कि अगले तीन महीने प्रधान मंत्री सबसे जा से मेरे बेहन के इजदत पर किसी ने हाठ डाला वो जितनी बार घूमते हैं हमारे वोट बढ़ाते वे जाते हैं अरविन केजरिवाल और ममता बेनर जी दो लोग थे जिनों ने कहा कि मलिका अरजुन खरगे इंडिया गटबंधन के प्रधानमंतरी पत का चेहरा हो क्या आमादमी पार्टी आज भी उसी स्टैंड पर कायम है देखे बिल्कुल इंडिया अलाइंस की मीटिंग के दौरान ये प्रस्ताव हुआ था कई और भी प्रस्ताव हुए थे किसी भी गटबंधन को बनाने में चाहे सीट शेरिंग करने में चाहे कॉमन मिनिममम प्रोग्राम बनाने में कई सुझाव होते हैं कई सुझाव एक्सेप्ट होते हैं कई सुझाव नहीं होते हैं मेरे पास कोई समय का मैं, मैं छोटा सा आंसर चाहता हूँ, क्या आप अभी भी चाहते हैं कि Malika Arjun Khargay इंडिया गड़बंधन के PM उमिद्वार हो? मुझे लगता है कि Malika Arjun Khargay जी बहुत अच्छे PM उमिद्वार हो सकते हैं, मुझे लगता है कि देश भर के लोग उनका बहुत सम्मान करते हैं, और मुझे ये भी लगता है कि अगर देश को हम इस देश का पहला दलित प्रधान मंत्री देंगे, तो इससे बड़ा इतिहास देश के सम्मिधान के लिए कुछ नहीं हो सकता, मुझे लगता है कि बाबा साहब के सम्मिधान का ये बहुत बड़ा सम्मान होगा, अगर हमारे गठबंधन हम बनाते हैं, तो क्या मैं अकेला Congress Party तै करेगी कि कि किसको क्या बनना चाहिए, गठबंधन का धर्म होता है कि सब मिलकर तै करे, तो सब मिलकर जो तै करेंगे वो होगा, राहूल गांदी या मलेका अरजुन खर गे, कौन होगा, क्या चौईस हो सकता है, तो गतबंधन तै करेगा, उसके बाद नाम घोशित करेंगे, छोटा सा सवाल, क्या Congress Party इंडिया गठबंधन की धुरी है जिस पर वो पूरा गड़बंदन चारो तरफ घूम रहा है। क्या कॉंग्रेस पार्टी ना हो तो ये गड़बंदन ना हो। तो इसमें कोई सक्क नहीं है कि इंडिया नेशनल कॉंग्रेस रास्ट्रिये पार्टी है और उसका रहना इस गड़बंदन में बहुत जरूरी है। ये लगातार हमारी पाटी भी कहती रही है और जोलो कड़बंदन में इस बात को मानते हैं कि अगर जो दो धुड़ी है आप यूप एंडिये का पहले भी देखेंगे तो दूड़ी में दोनों में नेशनल पाटी थे तेखिए ये जो नियायात्रा है या भाराज़ुरो यात्रा था उन लोगों को मुद्दो के आधार पर मोदी को घिरने की आत्रा थी जो काम वो गलत काम मोदी जी कर रहे हैं पिछले 10 साहर से लोगों को भड़का रहे हैं उसको उजागर करने की बात थी और बहुत अच्छा लेक बार जोरदार तालिया हो जाए हमारे मेहमानों के लिए हम सब एक है इंडिया घटबंदन पर काफी शांदार बात चीत हुई और मुझे लगता है काफी कुछ हमें इससे सीखने को मिला जानने को मिला बहुत शुक्रिया आप सभी का एक पर फिर से हमारे मंच पर आने के तैंक यू जोरदार तालिया बहुत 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 शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए अगले खास सेशन की शुरबात करने वाले हैं और तीविनाइन सता समेलन के इस खास मंच पर दिगज मेहमान इस वात हमें जॉइन कर चुके है तो बस अब कुछी शणों में शुरबात होने वाली है अगले धमाकेदार सेशन की प्रत्राइब बिल्कुल और इस सेशन का इंतजार मुझे पूरा यकीन है आप सभी को था क्योंकि वो एक ऐसे नेता हैं जिने हर कोई सुनना चाता है और जो वो बोलते हैं वो सुर्ख्या जरूर बटोरते हैं और बिल्कुल अपनी बेवाकी से जिस तरीके से वो अपनी राय और अपनी बात रखते हैं उसी को देखते हुए सभी का इंतजार बस अब खत्म होने वाला है हमारे अगले खास सेशन के लिए और इस खास सेशन को लेकर आपको बता दूँ कई सत्ता सम्मेलन से जुड़े मुद्दे और एहम सवालों का जवाब अब आपको मिलने वाला है तो मैं एक बार फिर से आप सभी से दर्ख्वास करूंगी कि अगर आप सभी हॉल में मौजूद है तो प्लीज अपना फोन सालें पर रखे क्योंकि अगला जो सेशन है वो बेहत दिल्चस होने वाला है वा सम्मेलन में अब जो अगला सेशन होगा उसे मौडरेट करेंगे हमारे साथ राहुल सिना सर है और इस बीच आपको ये भी बता दूँ कि बस अब कुछी शणों में आपके सामने उन तमाम मुद्दों को लेकर राए रखेंगे हमारे ये खास मेहमान जिसके जरिए आप TV9 W के जरिये इसी सब्मिट में हमें आने वाली राजनीती को देखते हुए बढ़ती राजनीतिक सरगर्मियों को देखते हुए तमाम बड़े मुद्दों पर उनकी राय हमारे सामने होगी बिल्कुल और 2024 के लोगसभाद चुनाव यही है बस और कुछी पलों का इंतजार है ह हमारे खास मैमान मंच पर होंगे बताएंगे कि क्या रणनीती रहने वाली है पार्टी की खासतार पर तब जब वो इंडिया ब्लॉक का हिस्सा हो चुके है ऐसे में इंतजार बस कुसी क्षणों का है जब यहां मंच पर होंगे आपके तमाम सवालों का जवाब देने के लि और आगे बढ़ रहा है और इस मंच पर आगे जो चर्चाएं होने वाली हैं उस पर पूरे देश की निगाहे होंगी बिलकुल सुर्भी हमारा अगला सेशन देश की एक ऐसी हस्ती का इंतजार कर रहा है कैसे राजनिता जिनोंने पिछले एक दशक में देश की राजनीती क बदल कर रख दिया जिनोंने पिजली, पानी, सिक्षा, स्वास्त जैसे मुद्धो की राजनीती में वापसी कर रहा है कोई अंदाजा लगाएगा हम किसकी बात कर रहे हैं यह ऐसा करते हैं उनके पॉलिटिकल कारियर की एक जलक सबसे पहले उनको मंच पर बुलाने से पहल आपके सामने उनके उसी पॉलिटिकल कारियर की एक जला इंडियन रिवेन्यो सर्विस के अधिकारी रहे अर्विंद केजरिवाल को नई पहचान मिली साल 2006 में जब भ्रष्टचार के खिलाफ मोहिम के लिए उन्हें रमॉन मैगिसे से अवार्ड मिला साल 2010 में जन लोगपाल बिल की मांग लेकर अर्विंद केजरिवाल अन्ना हजारे के साथ सड़क पर उत्रे और UPA सरकार पर भ्रष्टचार का आरोप लगाते हुए एक बड़ा आंदोलन खड़ा कर दिया साल 2012 में अर्विंद केजरिवाल ने आम आदमी पार्टी का गठन किया और लगातार तीन बार मुख्यमंत्री बनकर नया कीर्टिमान स्थापित किया शिक्षा और स्वास्थ के क्षित्र में केजरिवाल के मॉडल की देश में प्रशंसा की जाती है जोड़ार तालियों के साथ स्वागत कीजे दिल्ले के मुख्यमंत्री बनकर प्रशंसा की जिवाल कार जिन से बातचीत के लिए मैं मंच पर बुलाना चाहूंगी राहुल सिन्हा को तालियों के आवास थोड़ी कम आ रहे गया मुझे लिए लगता है जोड़डार तालियों के साथ में अरंविन जी का स्वागत होना चाहिए लोगसभा चुनाओर का आगास बस कुछ वक्त महीं होने वाला है और उस वक्त में देश की सियासत में कुछ अहम चहरे है और उसमें से एक एहम चहरे, Arvind Kejriwal हमाई साथ मौजूद हैं. Arvind Kejriwal, यानि देश की सियासत में एक टर्णिंग पॉइंट. Arvind Kejriwal, जिनकी जरुरूरत इस वक्त बहुत सारे लोगों को है, उन्हें किसकी जरुरूरत है, इस पर बात करेंगे. लेकिन इस समवाद को Arvind जी मैं शुरूरू करूँ. उससे पहले आपके ओपनिंग रिमार्क सी. राहुल जी, मैं कोई नेता नहीं हूँ. और ना मुझे नेतागिरी करनी आती, मुझे राजनीती नहीं करनी आती. और आपके दर्शक पिछले तीन दिनों से जब से आपका ये कारिकरम चल रहा है. काफी पॉलिटिक्स की बाते सुन चुके होंगे. तो मैं दो-तीन बातें देश के बारे में करना चाहता हूँ. हम किस्मत वाले हैं कि हमें देश के लोगों का, दिल्ली के लोगों का बहुत प्यार मिला. पार्टी बनते ही हमारी सरकार बन गई दिल्ली के अंदर. और दिल्ली में हमने जो काम की हैं, कई सारे क्षित्रों में काम की हैं. बिजली है पानी है सीवर है सडके है शिक्षा है स्वास्त है लेकिन आज मैं तीन सेक्टर्ज की बात करना चाहूंगा और दिल्ली में हमने जो इन तीन सेक्टर्ज में काम किया है वो पूरे देश को एक दिशा देता है पूरे देश के अंदर उन तीनों सेक्टर्ज का समाध पहान करने का और विकास करने का एक दिशा देता है। उसमें सबसे इंपोर्टेंट है शिक्षा। कि मैं नहीं समझता पूरी दुनिया में कोई भी ऐसा विक्सित देश है। डवलब्ड कंट्री है, अमरीका ले ले लिजिए, जापान ले लिजिए, यॉरोपियन कंट्री कोई भी ले लीजिए, कोई भी ऐसा देश है। जो अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दिये बिना विक्सित हुआ, हमें अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा देनी पड़ेगी। अनफॉचनेटली, 75 साल में हमने इस तरफ ध्यान ने दिया। दिल्ली के अंदर हमने 7-8 साल के अंदर ही इतना शांदार सरकारी स्कूल बना दिये कि आज दिल्ली के हर बच्चे को उतनी अच्छी शिक्षा मिल रही है जितनी प्राइवेट स्कूलों के अंदर मिल रही है। यहां तक कि डिल्ली के अंदर प्राइवेट स्कूलों से लगबग चार लाख बच्चों ने अपने नाम कटवा के सरकारी स्कूलों में भरती हुए हैं, यह हमारा सबसे बड़ा एक तरह से सर्टिफिकेट है, अब पंजाब के अंदर हमने शिक्षा ठीक करनी चालो की है, तो हमारा मॉडल शिक्षा का यह है कि हर बच्चे को अच्छी शिक्षा मिले, चाहे वो गरीब का बच्चा हो, चाहे अमीर का बच्चा हो, दिल्ली के अंदर अब सरकारी स्कूलों के नतीजे 99% के करीब नतीजे आ रहे हैं, जो कि अन्बिलीवेबल है, एक तरफ हमारा यह मॉ सरकारी स्कूल बंद कर दिये गए, एक राज्य ऐसा है जहां 6,000 सरकारी स्कूल बंद कर दिये गए, पॉपलेशन कम नहीं हो रही, पॉपलेशन बढ़ रही है, सरकारी स्कूल और खुलने की जरूरत थी, मौजुदा सरकारी स्कूलों को अच्छा करने की जरूरत थी, वो पूरा प्राइविटाइजेशन की तरफ वो है मेर को स्कूल बनाने आते हैं, मेर को बच्चे बढाने आते हैं अब पंजाब के अंदर भी हम सारे सरकारी स्कूल ठीक कर रहे हैं मैंने हिसाब लगाया है देश के अंदर 10 लाख सरकारी स्कूल हैं जिसमें 17 करोड बच्चे पढ़ते हैं इन 10 लाख सरकारी स्कूलों को प्राइवेट से भी अच्छा बनाने के लिए शांदार बनाने के लिए पांच लाख करोड रुपए की जरूरत है देश पांच लाख करोड रुपए दे सकता है यह खर्चा नहीं है यह इन्वेस्टमेंट है यह बच्चे जो निकलेंगे यह बच्चे इस देश का आगे विकास करेंगे देश का विकास जन्ता करती है यह 17 करोड बच्चों का भविश्य बनाएगा मैं आपको एक उधारन देता हूँ एक बच्चे है उसके पिता जी प्लंबर का काम करते हैं पूरवी दिल्ली में 7000 रुपे महिना कमाते हैं उस बच्चे को क्योंकि अब दिल्ली के सरकारी स्कूल अच्छे हो गए उसका अब कंप्यूटर साइंस में एडमिशन हो गया एक आईटी में अब वो बच्चा जब निकलेगा उसको चार लाख रुपए तीन लाख रुपए महिने की तंखा मिलनी चालू होगी तो उस बच्चे के घर की गरीबी दूर हुई की नहीं हुई अगर हमने अपने सारे बच्चों को पढ़ा दिया मैं आपको बता रहा हूँ साथ आठ साल के अंदर एक जेनरेशन के अंदर हमारे देश के अंदर से गरीबी दूर हो सकती है तो यह एक मॉडल है जिसके जरीए हम देश की शिक्षा विवस्था को ठीक कर सकते हैं दूसरा स्वास्थ के उपर आते हैं स्वास्त के अंदर दिल्ली में हमने धेरो महला क्लिनिक बनाए, सारे सरकारी एस्पतालों को अच्छा कर दिया, सब का इलाज मुफ्त कर दिया, चैए अमीरों, चैए गरीबों, चैए 10 लाक रुपे का हो, चैए पांच लाक रुपे का हो, चैए जितना भी खर्चा हो, डिस् के अंदर हर व्यक्ती 140 करोड लोगों का इलाज मुफ्त करने के लिए, गाओं गाओं के अंदर मोहला क्लिनिक खोलने के लिए, और पूरे देश के अंदर शांदार सरकारी एस्पताल बनाने के लिए, पांच लाक करोड रुपे का खर्चा है, मुझे लगता है पांच लाक करोड रुपे दे सकता है, पांच लाक करोड रुपे में आपके स्कूल ठीक हो जाएंगे और पांच लाक करोड रुपे के अंदर आपको, आप सब का इलाज मुफ्त कर सकते हो, इसका पूरा, दूसरी दरफ उनका मॉडल है, उनका मॉडल क्या है हेल्थ का, आयुश्मान आयुश्मान भारत मतलब इंशुनेंस मॉडल, वो कहते हैं कि पांच लाक रुपे का इलाज हर परिवार को हम मुफ्त देंगे, और पांच लाक रुपे से जादा का इलाज होआ तो, और उसमें भी वो कहते हैं के विल जिसकी धाई लाक रुपे सालाना तंखा है, उसको कम दिल्ली में हमने वो कहते हैं धाई लाक रुपे से जिसकी ज़्यादा तंखा उसको आयुश्मन भारत नहीं मिलेगा दिल्ली में हमारा मॉडल है हम सबको फ्री इलाज देते हैं चाहे चार लाक रुपे तंखा वाला हुच वो कहते हैं पांच लाख रुपए तक का परिवार को इलाज देंगे, हम कहते हैं जितना भगवान ना करे बिमार हो कोई, लेकिन बिमारी में जितना खर्चा आएगा हम सारा देंगे, और उनके मॉडल के अंदर इंशुरेंस कार्ड दे देते हैं, अब उतराखंड के पहाड आज दिल्ली के अंदर जब हमारी सरकार बनी 6-6-7-7 घंटे के पावर कट लगते थे, आज दिल्ली के अंदर 24 घंटे बिजली आती है, दो साल पहले जब हमारी पंजाब में सरकार बनी 10-10 घंटे के पावर कट लगते थे, आज पंजाब में 24 घंटे बिजली आती है, पूरे देश के अंदर पूरे देश को आज यह जानके ताज्यूब होगा जब मैं आपको यह स्टेटिस्टिक्स बताने जा रहा हूं हमारे देश के अंदर 4 0000 MW बिजली बनाने की छमता है 4,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 परकट क्यों लग रहे हैं? इंडस्ट्री को पिजली क्यों नहीं मिल रही? खेती को पिजली क्यों नहीं मिल रही? आपके घर को पिजली क्यों नहीं आ रही? आ सकती है, नियत की कमी है, मैनेजमेंट की कमी है, और आखरी चीज, कुछ लोग मुझे कहते हैं के जिवाल जी पंजाब के लोगों को फ्री बिजली देदी, बजट ठीक ठाक चल रहा हमारा कोई दिकत नहीं हो रही, पूरे देश के हर परिवार को 200-200 उनिट बिजली फ्री देने के लिए 1.5 लाख करोड रुपए का खर्चा है बस, हर परिवार को मुफ्त बिजली मिल जाएगी, तो सार 11,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 कि फिर से मैं यहीं कौंगा मेर को राजनीती करनी नहीं अथी इंजीनियरूं मेकेनिकल इंजीनियरूं आई टी घड़कपुर से पड़ा लिखा हूं काम करवालो मेर से जितना देश की तरक्की के लिए मेर को मौका दी आप लोगों ने आपका बहुत-बहुत शुक्रिया अब तो काम करना चाहते हैं अर्विढ लेकिन जो एजनसी स काम करना चाहरी है अफ उसम तसमीं यही नहीं करें डिए कि जो को लेकर के कहा जाता है कि उनका दावा है कि उनके पास मापकी मॉति फाइल है लेकिनburst utilizzас के लगातार उनके संमन आ रहे है और ऐसमन आजा गया हत आप जा क्यों नहीं रहे इडिगे दुख्टर देखें, यह दो साल से इनका केस चल रहा है, कहते हैं कोई शराब घोटाला हुआ था दिल्ली में, दो साल से इनका केस चल रहा है, इन दो सालों के अंदर पतानी हजार से जादा रेड मार चुके, पतानी कितने लोगों को गिर Jani Shri अंदर है Satyinder Jain अंदर है विजन आयर अंदर है सब के Sanjay Singh अंदर है सब के द्या रारो ही किसी के ना कोई एक पैसे की रिकवरी नहीं कहीं कोई रीकवरी है सुप्रीम कोट में जब ये केस चला तो सुप्रीम कोट की सुनवाई के दोरां जज साब ने बार बार बोला कि एक आपके पास जरा सा भी एविडेंस नहीं है इस केस के अंदर इस केस विल नॉट स्टे फर टू मिनिटस और ट्रायल कोट ये जज के रिमार्क्स थे तो जाहिर तोर पे इनका मकसद कोई जांच वांच करना नहीं है ये केस जांच करने के लिए नहीं है ये केस आम आदमी पार्टी को क्रश करने के लिए ये आम आदमी पार्टी को क्रश करना चाहते हैं पूरे देश के अंदर ऐसी पार्टी बता दिये जिसके टॉप के नंब दुनिया के इतिहास में अकेली पाटी है जिसकी दस साल के अंदर दो राज्यों के अंदर सरकार बन गई आज हमारी अकेली पाटी है जो जंता के मुद्दों की बात करती है इन लोगों से पूछ लीजाएए इनको क्या चाहिए इनको अपने बच्चों को पढ़ाना है बिमार रहो जाए घर में तो उसका इलाज कराना है इनको सडक चेनिको बिजली चेनिको पानी चेनिको कौंसी पार्टी इन मुद्दों की बात करती है केवल हमारी पार्टी इन मुद्दों की बात करती है तो ये इनको अगर बीजेपी को आज खत्रा है भविश्य में तो केवल आम आदमी पार्टी से खत्रा है और जैसे अंग्रेजी में कहते हैं निपिंग दबड वो आम आदमी पार् यह अपके पार्टी जो बार बार कहती है हर बार जब सम्मान आता है जिए कि अगरफतार कर लेंगे ये जो कहते हैं भार बार क्यों कहते हैं उत्पता है उमीध है या आपकी कोई स्टेटेजी है. So, पूरा देख रहा है, जब इनका मकसद जाच करना नहीं है, तो इनका मकसद गिरफतारी करना है. इन्होंने जैसे मैंने का नमबर टू, नमबर त्री, नमबर फोर सब को गिरफतार कर लिया, अब ये केजरिवाल को बोल देना बिल्कुल नहीं जाएगा एडी में, बहुत अच्छा कर रहा है जो वो एडी में नहीं जा रहा है, एडी का मकसद केंदर सरकार का मकसद कोई जाच वाच करना नहीं है, केंदर सरकार का मकसद केवल और केवल केजरीवाल को गरफतार करना है तो इनका मकसद जाँच से कोई आज E.D. C.B.I. इंकम टेक्स इन एजनसी का मकसद कोई जाँच तो रही नहीं गया जगे जगे ये एजनसी का इस्तेमाल करके पार्टियों को तोड रहे हैं N.C.P. को तोड़ दिया शिव सेना को तोड़ दिया सरकारें गिरा रहे हैं M.L.A.S. को खरिव एक चीज बताओ शिवराज सिंग चुहान बड़े कदावर नेता होते थे चोटे मोटे नेता थोड़ी थे हमारे देश के थी ताइमज चीफ-ίν Hebrews, थी और 2 थे थीफ-ईस्टर थी पॉर थीफ-टाइम politics dizendoर्श छीज च दावर नेता होती थी ईक जटके मेए उठाके उन्होंने शिवराय सिख चुहान को परे कर दिया एक जटके में उठाके उन्होंने और संदर राजे को परे कर दिया मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूं अगर ED नहीं होती तो आज इन दोनों ने अपनी अलग पार्टी बना ली होती और BJP के नाक में दम कर दिया होता इन दोनों ने ED से डरा डरा के आज केंदर सरकार चली ED से रही है इस पार्टी को तोड़ दो सरकार को गिरा दो यह यह क्या है यह जंतंत्र नहीं है हमारे देश के लिए बहुत खतरनाक है जो भी हो रहा है देश के अंदर अरविज जी तो आज आप इस मंच पर कह रहे हैं कि ED संबन भेजत को एइडिustरो नहीं हो और एक अब जब फोड़ के भाण को बताने वाला हूं कि काःसे ED के सम्मन इल्लीगल है मेरे वखीलो ने बताया है कि ED जो को सम्मन भेजड रही हैं जाहिए। मैं कोड में बताओं अब जब घुदी ED वाले कोड में गए जब तक कोड का ओडर नहीं आजाने दो, कोट का जजमेंट आने तक इंतिसार निकरते, रोज कल एक जवाब दिया, आज फिर एक समवन आ गया, कल फिर एक समवन आ जाएगा, तो ये तो एक तरह से तमाशा बना रखाएं दो, कोट कहेगा तो जाएंगे, कोट कहे तो सही, इनके समवन जो हैं, वो बिल् से सौधिया, जेल में हैं, बेल नहीं मिल पा रही हैं, क्यों ऐसा हो रहा है, कि आप अदालत के सामने ऐसी बाते नहीं रख पा रहे हैं, कि वो निर्दोश हैं और कम सकम बिल दे, बेल तो देही दीजे, दो चीज़ें, सुप्रीम कोर्ट में जब ये केस चला, आपने सब्सक्रावरी नहीं है, ये केस दो मिनट के लिए नहीं टिछेगा, ये तो उनकी लाइन थी, ये केस दो मिनट में नहीं चलेगा, एडी के केसे में जमानत क्यों नहीं मिल रही लोगों को, किसी को नहीं मिल रही जमानत एडी के केस के अंदर, क्यों नहीं मिल रही, अभी गिरफ्तार करते थे आप से पूछताच करते थे और पूछताच के बाद 10-15 दिन के बाद आप को बेल मिल जाती थी आप घर आ जाते थे फिर आपके ऊपर मुकदमा चलता था मुकदमे में अगर आप दोशी पाए जाते थे तब आपको सजा होती थे और आप जील जाते थे अब ये पूरा कौा नुन इनोने E.D. में पिर्ट दिया अब इसमें हो गया YOU ARE GUILTY TILL PROVED IN Someone इस कानून में इनोने लेसी लिख दिया इस कानून में इनोने ये लिखा ए आपके उपर आरोप लगेगा, आपके उपर F-A-R होगी जूटा सच्चा जो मरजी आरोप लगा दें आपको गिरफधार कर लिया जाएगा और आपको बेल तब तक नहीं मिलेगी जब तक आपका मुकदमा पूरा नहीं हो जाता और आप इनोसेंट प्रूव नहीं हो जाते एडी की वज़े से आज पार्टी तूट रही हैं आप पहले जो कानून था भई आपने एफायर करी आप गिरिफतार कर लो मुझे मेरे से पूछताच कर लो दस दिन में पंदरा दिन में मेरे को बेल मिल जाती थी अब बेल तब तक नहीं मिलेगी जब तक पूरा मुकदमा ट वो मामलत ठोड़ा बताएं कि यह कई बार नुह नहोंने कोशश कर ली यह पहली बार नहीं है उसके पहले जी फिन लोगोंने कोशिश की है यहeline in 2016-17 से चल रहा है इनका यह कई बार इनों ने हमारे MLS को खरीदने की कोशिश की हमारी पार्टी को यह तोड नहीं पा रहे हैं आज तक हमारे MLS आपको याद होगा जब सबसे पहले हमारी सरकार बनी थी 28 MLS थे हमारे 36 चाहिए थे 8 की कमी थी और इनके 32 थे इनके BJP के 32 थे इन हमारी पार्टी तोड़ने की हमारे MLS तोड़ने की लेकिन हमारे लोग मजबूत हैं हमारे साथ खड़े हों हमने कोई गलत काम नहीं किया राहुल जी आज अगर किसी पे ED का CBI का शिकंजा होता है अगर वो दोशी है अगर उसने गलत काम करका है वो तुरंत BJP में चला जात हुसे पता है आज अगर तो कल मैं बाहर तो आई जाओगा तो आज इमांदार की परिभाषा यह नहीं कि आपको ED नहीं गिरफ्तार की आज इमांदार की परिभाषा है एडी के एक्षन के बाद अगर आप बीजेपी में चले गए तो आप बेएमान हो और अगर एडी के एक्षन के बाद भी आप डटे रहे और जेल चले गए आप इमान दरों इसका मतलब आपने कोई गलत काम ने गया अर्विन जी मुझे याद आ रहा है जब आपकी सरकार बनी थी तब आपका एक एड बहुत चला था उस समय और उसमें आपने कहा था कि अपको यगर रिश्वत देने आए तो उसका स्टिंग कर लेना और हमें भेज देना और हम कारवाही करेंगे इस अपके विधायक उनका स्टिंग यह नहीं कर लेत जो आपको उफर कर रहे हैं स्टिंग पहले किये भी है हमारे एक या दो स्टिंग हमने जारी भी किये थे लेकिन राहुल जी सारा दिन अब आप हाई हमारे पास आप मेरे दोस्त हो और आप उन लोगों का मेसेज लेके आए, मान लीजे, अब मैं अपने फोन पर आपकी रेकॉर्डिंग थोड़ी करूंगा यार, आप मेरे पास मान लीजे, मेसेज लेके आए, आपने का, अरविन जी, वो लोग आप से बात करना चाहते हैं, वो कह रहे हैं कि, मनीश को भी छ करूंगा और फिर जन्ता को दिखाऊंगा, तो रिष्टे खराब होते हैं, इसी तरह से करते हैं ये लोग, इसी तरह से करते हैं, मैं कितनी कहानिया सुनाओं आपको, अच्छा, आपने मेरा नाम लिया, तो, कोई एक नाम तो बता दीजे, कोई एक नाम तो बता दीजे, को हुए चुनाव में हमारी आपकी लड़ाई है हम चुनाव लड़े आप चुनाव लड़े आप जीत गए आप सरकार चलाओ वो जीत गए वो सरकार चलाओ जो जीत गया वो सरकार चलाए पांच साल जनता को पसंद आएगी उनको दुबारा वोट देंगे जनता को नहीं बंद करा दी, अच्छी चीज है, ति दो महीने तक दिल्ली के महला क्लिनिक में दवाईयां बंद करा दी, टेस्ट बंद करा दी है, कई महला क्लिनिक हमारे रेंट पे चल रहे हैं, किराई पे, उनका रेंट बंद करा दिया, पेमेंट बंद करा दिया, बिजली का पेमेंट, लड़ लड़के इंसे मैंने सारा दुबारा ठीक कराया, यह तो अच्छी चीज नहीं है, भई हम जीत के हमें काम करने दो, अब अगली साल चुनाव है दिल्ली का फिर लड़ लेंगे चुनाव, तुम अपना अच्छा काम करो, तुमारे पस केंदर सरकार इतनी बड़ी सरका और आप आयूश्मान जो कार्ड है और अपने महला क्लिनिक की तुलना कर रहे हैं, दिल्ली हाइकोट को क्यो कहना पड़ा कि दिल्ली में तीन करोड की आबादी में सिर्फ और सिर्फ च्छे सीटी स्केन मशीन्स हैं दिल्ली के सरकारी हस्पतालों में, यह देश के रास्ध हैं आप किसी सरकारी हस्पताल में जाते हूओ, आपका अगर कोई टेस्ट अड़ाइस घंटे से जदा का टाइम मिलता है तीन दिन बाद आना, चार दिन बाद आना, या आपने कोई सरजरी करानी है और वो कहते हैं कि आप एक महीने बाद की डेट देते हैं तो हमने धेर सारे प्राइवेट अस्पतालों के एमपैनल किया हुआ है डॉक्टर आपको वो लिस्ट देगा आप बता दो मेर को इस अस्पताल में जाके कराना है उस अस्पताल में जाके आप अपना टेस्ट करा लो उस अस्पताल में जाके आप अपनी सरजरी करा लो सारा रिंबस्मेंट डिली सरकार देती है तो लोगों का खयाल रखते हैं किसी को भी हम वंचित नहीं होने देते ईलाज से अगर CT scan कम है मशीन, जरूरी थोड़ी है कि मैं सारी मशीने खड़ी दूँगा, मैं प्राइवेट सेक्टर के साथ अगर पार्टनर्शिप करके अपने लोगों को अच्छा इलाज दे रहा हूं तो इसमें कोई बुरी बात नहीं है आपने बिजली की बात की, आपने कहा कि जो चार लाग मेगावाट बिजली हम लोग बनाते हैं, दो लाग की सिर्फ डिमांड है, बाकी दो लाग कहां जाती है थोड़ा उसको आप डिफाइन कर पाएंगे, बता पाएंगे कि अगर वो दो लाग बिजली का इस्तमाल अरविंद केजिवाल को करने को दिया जाए, तो क्या इस्तिती बनेगा? नहीं, बिल्कुल करेंगे, जैसे दिल्ली और पंजाब में किया, मैं बड़ी-बड़ी बाते करूँ तो कोई फायदा ने, दिल्ली के अंदर भी बिजली की अवेलेबिलिटी की प्रॉबलम नहीं थी, इंफरस्ट्चर की प्रॉबलम थी, दिल्ली के अंदर तो मैने और सत प्रॉबलम थी, इन सारी चीजों को ठीक करके दिल्ली के अंदर तीन साल के अंदर हमने 24 घंटे बिजली कर दी, उसी तर से पंजाब के अंदर बिजली ठीक की है, तो देश के अंदर भी जब हमारी मोटा मोटा डेटा ये बताता है कि देश में बिजली की अवेलेबिलिट जब से आमादमी पार्टी के सरकार बनी हैं तब से हम नफे में चल रहे हैं उसके पेले गाटे में चल रही थी दिली सरकार तो एकाउंटी अच्छे आते हैं मिर एकाउंटी को ठीक रखें मैं सारी सरकार नफे में चल जो लोनी जार के दर सीवर की पाइपलाइन डाल रहे हैं अगर और पैसा आगा तो ये एक साल के अंदर काम हो जाएगा अगर कम पैसा आता है तो दो साल लग जाते तीन साल तो पैसा अगर आएगा तो infrastructure पर खर्च हो सकता है और पैसा तो आ रहा है था पताइए देश के अंदर बॉंबे के बाद सेकेंड नंबर पे सबसे ज्यादा इंकम टैक्स दिल्ली देती है दिल्ली वाले देते हैं आप लोग देते हैं सबसे ज्यादा इंकम टैक्स केंदर सरकार को दो लाख करोड रुपए दो लाख करोड रुपए इंकम टैक्स दिल्ल वाले देते हैं केंदर सरकार को और बदले में केंदर सरकार से क्या मिलता है साल का 325 करोड़ तो यह तो चूसने वाली बात हुई ना भई हम एक ग्रोथ हिंजन है देश का एक ग्रोथ हिंजन है सोना देने वाली मुर्गी है सोना देने वाली सोने के अंडे देने वाली मुर्गी का गलाई घोट दोगे तो फिर वो अंडे कैसे देगी तो यार उसको मुर्गी को अच्छा खिलाओ पिलाओ थोड़ा सा अगर दो लाग करोड रुपए हम देते हैं दो लाग करोड 325 करोड रुपे देते हैं बताओ मैं क्या गलत मांगता हूं से अरविंजी मेरा जो अगला सवाल है वो भी थोड़ा उल्जा हुआ साय यह हकीकत है कि दिल्ली में लोगों की जो प्रतिवेक्ति आये है वो 14 फीजदी बड़ी है राश्री आउसत से 158 प्रतिशत जादा हुई है बहुत अच्छा कमारें दिल्ली वाले लेकिन पॉल्यूशन की वज़े से इंडस्ट्री यहां नहीं आरी फिर कमा कहां से नहीं है दिखें रिंदस्ट्री जो नॉर्मल इंडस्ट्री है वो बैसे भी बिल्ली के अंदर कम है 85पर्सेंट दिल्ली की इकनोम कुपिर उन्दस्री से चलती है जो यह polluting industry जो होती थी वो वैसे भी दिल्ली के बाहर भेज दी गई थी कई साल पहले सुप्रीम कोड के ओर्डर्स के तहत तो आज ये वाली industry वैसे भी दिल्ली के अंदर नहीं आ सकती service industry आ सकती है वो आ रही है काफी बड़े पैमाने पे आ रही है और जब से हमारी सरकार आई है जो कि इमानदर सरकार है जिसके अंदर red tipism नहीं है तो बहुत बड़े स्थर के ओपर economic activity आपने खुदी कहा कि प्रतिव्यक्ति आए बढ़ रही है प्रतिवक्ति आए तो तब ही बढ़ेगी ना जब economic activities बढ़ रही है दिल्ली के अंदर और economic activities क्यों बढ़ रही है उसका एक basic सबसे simple असान तरीका समझाने का है दो काम की हैं हमने हमने एक आम आदमी के हाथ में पैसा दिया है कैसे पैसा दिया है उसकी बिजली मुफ्ट कर दी उसका पानी मुफ्ट कर दिया उसका बसों का किराया महिलाओं का मुफ्ट कर दिया उसका शिक्षा मुफ्त कर दी बच्चों की, उसका इलाज मुफ्त कर दिया, पांच बड़ी चीज़ें, अभी मैंने एक सर्वे कराया था कई वॉलंटियेज को भेज के, कम से कम नी तो हर महीने पांच से दस हजार रुपे महीना हर परिवार का बचने लगाए, अगर आपके हाथ में 10,000 रुपे महीना एक्स्ट्रा इंकम आएगी, तो आप फिर उससे समान खरीदोगे, बच्चों के लिए और सबजी खरीदोगे, बच्चों के लिए खाने पीने की चीज़े खरीदोगे, कपड़े खरीदोगे, घर का समान खरीदोगे, इससे एकनॉमी के अंदर दिमांड बढ़ती है, और जब एकनॉमी में दिमांड बढ़ती है, तभी एकनॉमी ग्रोथ होती है, दूसरा, हमने आने के बाद दिल्ली के अंदर मिनिमम वेज, पहले 7,000 या 8,000 होता था, हमने आते ही 15,000 कर दिया, डबल कर दिया मिनिमम वेज, जब मजदूरों के हाथ म दिल्ली के अंदर, सिस्टम और ट्रिकल डाउन इंपैक्ट, ट्रिकल डाउन इंपैक्ट में होता था, अमीरों को और अमीर बनाऊ, और अब पती को और पैसे देदो उसके आथ में, वो फिर फैक्टरी खोलेगा, ऊस से लोगों को जॉब मिलेगा, अरे जब खरीदने के ल फ्री बसो का किराया फ्री शिक्षा फ्री स्वास्त फ्री तो यह दिली केंद्र सरकार का डेटा है एवरेज पूरे देश में महंगाईदर 6% है उत्तरपरदेश में गुजरात में 7 7.5% है दिली के अंदर महंगाईदर 3% है सबसे कम है देश के अगर अर्विन जो सवाल मैं आप से पूछने वाला हूं वो सवाल आप पर भी है वो सवाल हमारे उपर मीडिया पर भी उठता है इसलिए उठता है क्योंकि जब साल में एक बार पॉलुशन आता है तो हमें भी पॉलुशन की याद आती है वरना मीडिया भूल जाता है पॉलुशन एक बहुत बड़ी स से कोई दिखाई देता है तो दो चीजे एक तो बाकी साल के दोरान सर्दियों में समस्य ज्यादा होता है इस वक्त अगर आप देखें तो पुलिशन रिजनेबली कंट्रोल्ड लेवल में इस टेम पुलिशन ज्यादा नहीं है दिली के अंदर लेकिन जब वह अक्टूबर न पुलिशन कम हुआ है लेकिन 30% पुलिशन कम होना सेटिसफेक्टरी नहीं हमें पुलिशन खतम करना है तो कई सारे स्टेप्स लिए जा रहे हैं दिली सरकार अपने लेवल पे ले रही है कि हम इंटरनल सोर्सेज को कम करें और वो पंजाब के स्थर के उपर ले रहे हैं मु कि दूंद की तरफ चलते हैं यह जो इंडिया गटबंदन पर दूंद च्हाई हुई थी यह साफ हो गई है मैं समझता हूं कि कुछ मुवमेंट शुरू हुआ है लेकिन मैं सैटिस्वाइड नहीं हूं मुझे लगता है कि काफी पहले काफी सारी अक्टिविटीज करनी चाहिए थी और हम लोगों ने नहीं की तो यह ठीक नहीं हुआ अगर समय रहते काफी पहले अगर हम तेजी से क कॉंग्रेस कर रही है कॉंग्रेस को इनिशेटिव लेना चाहिए था काफी कमी रहे गई उदर आप कह रहे हैं कि कॉंग्रेस अगर पहले इनिशेट लेती तो आज तस्वीर कुछ और होती बिलकुल आपका गटबंदन तो अभी हाल-फिलाल हुआ है वो सही तरीके से आप सीट शेरिंग अच्छी हो गई है ठीक हो गई है कहां आप मानते हैं कि कॉंग्रेस अगर खोड़ा सा बड़ा दिल दिखाती तो गटबंदन और मजबूत होता है मुझे लगता है यह मंच नहीं जिसमें हम एक दूसरे की कम्या निकाले है अभी यह है कि जितना बचाए इस को मैकसिमाईज कैसे कर सकते हैं जो भी आज है जितना भी और जैसको मैकसिमाईज कर दिता है उस पे चछचा होनी चाईए और जिए अपकी तक्कर जिन लोगों से है याने कि BJP से है वो अपना टार के 400 बार बता रहे हैं 3070 अकेले BJP बात कर रही हैं वो तो दुबग्वास कर रहे हैं हालत देश की यह युवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है पेट्रोल सौ पार चला गया है महंगा इतनी ज्यादा हो रही है तो 270 भी पार कर जाएं तो बहुत बड़ी बात है वो तो 370 की बात कर रहे हैं मतलब हालत तो देश के अंदर हालत तो यह है नाराजगी क कि एक वो इंडिया शाइनिंग भी वा था इंडिया शाइनिंग में भी उन्होंने का था देश बड़ी तरक्की कर रहा है और यह और वो लोगों ने बता दिया तरक्की कितनी कर रहा है तो आज भी यह वही माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि विश्व गुरू बन तब तक कैसे काम चलेगा परविन जी रामंदिर का मुद्दा तो प्रभावित करेगा यह अच्छा है रामंदिर होना चाहिए हमने भी हमने भी उस टाइम मैं भी गया था अपने पेरेंट्स को लेके अपनी पत्नी को लेके मान साब भी गए थे मान साब भगवंत मान जी करोड़ लोगों की श्रद्धा है रामंदिर के अंदर पर रामंदिर के नाम पर वोट नहीं मांगने चाहिए वो गलत बात है परस्नल श्रद्धा की बात है मैं राम जी का भगतूं मैं हनुमान जी का भगतूं मैं शिव जी का भगतूं यह मेरी परस्नल श्रद्धा है सब को अधिकार है कि 2014 कि जो अर्विन केजरिवाल थे वो जब बात करते थे तो बिजली पानी शिक्षा इन सब की बात करते थे 2023 तक आते अर्विन केजरिवाल सौफ्ट हिंदुत की बात करने लगे उने भी मंदिर में उने भी पूजा पाट करते हुव दिखाना पड़ा ना बिलकुल नहीं आप मुझे जानते नहीं हो तो बहुत पहले से जानता हूं आप मेरे को मैंने कभी आपको बताया ही नहीं किस क को बताता कि यह हमारे घर मंदिर है यहां पे मैं अपने मातापिता के साथ पतनी के साथ यहां पूजा करता हूं अब अगर मैं रामंदिर चला गया मैंने तो कोई उसका धिंडोरा नहीं पीटा चारो तरफ मैं तो गया और आगया बग्ति करके ना मैंने कोई धिंडोरा प रद्धा है, मेरी अपनी भक्ती है, यह कोई हिंदुत्व, सौफ्ट हिंदुत्व, हार्ड हिंदुत्व, यह टर्म्स तब आती हैं, जब आप हिंदुत्व के जरीए वोट लेने की कोशिश करते हैं, जब आप हिंदुत्व के जरीए अपने भक्ती की नुमाइश करते हैं, वो सही नहीं है अर्विन जी एक सवाल जरूर जो कि इस वक्त हर आम आदमी के मन में आपने जो गटबंधन कॉंग्रिस से किया एक वक्त था जब आपने कॉंग्रिस पर ही कहा था कि ये पार्टी सही नहीं है करप्शन के चार्जिस लगाए फिर उसी कॉंग्रिस से एक तरफ लोग दुखी हैं और दूस तरफ जनतंत्र के उपर पूरी तरह से प्रहार हो रहा है। इस वक्त सब लोगों को साथ हाके, केवल बात कॉंग्रिस की नहीं, एक सो चालिस करोड़ लोगों को साथ आके, ये केंदर से सरकार हटाने की जरूरत है। स्कूलों की थोड़ी बात कर लेते हैं, स्कूलों की जो वेवस्था दिल्ली में लाग्यू की गई। जब हम पूरे देश की स्कूलों में देखते हैं, तो अभी एक रिपोर्ट आई थी जिसमें गुजरात को थोड़ा सा बहतर बताया गया था स्कूलों के मामले में, ऐसा क्यों? वो रिपोर्ट मैंने तो नहीं देखी। एसी कौन सी रिपोर्ट है जो गुजरात के मैं भी गया था स्कूलों में अच्छीज बताओ, प्रधानमंत्री जी को जब गुजरात के सरकारी स्कूल में जाके फोटो खिचवानी थी, उनको एक स्कूल पूरे गुजरात में ऐसा नहीं मिला जो फोटो खिचवाने लाइक फिर एक टेंपोरेरी टेंट के अंदर एक क्लासरूम बनाया गया, आर्टिफिशल क्लासरूम बनाया गया, जिसमें चार बच्चों को बिठाया गया, और वहां पे उनको फोटो खिचवानी पड़ी, कहां से गुजरात के स्कूल अच्छे हो गए, यह अपनी रिपोर्ट प्रदी कि राउने वेकाज उनकी अपनी सरकार है, सेंट्रल गोरमेंट की रिपोर्ट होगी, रेकिन उसी सेंट्र गोरमेंट को रिपोर्ट आपने पहले भी नहीं कोट की ती अर्भई जी पर उन स्कूलों की बात जरूर कर लेता है जिन स्कूलों को लेकर के आप काम कर रहे हैं आपने अभी तक जो काम किया वो तो ठीक है भविश्य की रणनीती क्या उसको लेकर क्या भविश्य की रणनीती उन स्कूलों को लेकर आपकी नहीं, भविष्ये के अंदर अब हमारे जितने सरकारी, दिली सरकार के स्कूल थे, कुछ एक छोड़के बाकि सारी स्कूलों का इंफरसेक्चर बहुत अच्छा हो गया, जो बच गए उनको करेंगे, एमसीडी अब हमारे पास आई है, एमसीडी के लगबग 1800 सो प्राइमरी स्कूल है, उनकी वह हलत बहुत खराब है, नेक्स स्टेज में उनको सब को ठीक करना, उनको बहतर बनाना है, और स्कूलों के अंदर अब इंफरसेक्चर ठीक कर दिया, टीचर्स को मोटिवेट कर दिया, अब करिकुलम जो है, उसके उपर चर्चा चल रही है, आपको जानके ताज्यूब होगा कि हम 11 और 12 के बच्च करते हैं, कोई BSC करके निकल रहा है, कोई BA करके निकल रहा है, कोई BCOM करके निकल रहा है, कोई LLB करके निकल रहा है, और हर बच्चा निकलने के बाद नौकरी ढूंड रहा है, इतनी नौकरियां कहां से आएंगी, हमें अपने बच्चों को बिजनस करना सिखाना है, ताकि कि वो स्कूल से निकलने के बाद नौकरी ढूंडने वाला नहीं नौकरी देने वाला बने वो हम सिखा रहे हैं आपको जानके वहां पे अब हमारे लग भग धाई लाख बच्चे हैं बारविंग क्लास के अंदर पूरे सिस्टम में हर बच्चे को हम दो-दो हजार उपे देत हैं फेस्बुक पे वाटसेप पे अपना माल बेचते हैं फिर हम बड़े-बड़े देश को दियोगपतियों को लाकर उन बच्चों से प्रेजेंटेशन कराते हैं वह बच्चे प्रेजेंटेशन करके उनों दोगपतियों से अपना लोन रेज करते हैं ग्यारवी के सरकारी स्कूलों के बच्चे, आपको जानके एक ताज्योब होगा, एक बच्ची से जब हम, एक टीम से जब हम प्रेजेंटेशन ले रहे थे, वो टीम की बच्ची कहती है, प्रेजेंटेशन देते टाइम, कि सर अब मैंने लगबग 30 लोगों को युवाओं को रोजगार दे यूँ, देश के लोगों को रोजगार तो तभी मिलेगा जब हमारे बच्चों को हम, तो ये करिकुलम को लेके अब हम नहीं एक्सपरिमेंट्स कर रहे हैं अपने स्कूलों के अंदर, करिकुलम में जब आप चेंजेस कर रहे हैं तो इतियास की किताब तो नहीं बद जैसे अभी हमने हैपिनेस करिकुलम किया, खुश कैसे रहना है, तो हर क्लास के अंदर रोज सुबह 45 मिनट, पहले 45 मिनट मेडिटीशन होती है, उनको इंस्पाइरिंग कहानिया सुनाई जाती है, और आपको जानके ताज्यूब होगा, जब वो राश्रप, ट्रम्प साब आये थे, देश में, उनकी वाइफ Millennia Trump, वो डिल्ली के सरकारी स्कूल के happiness class अटेंड करके गई थी, हमारी, उसने वहाँ सुना हुआ था अमरीका में सुना था कि दिल्ली के सरकारी स्कुलों में कोई happiness class चलती है जो बहुत अच्छी है वो आई उसने 45 मिनट पूरी happiness class अटेंड की थी अर्विन जी फिर से थोड़ा सा पॉलिटिकल सवाल में जरूर पूछूँगा थोड़ी देर पहले इसी मंच पर असदुद्दीन ओवेसी सहाब थे और आपका जब जिकर आता है तो वो आपको बीजेपी का छोटा रिचार्च कहते है अनको कहने दो यार उनकी क्या सच्चा ही है सारा देश जानता है आप उनको फिरियसली आप उनको अपने मंच पर बुलाते ही क्यों हो उनके प्रश्णों के जवाब नहीं देने मुझे पर आप उनको अपने गठवंदन में शामिल क्यों नहीं करते हैं वो भी तो बीजेपी के विरोध में ही रहते हैं वो तो बीजेपी के साथ ही मिले हुए है सब लोग जानते हैं कि उनको बीजेपी वोट काटने के लिए इस्तेमाल करती है ममता बैनर जी जिस तरीके से शुरुआत में आई और कांग्रेस का भी उनके साथ में जिस तरीके से अभी गतीरोध बना हुआ है बहुत हद तक अभी बहुत क्लियरिटी नहीं हो रही है आपको लग रहा है अर्विन जी, नितीश कुमार का जाना, ममता से उस तरीके से बातचीत ना हो पाना, यूपी में तो हो गया, आप से हो गया, ये आपके लिए वो जादूई आकड़ा नहीं ला पाएगा जो आप उमीद कर रहे हैं मैं उमीद करता हूँ कि आने वाले समय में जो भी कड़वाहत है या जो भी आपस्टेकल्स हैं वो दूर होंगे और बाकी भी जितने पार्टनर्स हैं उनके साथ भी सीट शेरिंग अच्छे माहौल में पूरी होनी चाहिए आपने तो बातचीत कि ये मामला फसता का है पर किस जगे जाकर फस जाता है ये अंदर दस तरह के वोते हैं यहां चर्चा नहीं की जा सकते लेकिन सब लोगों को बैटके एक अच्छे महौल के अंदर देश को बचाने के लिए ये करना चाहिए अर्विण जी बहुत बहुत शुक्रियां ऑट-बहुत शुक्रियां जिक याक बाद सोड़ दार니ं के साहिपनों जोक्रिण बोड़ जे सुक्रिया था orchщ sack सेशन अन्याओ भीश रजी थेनट्वाइज एफ्ट फेस्ट कूات ड़ी सेटills as I would like to request on stage TV 9K editor convergence and strategy Deep Upadhyay Jorban Ji ko ab sammanet karayenge. Zordar Taliyahan, ek baar pherse. Zordar Taliyahan, ek baar pherse. Zordar Taliyahan, ek baar pherse, ek baar pherse, ek baar pherse, ek baar pherse. Zordar Taliyahan, ek baar pherse, ek baar pherse. Zordar Taliyahan, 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 ek baar pherse. करने जा रहे हैं शुर्वाद तो TV9 WITT Summit का तीसरा दिन है जो देश की राजरीती का सबसे बड़ा मन्च है सजा हुआ है TV9 भारत पर सत्ता समीलर में इस वक्त पूरे देश्ट में देखा जा रहा है तरशकु में तमाम संदेश आ रहे तमाम सवाल भेज़े जा रहे लेकिन जो अगले खास पैमान अमारे ब खरगे इस वक्त देश के सबसे सीनियर और मंझे हुए राजनेताओं में से एक है करनाटक के एक आम परिवार से रिष्टा रखने वाले मलिकारजुन खरगे में शोने से शिखर तक का लंबा सफर दै किया एक जमाने में बड़े अभी वक्ता रहे मलिकारजुन 1972 में पहली 2014 में जब वो पहली बार लोकसभा पहुचे और सदन में कॉंग्रिस के निता चुले गए फिलहाल मलिकारजुन खरगे राज्य सभा सांसद हैं और विपक्ष के निता भी कॉंग्रिस अध्यक्ष बनने के बाद करनाटक और तिलंगाना चुनाओं में पार्टी की जीत का ब जोश बढ़ जाता है और मैं चाती हूँ उसी जोश के साथ जोड़दार तालियों के साथ आप स्वागत करिये कॉंग्रेस सध्यक्ष मलिका अर्जुन खरगे जी का जिसे मॉड्रेट कर रहे है मेरे सायोगी कार्टिके शर्मा बहुत बहुत शुक्री है आपका खरगे आपका दिन लंबा था स्वागत है आपका TV9 भारत शुश में सत्ता का सम्मेलन हमारा प्रोग्राम है आजकल एक चीज देख रहा हूँ घरगे साब सड़क होया संसद रैली होया जनसभा बीजेपी नेताओं की जुबान पर आपी का नाम होता है क्यों अब डेमाक्रसी में विपक्ष का नाम लेना जरूरी रहता है और विपक्ष को भी जो रूलिंग पार्टी के नेता होते हैं उनका भी नाम हम लेना पड़ता है तो यह जबान पे तो है उनके लेकिन मैं उनके दिल में नहीं हूँ जबान पे हूँ और हमेशा रूलिंग पार्टी यह चाहती है कि विरोधी पक्षों के साथ एक दुश्मनी का या उनके साथ ठीक डंग से बरता हो नहीं करते हैं मैं देखा हूं मेरे जीवन के यह तिरपन मसाल चल रहा है महीं मेले अमपी रासरभा मेंबर बनके और शाहद ही हिंदुस्तान में ऐसा कोई व्यक्ति होगा जो चुनके सतत आया और जो अपोजिशन लीडर करनाटक में फिर उसके बाद में मिनिस्टर्स वहां फिर कॉंग्रेस प्रसिडेंट फिर यहां आने के बाद लोकसभा में विरोधपक्ष के नायक बनके फिर रासभा में आके फिर वहां पोजिशन पार्टी के नायक बनके और सेंटरल में मिनिस्टर बनके बहुत कम लोग कोई नहीं है नहीं बोलता हूं लेकिन बहुत कम लोग आपको मिलेंगे तो वैसा ही मेरे को एक अपर्चुनिटी मिला और मैं ऐसे एक घर से आता हूं या आप गराना बोलते हैं घर बोलते हैं आता हूं तो मेरा 1947 में पूरा घर जल गया था परबाद हो गया था मैं अपने मा को खोया बैन को खोया और चाचा को खोया भाही को खोया मैं अकेला किसी जाड के नीचे खेल रहा था ऐसा मेरे पिता जी बताए वो खेत में काम कर रहे थे तब लोकों ने जाके उनको बताया भई तुम तो खेत में काम कर रहे है तुमारा घर जल रहा है वहाँ तब वो भागते भागते पहले बच्चों को उनको दूनने लगे कोई बच्चा जल के खाक हो गए थे मा भी खाक हो गए थी मैं एक किसी जाड के नीचे धर्मिशाला के सामने खेल रहा था तो उनको ने उठा के मेरे को बच्चाने के लिए वहाँ से चलते-चलते ट्रेलवेग पकडे पिर पुना गये जब पुना में रे रेलेट्व चाचा जो माहार रेजिमिट में काम करते थे उनको देखने के लिए जब हम चले गए तो वो 47 में उनको voluntary retirement मिले तो वो गुलबरगे के तरफ आए हम इदर चले गए वो उदर आगे फिर हम परेशान हो गए फिर हमार पिता जी पुनाटू गुलबरगा train से निकले वहाँ पर धुंडे कोई नहीं मिले आखरी में एक textile mil ठी जिसमें हमारे पिता जी कोई आठ दिन में ही काम मिला वहीं textile mil में की एक कार्डिंग डिपार्ट्रमेंट होता है उसमें काम मिलने के बाद सिर्फ हमारे पिताजी ने मेरे को पाला पोसा शिक्षन दिया और लोका ने मेरे को प्रोचसाइद किया तब स्टूड़न्ट लीडर भी बना लेबर लीडर बना 69 में मैं कॉंग्रेस प्रिसिडेंट बना ब्लॉक कॉंग्रेस कमेटी तब से लगातार जनता के आशिरवाद से यहां तक आके पहुंचा हूँ यह अपने खुद के महिनत के उपर और हमारे पिताजी के आशिरवाद से शायद यह भी बहुत कम लोग होते होंगे किसी ना किसी को आर्थिक मदद होती है या सेक्षणिक मदद होती है और समाज में भड़ा जब उनका कद होता है तो ऐसे लोगों को तो हर चीज इजीली मिलती है लेकिन मेरे को महिनत करने के बाद ही यह मिला और अकेला मैं और मेरे पिताजी यहां तक मेरे को अमारे पिताजी ने पहुँचाया अब मैं 82 चल रहा है मेरा तो कहिने का मकसद क्या है मेरे को किसी की सिंपती नहीं चाहिए मैं एक वरकर का बेटा हूँ और जनता की लड़ाई मैं हमेशा बच्पन से लड़ते हुए आया हूँ यहां तक पहुँचा हूँ तो इसलिए यह मेरा चोटा सा बैगनाउंड आपको इसलिए दिया लोग आते हैं या तो उपर से नीचे बैठते हैं आके या कोई उनको नीचे से उपर उठा लेता है तो हम जमीन पर ही चलते चलते दिली तक पहुँचे हैं तो इसलिए वो सड़क पे हम लड़ने की भी तैयारी रखे हैं सदन में लड़ने की तैयारी है और वहां पर MLA बनके वहां भी लड़े हैं और लड़ाई में हम कोई कसूर नहीं रखेंगे लड़ते ही रहेंगे जब तक जीत नहीं पाएंगे या जीत दिंगे नहीं खरगे जी बीजेपी का नारा है इस बार इस बार प्रधानमंत्री बात करते हैं, मोधी की गारंटी, मोधी है तो मुमकेन है, आपका नारा क्या है, कॉंग्रेस की गारंटी क्या है? दिखिये, पार्टी की गारंटी हम कह सकते हैं, पॉंग्रेस पार्टी की गारंटी, जब हम पावर में थे, UPA की गारंट, तब हमने बन रहेगा यह गारंटी दी, एजुकेशन की गारंटी दी, और Food Security Act का बना कर लोकों को पेट बरने के लिए गरीब लोकों को हमने उकाम किया, ऐसे कितने हैं, इससे पहले भी Land Reforms Act हमने लाया, और बैंक नैशनलाजेशन किया, इससे बड़े 10-point प्रोग्राम, 20-point प्रोग्राम, फिर यह जो UPA सरकार में जनता के लिए बहुत से प्रोग्राम हमने की है, और वो गैरंटी हमने लोकों को देख कर किया है, उन्की गैरंटी क्या है, तो करोर नोकरिय हर साल देने का था, दस साल में 20 करोर नोकरिया दियें, यह बोला था या नहीं, वो गैरंटी थी, क्या थी, फिर ऊसके बाद, मैं सबको 15% पंदरा लाक लाक काला दन दूंगा वोले। दिये, वो कुन सी गैरंटी थी? वो ऐसी ही गैरंटी आज पुब्लिश कर रहे हैं। आप बताओ, जो बात आप करते हैं, प्रदान मंतरी के बात को हमेशा लोग एक स्टेश्मेंट के तरह देखते हैं। यह नहीं देखते हैं, वो ऐसा कर रहा है, यह है, जहीसा कर रहा है। जही से बहुत से लोग, आप देखें होंगे पंबए में, उधर इधर तेहातों में, बोड़ते जो कॉमन लोग होते हैं, मैं अमीर लोगों की बात नहीं करताँ है। जिनके पास सब सवलते हैं, उनकी बात नहीं कहता है। पानी के लिए लड़ते हैं। और गाउं में जब अपना क्या होता है, कि वेल होता है पानी कहा। वहां पर भी मैं डालों, तू डालों, वहां लड़ते रहते हैं। तो वो लड़ते वाक्त कुछ अपने गाल्यां देते रहते हैं एक दुसरे को मेरा पहले चम्बु अंतर जाना दुसरे काना. वैसा यहां पर बोधी साफ हमेशा लड़ते रहते हैं. डियेक्टनी इंडियेक्ष् , हमारे पार्टी को तू गाल्या देते हैं. यह नहीं राहूल जी को देते हैं, यह नहीं सुनिया जी को देते हैं, यह अईसा कभी नहीं हुआ, हम महीं तो महीं तिरपन साल में देखा हूं। ठीक है, करके साभ एक ये विशय आज का है, आपकी चुनी हुई सरकारे गिर जाती है, हमाचल प्रदेश में आपकी सरकार पे संकट है, और खबर ये भी आई है, अभिशेक बनु सिंग चुनाव हार गए है, जहां आपकी सरकार, इससे जुड़ा प्रश्न मेरा ये है, ये ऐ क्यों और क्या कोई विचारधारा का कोई अपना वजूद नहीं है पाटी में, कि लोग विचारधारा से जोड़ें, जीत के बाट तूट जाते हैं और छोड़ जाते हैं, देखिए, जो अपने सिंग्वी साब का, अभी रिजल्ट नहीं निकला, बराबर है, चोतिस चोति लेकिन सरकार चुनी हुई गवर्मेंट को उनको आज दिला कर अगर ले जाती है, बनी हुई सरकार को तोडती है, तो यह कौन सी डेमाकरसी है, इससे पहले भी ऐसा ही हुआ, मध्यपरदेश में, करनाटक में हुआ, मनिपूर में हुआ, गोवा में हुआ, हुआ, हर जेगे, अगर आप चुनके नहीं हाते, तो इंडारेक्ली फिर उनको पकड़के, किसी ना किसी द्रस्टी से, उनको अंदर डालके या डराके, धंकाके, आस दिखाके, यह अगर काम करते हैं, तो यह डेमोकरसी है, यह लोगतंत्र है, अरे लोगतंत्र में तो इस दिखाना चाहिए क्या पंडी जवरला लेरुजी ना इसाई किया था, क्या लाल बाद बात उर शास्त्री ना इसाई किया था, क्या तो टोड़बोड करका हैं, खोई भी राजोगानी ना इसा किया था, तो इन उंड क्यों, ये कर रहे हैं मुझे मालूम नहीं हो रहा ये तो मैं बताऊंगा कि अगर आइसाही करते गए तो एक दिन इस देश में इनों डेमाकरसी को खतम करेंगे लोगतंत्रों को बर्बाद करेंगे और समिधान को ये रख देंगे अलग तो ये अपनी बात है तो अगर आपको भूम मिला है ठीक है हुकमत कीजिए आपके आइडेलोजी इंप्लिमेंट कीजिए आपको जो लगता है लेकिन डरादम का कि अगर कोई डेमोकरसी में करता है ये चल नहीं सकता है पक्रके साब आपकी पाटी से पिछले एक दशक में दो हजार चौदा के बाद कई बड़े नेता करते हैं साथ हो सत्तर के दशक में आपने वहा की रादनीती देखिए लोगों ने संघश किया कॉंगर्स के खिलाफ देखिए चंद लोग पावर के भूके होते हैं वही लोग जब 30-40 साल हमारे साथ थे हमारे आइडालोजी में कुन सी बदलाव आ गया इसलिए वो चले ग पावरफुल था उसके पास अधिकार था इसलिए सब भार के भी जुडते जाते थे यहां तक कि हम पिछले की हिस्ट्री अगर बताएंगे आइडालोजी के ओपर ही अशोक मेता जॉइन किये थे आप लोग अगर पीछे गए तो बहुत से लग चंदर सेकर भी वो पहले त गुलबरगे में 144 सेक्षन जब लगा गया तो हम लोग हम तो अभी चोटे थे उनों जब आये मोवंधारिया, कृष्णा कान, चंदर सेकर यह सब तक्रीर कर रहे तो वो 144 में उनको यह कर दिया गिरफदार काया हम लोगों को भी किया बोलने का मकसद जो आइडेलोजिकली अब एक ही पार्टी में हो एक पार्टी, एक ही चिन, दो चिन हो गए मेरे, पहले हमारी गाई बचड़ा थी, उसके बाद हाथ आ गया, तब से मही एक ही पार्टी में हो, क्या मही कही निराश हो गया हूँ, मेरे को लक्ष है कि एक तो डेमाक्रसी को बचाना, समीदान को ब करनाटक नहीं हुआ हमारे को जितने आना चाहिए था वह आ गए तीनु केंड़ेट जीत गए यह खुछी की बात अच्छा चलिए थोड़ी अब इंडिया की बात कर लेते हैं यह बात कही जाती है कि जो गट बंधन है जो आप कहते हैं कि बहुमत लेकर आए गावारती जनता पार्टी कहते है कि वो हवा की तरह है मौजूद है पर दिखाई नहीं पड़ता है लेकिन आत्मी को जिन्दा रहने के लिए हवा तो होना ना ऑक्सिजन ना इड्रोजन बना कि हाफ हवा चलती है देखो यह सब उनका क्रिटिसिजम क्या है यह हवा की तरफ है यह कभी राह करसी में कभी गटबंदन होता है, कभी एक पार्टी बहुत ही पावरफुल है, तो वो अकेली लड़ती है, या अपने आइडलोजी के तहट, अगर कोई मिला जुला आता है, तो उसको लेके चलते हैं, तो हम सब को लेके चलने का काम कर रहे हैं, उसमें सभी बहुत से पार्टी हां मारे साथ जुड़े हैं, तो उसमें कोई दोराय नहीं, कितनी भी कोशिस मोदी जी करेंगे, उसमें उनको एश नहीं मिलेगा, तोड़ने की कोशिस तो बहुत कर रहे हैं, देखिंगे हम भी उतनी ही मजबूत है, जितने उन्हों तोड़ने के लिए तैयार है, तो हम तुठने के लिए तैयार नहीं हैं, आप लोगों ने बूला था कि आप लोगों का इंडिया का सचवाइले होगा, साज़ा प्रवक्ता होंगे, एक तरह की एक जुटता होगी, लोग मिलके काम करेंगे, शायी को था मिलके के लिए, और पहले इसका बैक्ग्राउण बता तो, बहुत से लोगों को confusion में है, और आप लिकने वालों को जो freedom है, आपको freedom हैムारे बारे में लिए आपको freedom है, लेकिन मोधी जी के बारे में लिखने के और बीजेबी के बारे में लिखने का freedom आपको नहीं है मैं अपने गर में पहला meeting किया पहले मैं बुलाया शरत पवार जी को उनसे बातचीत किया फिर उसके बाद मैं DMK को हमने बुलाए हमारे गर में ही बातचीत हो गी फिर उसके बाद मैं सभी पार्टी एक-एक करके हमने बुला कर तायर किये आखरी में हमारे केजिरिवाल जी भी आये वो भी बात किये हमारे गर में मिलके महियव रावल जी भी थे सब मिलने के बाद meeting कहा करना तो कोई कहा कि बंगलूर में करू कोई कहा कि दिल्ली में करो तो आकरी में ये उन्होंने बोला कि पटना में शुरू करना चाहिए तब दूसरे मीटिंग में उन्होंने खुद कहा नितेश जी ने भई हम पटना में करेंगे अमारी सरकार है सब कुछ मजबूत है वहां करेंगे उन्होंने कहा लोकों को जुट बात करें हम, उनको भी बुलाएं, आप देख सकते हैं, एक एक लिन के लिए, एक एक मुटवा सब कुरें, भाग में वो क्लेम करने लगा है, मैंने सब को एक जूट किया, मैंने सब को बुलाया, और ये आगे बढ़ रही ही नहीं, आप कहरें, उन्होंने जूट बोला, जू को दोश नहीं देता, कभी-कभी अब दूसरे, गटबंदन दूसरा अगर हो गया, तो इसके उपर बोलते रहते हैं, ना, कुछ, कुछ लोग चाहते थे कि आपका नाम घोशे तो प्राम मिनिस्टरियल कैंडिडेट, ये देखो, ये साब, ये चीजे, अगर महीं उल्टा क हूँ, तो आप, आप लोग नाराज होजें, ये भी हवा की बाती है, ना, जब होता है कि पहले आकड़े लोग ना, सब लोग मिलके, आकड़े बनाओ, आकड़े बनाने के बाद, कौन चीप मिनिस्टर बनेगा, वो पाटियां मिलके तही करेंगे, इसी मंच पे, केजरिव कि लेट हो गए, लेट देखो, महीं वो लेट का समय किसके वज़े से क्या हुआ, ये गिनना नहीं चाहता, मैं सब को मिलके, लेके चलना चाहता हूं, मेरे पार्टी के वो तरौब से, अगर कोई कमजोरी भी हमारी है, तो हमान लेंगे, वही हमारी कमजोरी है, ठीक है, अगरान मंत्री, उन्होंने कहा था, कि वो भारती जंता पार्टी से लड़ सकते हैं, राम से नहीं, अच्छे, हर एक ही आस्ता होती है, क्योंकि नरसियराओ जी मेरे को बड़े क्लोस थे, हमारे हिदराबाद करनाटक मोमेंट में, वो सेर्या के ही थे, तो मैं तो हमेशा उ अच्छे, वो गुलवर्गा भी आते थे, तो मिलता था, और उनके जो गुरू थे, रामस्वा अपने, हमारे उनके जो बहुत बड़े उचाते हैं, अब उनके जो वो सिंदगी विजापुर में ही रहते थे पहले, तो उन्होंने पोलिटिकली उनको प्रोच्छा किया था तो नर्सिंग राओ जी को, उसलिए नर्सिंग राओ जी खरीबी गुलवर्गा से, बीदर से, राइचूर से, और दूसरे ए इलाके, नईजाम इलाके से, वो समन्द रखते थे, तो उसलिए, वो पहले से मुझे उनका मालूम है, और वो एक, जब लैंड रिफॉर्म्स ए तरह थी, वो उसके बारे में बोल रहा हूं, अब राम का आस्ता अलग अलग है, आप राम को मानते हूं, मैं सेंकर को मानता हूं, उनों गुरु करंथ को मानते हैं, कोई इसलाम दर्म को मानता है, हर एक आदमी की आस्ता अलग अलग है, एकी दर्म में रह के भी अलग अलग घर के भगवान अलक होते हैं कभी आपका भगवान हो सकता है अब मेरे घर में पहले हमारे फूरोज़ों का मलार बोलके मलार लिंग ये था यहने वो एक सब लिंग जितने भी थे उतने उसमें मलीका अरजुन जो है हिद्राबाद में तो वहां पर हमारे पिछले लोग सब जाते थे तो ये आस्ता की बात है आप क्या करते ये पॉलिटिक्स में नहीं है पॉलिटिक्स अलक है धरम अलक है फेत अलक है आपका एड़लॉजीक पॉलिटिक्स में अलक है इसलिए आप मिक्स करके लोकों को डिवाइड मत करो और यह कर रहे हैं आज की सरकार करगे साब भारत एक आस्था वाला देश है आपको नहीं लगता कि प्राण प्रतिष्ठान के बाद उत्तर भारत थोड़ा आप एक तरीके से कह सकते हैं राम माय हो गया है राम माय हो गया है मूड बदला है एक प्रोइंकम निसी तैयार की है बीजेपी के लिए अब और एक बार पूची यह दिकता हूं मेरा कहने का मतलब है कि आपको लगता है कि आपको लगता है कि प्रान प्रतिष्ठान के बाद जो आयोध्या में प्रान प्रतिष्ठान हुआ रामला तो आपको लगता है कि मोदे जी का कद बड़ा है उत्तर भारत राममाय हो गया है यह यह बड़ा सेंटिमेंट है नॉर्थ पॉलिटिक्स अलग रखो, धर्म अलग रखो, तुम्हारी फेद क्या, एक गर में तीन लोग अलग अलग गुरू कुमानते हैं, तो इसे लिए यह पॉलिटिक्स करना बंद करो, या अन्यम्पलामिंट का प्रॉब्लम है, सॉल करो, और इंफलेशन का प्रॉब्लम है, सॉल क करो, आपको जो गदी पे बिठाया गया, जनता के समश्याओं को सुलजाने के लिए बिठाया गया, ऐसे प्रॉब्लम तायर करने के लिए नहीं है, ये काम तो सादू संथ, जो है, वो करते हैं, और उनका आश्रवाद लेने के लिए सब लोग जाते हैं, तुम क्यों हाँ, आप लोग क्यों बना चाहते हैं, चोड़ दो, जिनका काम वो करते हैं, आप पॉलिटिक्स के बारे में बात कर रहे थे, अभी कॉंग्रेस के चीफ मिनिस्टर, दक्षिन भारत के कई मुख्य मंत्री, उन लोग का कहना था कि जो दक्षिन भारत से पैसा आता है, उतन बात है, साउत और नौर्थ, यह बोलना ठीक नहीं है, बहुत सभी हम भारती हैं, इंडियन्स हैं, हिंदुस्तानी हैं, और जब हिंदुस्तान के लोग एक होकर आजादी लिये हैं, और आजादी को हिपाज़त करना अपना फर्ज होता है, तुम साउत, नौर्थ, इस्ट, बोलते हैं, तो कोई मुल्क नहीं बसता, मुल्क को बचाना है, तुम सब लोग मिलके एक होकर, आकरी तुमारे शरीर में एक बूंद भी है, तो उसको डिफेंट करने के लिए तुम लोग एक होना चाहिए, पार्टी का सवाल नहीं है यहां पर, हम हमारा देश, इसका सवा है, अब मोदी बोले तो क्या है, या दूसरा को हम मानते हैं, अरे तुमारी पॉलिटिक्स है, तुमारी इडिलोजी है, तुमारी पार्टी है, कुछ भी करो, लेकिन मुल्क के बारे में उसको तोड़के, उसको डिवाइड करके, तुम लोकों में जो यह भेदवाव तयार कर रहे हैं, यह अच्छी बात नहीं है, और कल यह आउट पे फॉर इट, अचली एक बता, एक चीज़ पूछी जाए, यह कॉंग्रेस पार्टी से जुड़ी है, लोग कहते हैं कि कॉंग्रेस में थोड़ा सा मेरी गो राउंड है, जब आप से कोई विशे के बारे में पू देखो, यह मैं कभी किसको उनको पूचो उनको पूचो नहीं कहता, जिसको जो काम सोपा गया है, अब और अर्गनाइजिंग सेक्रेटरी है, अगर कोई आया साव अमार पास BCC नहीं बना, ब्लॉक नहीं बना, तो मैं किसके पास पेजू, नड़ा के पास पेजू हूँ अब जब सवाल है, मिल के काम करने का, एक्सपीरेंस जो मेरे से पहले है, सोनिया गांदी जी 25 येर्स कॉंग्रेस प्रसिडेंट थे, उनका अनुभो है, और कौन-कौन से स्टेट में कैसा है, इसके लिए पार्टी के अच्छाई के लिए पूचना बुरी है, बुरी बात ह है, उनका सला लेना बुरी बात है, तीसरा, राउल गांदी जी, उन्हों भी हमारे पूर अध्यक्ष थे, उनको भी कहीं चीजों को मालूम है, कहीं चीज हम बताते हैं, नई साफ ये ठीक नहीं है, वो मानते हैं, ऐसा नदा साफ कभी पूचें के मोदी जी नदा साफ को, ये मैं चालेंज के साथ कहता हूं, अरे उनको तो, मैं अभी आ रहा था यहां पर, मुझे फोन आया, वो लेकिन मैं बताना नहीं चाहता हूं, अरे हमारे पास तो कम से कम बातचीत करके एको कर निर्णे लेते हैं, तुमारे पास उपर से जो हाता वो ही सही, और हमको बोलत ही चलती थी, इंद्रा गांधिया इसी करी, सोनिया गांधी पीछे से सरकार चलाती थी, आप बोलते हैं, भाई, पहले फ्रीडम तो, तुमारे पास के लोकों को पहले दो, अद्वानी साब को केनारे पे बैटे, जोसी साब अलग बैटे, अब हाइसो मिनिस्टर पी जाएगी, पतंग कर जाएगा, तो वो लोग भी चुप बैटे हैं, कुछ लोग तो यह कहेंगे वहाँ रेटार्यमेंट पॉलिसी है, यहाँ रेटार्यर नहीं होता कोई ने था, नहीं नहीं, जो काम जिसन को सुप, वहम बोलते हैं, वो करते हैं, अगर वो नहीं होता, त हो हमारी कमीटी, कौर कमीटी है हमारे पास, उन से पूछ के करते हैं, चलिए कुछ सवाल में फटा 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 आप से पूछता हूँ, आपके साथ जो आपका समझाओता हुआ, पंजाब में नहीं हुआ, बाकी जगे हुआ, संबान जनक था, जखिए, पंजाब में इसलि हम कहीं और जगे छोड़े, दिल्ली में हम तीन लिए, वो चार लिए, यही समझोता होता ना, अब बहुत से जगे हम लड़ते हैं, जैसा केरडा है, केरडा में हम लेप्टिस्ट सभी लड़ते हैं, लेकिन दिल्ली में मोधी सरकार को निकालने के लिए, फिर से एक बार सत कर रहे हैं, इसका मतलब यह नहीं है, कि हम यहां पर अलग-अलग है, आपको चिंता नहीं होती, खरगे साहब कि कॉंग्रेस की सिति दधीची जैसी हो जाए, कहने का मतलब कि उसको अपने पार्टी के संगठन को कॉंप्रमाइस करना पड़े, सिर्फ मोधी को बहार रखने उसके बाद कोई ऐसा स्टेट नहीं था, आपको नहीं लगता कि धीरे-धीरे-धीरे करके शायद दो ही तीन राजबचे ऐसे मतलब यह नहीं होती है, बाकि सब जगे आपको गटबंधन में लड़ना पड़ रहा है, देखिए, जहां जरूरी है, महां पर गटबंधन होता है, यह मोदी के लिए हराने के लिए एक ही प्रशनक नहीं है इसमें, देश को बचाना है, समिधान के लिए मैं बार-बार बोल रहा हूं बचाने के लिए और डेमाकरसी को ठीक डंग से रखने के लिए हम एक कोशिश कर रहे हैं, और रही बात आइडियोजी की, मोदी जी इडियोजी पे चलते हैं, चलते हैं तो मही परसु कल गया था, तेलंगाना गया था, आंधरा भी गया था, आंधरा में एक तरफ लेफ्ट एंड को जगन है, राइट एंड को टीडिपी है, इन्हों बीच में हैं, तो बताए कौन से इडियोजी हैं यह? मैं तो संगटिंग की बात करा अब तीसरी चीए यह IDM के और BJPC तो कभी पहले से नहीं जमता इडिलोजिकली तो कभी नजदी कहें जैसा होता है कभी दूर कहें जैसा होता है अब पंजाब में इसे डिये इनकी आडिलोजी इनकी आडिलोजी ही की है दिखिए आडिलोजी मोधी साब जो बोलते हैं वही आडिलोजी आपर दूसरी आडिलोजी नहीं चलती है इसलिए तो उन्हों बोलते हैं मैं मैं कुछ कर सकता हूं मेरी गारंटी उन्हों पार्टी की गारंटी नहीं ब के पाटी का रुक्या है संदेश खली मीडिया में रहा खबरे आई और तो के साथ एट्रॉसिटी हुई एंसी डव्यू की टीम गई तमाम चीजें हुई पॉलिटिक्स हुई आपके नेताधी रंजन चौधरी ने जंगल राज बुला संदेश खली मसले पर कॉंग्रेस अध्यक्ष मालिक अरुजन खरगे जी का क्या कहना है देख किसानों के बारे में तो हमको कुछ करना जरूरी है और उसको लीगल गैरिंटी देने का वाइदा तो हमने किया है मेरी पहली गोशना ये रही अगर गटबंधन सरकार आई तो किसानों को हम M.A.C.P. लागू यहने लीगलाइजड कर देंगे उसको मदद करेंगे और जो चीज आँ कर सकते हैं जरूर उनके लिए करिंगे ये नहीं कि जो चीज शे आँ नहीं कर सकते वह भरोसा दे ओर ठीक कभी नहीं होता और दूसरी चीज आदीरेंजन चोधरी का क्या बोले अब जंगल राज है पश्चे मंगाल में संदेश खली जहां महिलाओं के साथ अत्याचार हुआ देखो वहां पर हमेशा यह चलते रहता है कि एक तरफ कॉंग्रेस पार्टी के लोग हैं एक तरफ कम्मुनिस्ट के हैं एक तरफ टीमसी है तो यह चीजे राश्टी स्थर पर उसके बारे में मैं ज्यादा कमेंट नहीं करना चाहता हूँ महिलाओं का हम कंडम करते है ना महिलाओं का अत्याचार कंडम करते हैं इसी लिए तो हम लड़ रहे हैं इस देश में साथ वोटिंग पावर महिलाओं को किसने लाया अगर किसी ने महिलाओं को वोटिंग पावर दिया है वो कॉंग्रेस ने दिया है अगर प्रेंचाइज इससे पहले इंगलंड में नहीं था, फ्रांस में नहीं था, यहने बहुत लेट करके वो लोग दिये, यूके में नहीं था, यूएस में नहीं था, अरे जो पार्टी हुकमत में आई और कॉंस्टुशन को सुविकार किया, उसी दिन मैलाओं को भी equal rights दिया, और अडल्ट फ्रेंशाइस के तहट गरीब अमीर, महिला, पुरुष, सब को समान दृष्टी से हमने दिया, वो हम सब को सन्मान करते हैं. बहुत-बहुत शुक्रिया खरकेसा, बहुत-बहुत शुक्रिया आप इस सेशन में आए, पुझे क्लोस करना होगा सेशन. मैं नहीं थका, मैं बिलकुल नहीं थका, लेकिन हाँ, आप जाते-जाते एक शेर सुना सकते हैं, क्योंकि आप बन्माहन सिंग जी की दरेश्टी सेर अब सुनाने के मूड में नहीं हूँ, लेकिन कभी वक्त मिला, तो जरूर और एक बार बुलाई है, बर आउंगा, शेर भी सुनाओंगा, और सरकार के कलतिया भी बताऊंगा, बहुत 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 शक्रिया, बहुत बहुत शक्रिया, थांक यू सो मच पर शेर, प्लीज आप एक मिनट के लिए मंच पर रुके, और TV9 Network के CEO और MD, Varundas Sir को इस वक्त मैं मंच पर बुलाना चाहूंगी, जोरदार ताल यू से एक बार फिर से अभिननदन, तालिया रुखनी नहीं चाहिए, शक्रिया साथ, तुबादी सार्थक सेशन, इसे कहा जाएगा सुर्भी, मलिका जू खड़के हमारे मीच, मंच पर आप पूर नीचे उतर रहे हैं, लेकिन जोरदार तालिया एक बार फिर से हो जाए, क्योंकि अब हम इस सत्ता समिलन के आखरी पड़ाव पर हैं, और अब जोश और उत्सा में कमी नहीं होनी चाहिए, जो आप जोड़ार तालिया हो जाए एक बार और मैं हर बार की तरह ये कहना चाहूंगी, तालिया हमारी उन स्पेशल ओडियंस के लिए भी बननी चाहिए, जो आज के स्खास मंच पर हमारे साथ जूडी हूई हैं. We are about to start the next session anytime now, and I would request you to please be seated. चाहे पीएंगे इंजिनर सहाब, कुछ याद भी है, पचास साल होगे शादी को, ये क्या है? पचास साल जेली हो तुम मजे, और पचास साल जेली की क्या? सची रिष्टे वही है, जो लंबे चले, इसलिए वीगार्ड बनाते हैं वायर्स, स्विचेस और एमसीबीस, जो चलें साल होगे साल. पता है, ये लंबी सी मेट्रो लाइन क्यों बनी? सिर्फ इसलिए, कि पापा जल्दी घर पर आएं, और ये दुनों उनकी गोदी में चलांग मार पाएं. वो काम ही कैसा काम, जिसकी खोज किसी को अपनों से दूर ले जाएं. सिर्फ इसलिए, रंजीत के शहर में भी एक आफिस बना है.